Welcome everyone, मैं हूं प्रतीक्षा। गाइस, Stranger Things की सीरीज एक ऐसी सीरीज है जो कि हर एक प्लेटफॉर्म पे बहुत ज़्यादा फेमस हुई है, यानी कि हर एक कैटेगरी के लोगों ने इसे पसंद किया है। हम लोगों को इसके कैरेक्टर्स बहुत अच्छी तरीके से याद है। इस सीरीज की राइटिंग भी बहुत ही बखूबी तरीके से लिखी गई है। 2019 के अंदर इसका लास्ट सीजन यानी कि सीजन थर्ड कंप्लीट हुआ था, जिसके बाद लोगों ने तकरीबन दो से तीन साल तक इसका वेट किया। इस वेट के लिए एकदम वर्दी सीरीज हम लोगों को नेटफ्लिक्स ने प्रेजेंट की है, जिसके अंदर मई 2022 के अंदर वॉल्यूम वन को अपलोड किया गया और इसी के साथ इसका वॉल्यूम टू फर्स्ट ऑफ जुलाई को रिलीज किया गया। इस बार के एपिसोड्स तकरीबन एक घंटे से ऊपर के हैं, जो कि हमें स्टोरी के हर एक पार्ट को बहुत अच्छी तरीके से बताते हैं। तो चलिए फिर बिना प्रतीक्षा कराए आज मैं आप सभी लोगों को Stranger Things के सीजन फोर्थ के फर्स्ट एपिसोड में ले चलती हूँ, जहाँ पर हमें टाइमलाइन 1979 की दिखाई जाती है। गाइस, ये पूरा एपिसोड हमें सारे कैरेक्टर्स की लाइफ को बताता है कि कैसे सारे लोगों की लाइफ कुछ नए लोगों के आने से और पुराने लोगों के जाने से चल रही है। एपिसोड की शुरुआत की टाइमलाइन हमें 1979 की दिखाई जाती है। हम सभी को पता था कि डॉक्टर ब्रैनर की मौत हो गई थी क्योंकि उनके ऊपर डेमोडॉग ने अटैक किया था, लेकिन एपिसोड के स्टार्टिंग में हमें डॉक्टर ब्रैनर ही दिखाए जाते हैं, जिसका अगला सीन हमें सीधा हॉकिंस लैब का दिखाया जाता है, जहां पे एल के जैसे और काफी सारे बच्चे थे जिनके हाथ पर उनके नंबर्स लिख रखे थे, यानी कि ये वही सारे बच्चे थे जिनके ऊपर हमेशा से एक्सपेरिमेंट किया जाता था। डॉक्टर ब्रैनर अपने साथ एक बच्चे को लेकर जाते हैं जिसके हाथ पे वन जीरो लिखा था, यानी कि इस बच्चे का नाम टेन रहा होगा। ब्रैनर इस बच्चे को कहते हैं कि चलो हम आज जाके कुछ और नई चीजें सीखते हैं। इस बच्चे के साथ में भी वही चीजें हो रही थी जो कि इलेवन के साथ होती है, यानी कि एक्सपेरिमेंट करके इनसे नई नई चीजों के बारे में पता करवाया जाता है। डॉक्टर ब्रैनर की आज की क्लास टेलीपैथी की थी और वो इस बच्चे से पूछते हैं कि जरा मुझे बताओ कि हमारी टीचर रूम के अंदर क्या कर रही है। टेन यहाँ पे हर चीजों को देखने लगता है और उसके बाद में डॉक्टर ब्रैनर को बताता है कि वहाँ पे हर कोई मर रहा है, मेरे दोस्त सारे मर गए हैं और टीचर भी मर गई है। ये सारी चीजें सुन के डॉक्टर ब्रैनर एकदम से डर जाते हैं क्योंकि टेन झूठ नहीं बोल सकता है। और तभी वहाँ पे एक उड़ता हुआ दरवाजा आता है जो कि सीधा डॉक्टर ब्रैनर के सर पे लगता है। वो वहीं पे बेहोश हो जाते हैं। उठने के बाद देखते हैं कि टेन मर गया है। बाहर आने के बाद सारे गार्ड, सारे डॉक्टर और कई सारे बच्चे मर गए हैं। आखिर उनके ऊपर किसने अटैक किया था? एक कमरे में जाने के बाद डॉक्टर ब्रैनर को अपनी आंखों के सामने एल दिखाई देती है, जो कि इस टाइम पे बच्ची है, यानी कि 1979 में प्रेजेंट के सात आठ साल पहले वाली एल इतनी ज्यादा वाइल्ड थी कि वो गुस्सा आने पे किसी को भी मार सकती थी और उसके पास इतनी ज्यादा पावर्स थी। टाइमलाइन यहाँ पे 1986 में शिफ्ट हो जाती है, जहाँ पर एल अब जॉयस की फैमिली के साथ कैलिफोर्निया शिफ्ट हो चुकी थी और अब वो माइक से बात सिर्फ और सिर्फ लेटर्स के थ्रू ही कर सकती थी। एल यहाँ पर माइक को लेटर लिख सबके लाइफस्टाइल के बारे में बताती है कि कैसे जॉयस को एक अच्छी जॉब मिल गई, इसी कारण वो एक बड़े घर में रहते हैं। जॉयस घर पे रह के काम कर सकती है। एल और विल की कोई खास बातचीत नहीं होती है। जॉनथन का एक नया दोस्त बन गया है जिसका नाम अगिल है। न जाने हमेशा जॉनथन कौन से पत्ते वाली चीजों को हमेशा रगड़ता रहता है। अब इसका साफ साफ मतलब था कि एल वीड के बारे में नहीं जानती थी और जॉनथन ने अपने दोस्त के साथ में रह के वीड लेना सीख लिया था।
एल ने यहाँ पे माइक को ये भी लिखा था लेटर के अंदर कि एल की स्कूल की लाइफ बहुत अच्छी चल रही है, लेकिन उसके अपोजिट एल की लाइफ बहुत ज्यादा बेकार थी। स्कूल के अंदर एल की कोई फ्रेंड्स नहीं थी, उसे बुली किया जाता था, क्लासरूम में हर्ट किया जाता था। सेम टाइम पे हम माइक को देखते हैं जो कि एल के ही लेटर्स पढ़ रहा था और लेट होने के कारण जल्दी जल्दी में स्कूल भाग जाता है। हम यहाँ पे डस्टिन को भी देखते हैं जिसकी गर्लफ्रेंड सूजी हमेशा से ही स्मार्ट थी और वो सूजी से इंटरनेट हैकिंग करवा के खुद के ग्रेड्स को चेंज करवा देता है। साथ ही साथ स्टीव और रॉबिन को भी दिखाया जाता है। ये दोनों बहुत अच्छे फ्रेंड्स बन चुके हैं। हालांकि ना तो स्टीव को कोई गर्लफ्रेंड मिली है और ना ही रॉबिन को कोई गर्लफ्रेंड मिली है। गर्लफ्रेंड का मतलब कि रॉबिन को लड़कियां पसंद थी, इसी कारण। जिसके बाद हम मैक्स को देखते हैं। मैक्स की लाइफस्टाइल काफी ज्यादा हद तक चेंज हो चुकी थी। बिली के जाने के बाद मैक्स को काफी धक्का लगा था, इसी कारण उसने ल्यूकस से भी रिलेशनशिप तोड़ दिया था। वो अकेले रहने लगी थी, उसे काउंसलर के पास तक जाना पड़ता था, वो किसी भी चीज में इन्वॉल्व नहीं हुआ करती थी। साथ ही साथ हम यहाँ पर एक मैच देखते हैं। फुटबॉल के मैच को यहाँ पे सब चीयर अप करते हैं। डस्टिन और माइक तो ऑडियंस के बीच में बैठे थे, लेकिन हम देखते हैं कि ल्यूकस ने इसी टीम को ज्वाइन कर लिया था। ल्यूकस को लगा था कि अगर उसे स्कूल के अंदर सब लोग जाने तो उसे कुछ अच्छा करना पड़ेगा। हालांकि ल्यूकस का इस टाइम पे काम सिर्फ बेंच पे बैठने का ही था। तभी इनके टीम का कैप्टन आता है और वो सभी के अंदर जोश भर देता है। हालांकि इस लड़के की स्ट्रेटेजी सिर्फ इतनी थी कि वो लोगों को इमोशनल कर दे बिली के नाम से, बाकी उसके मन में बिली के लिए कुछ भी नहीं था। यहाँ पर माइक, डस्टिन और ल्यूकस के बीच में बात होती है कि आज ल्यूकस का मैच है और उसे माइक और डस्टिन चाहिए ही चाहिए। और ल्यूकस यहाँ पे इन दोनों को भी बताता है कि मैंने फुटबॉल इसीलिए ज्वाइन किया ताकि अगर मैं यहाँ पे जीत जाऊं तो हो सकता है कि मेरे कारण तुम दोनों भी फेमस हो जाओ। माइक और डस्टिन ल्यूकस का कुछ अपोजिट में जवाब नहीं देते। डस्टिन यहाँ पे मैक्स से बात करने की हर समय कोशिश करता था, लेकिन मैक्स कभी उससे बात नहीं करती थी। दूसरी तरफ हम जॉयस को देखते हैं जिसके घर पे आज एक पार्सल आया था। काफी सारे स्टैम्प लगे हुए देखकर जॉयस उसे बहुत एक्साइटमेंट से खोलती है। असल के अंदर ये सारे स्टैम्प हॉकिंस कैलिफोर्निया यहाँ से बाहर के थे, वो स्टैम्प रशिया के थे। जॉयस काफी एक्साइटमेंट से उस बॉक्स को खोलती है जिसके अंदर उसे सिर्फ एक डॉल मिलती है। हालांकि डॉल ये क्यूट नहीं थी, थोड़ी सी हॉरिबल थी, लेकिन जॉयस काफी ज्यादा सोच में पड़ जाती है कि ये डॉल आखिर उसे किसने भेजी है। इसी के साथ हम एल की क्लासरूम में देखते हैं जहाँ पर आज एक प्रेजेंटेशन डे था। सभी को अपने अपने हीरोज की एक प्रेजेंटेशन बनानी थी। जब एल का नंबर आता है तो उसने एक प्रेजेंटेशन अपने फादर यानी कि जिम हॉपर पे बनाई थी जिसने हॉकिंस को बचाया था। लेकिन यहाँ के बच्चे थोड़े स्मार्ट लेवल के थे, वो एल को चिढ़ाने लगते हैं और उसके प्रेजेंटेशन का मजाक उड़ाने लगते हैं। एल काफी ज्यादा रोती है, वो उन लोगों को मैच नहीं कर पाई थी अब तक। इंसल्ट होने के बावजूद भी मैक्स कंटिन्यू करती है और अपने फादर के बारे में सबको बताना शुरू करती है। यहाँ ल्यूकस से बिना बात करे ही मैक्स आगे निकल जाती है क्योंकि उसे काउंसलर के पास में जाना था। काउंसलर यहाँ पे मैक्स से पूछती है कि आखिर अब तुम कैसा फील कर रही हो, तुम्हारे मार्क्स काफी ज्यादा डाउन होते जा रहे हैं। काउंसलिंग के लिए उन्हीं बच्चों को भेजा जाता है गाइस जिन बच्चों के मार्क्स स्कूल के अंदर धीरे धीरे कम होते जाते हैं। उन बच्चों के साथ में क्या प्रॉब्लम आ रही है काउंसलर बैठ के वही समझते हैं। लेकिन मैक्स को यहाँ पे खुद के विजन्स आने लगते हैं कि कैसे लास्ट सीजन के अंदर उसकी आंखों के सामने उसका भाई बिली मारा गया था। काउंसलर के पूछने पे मैक्स सब कुछ झूठ बोलती है कि उसे किसी भी तरीके के विजन नहीं आते हैं। यहाँ आखिरकार ल्यूकस मैक्स से बात करने के लिए चला जाता है, लेकिन मैक्स इस टाइम पे भी ल्यूकस को जवाब नहीं देती है और उसे उल्टा सीधा बोल के वहाँ से वॉशरूम में चली जाती है, जहाँ पर मैक्स को अपने कुछ पुराने विजन्स आते हैं। वो वहाँ पर रो भी रही थी, परेशान थी और तभी वहाँ पे उसे किसी की वॉमिट करने की आवाज आती है। यहाँ पे असल के अंदर एक चीयर लीडर गर्ल थी जो कि फुटबॉल के कैप्टन की गर्लफ्रेंड थी। इस लड़की का नाम ग्रेसी था। मैक्स के पूछने पे ग्रेसी कहती कि नहीं, मुझे कुछ भी नहीं हुआ है, तुम यहाँ से चली जाओ। और तब हमें यहाँ पे इस फर्स्ट एपिसोड के अंदर ही एक बहुत बड़ा प्लॉट रिवील होता है। ग्रेसी को बहुत बुरी तरीके से विजन्स आने लगते हैं। उसके पास्ट लाइफ में जो उसके साथ अब तक बुरा हुआ है वो चीजें उसे डराने लगती है, यानी कि उसकी मॉम या उसके फादर उसे कुछ कह रहे हैं, तभी लाइट्स बंद हो जाती है और उसके सामने एक पूरे पैर जला हुआ मॉन्स्टर खड़ा था। वो मॉन्स्टर दरवाजा खोलता है जो कि बहुत ही ज्यादा डेंजर लगता है। ग्रेसी पूरी तरीके से डर चुकी थी, लेकिन कुछ ही सेकंड्स के बाद में वो विजन चले जाते हैं। ग्रेसी को लगता है कि ये बस उसके ख्यालात होंगे। इसी के साथ में हमें माइक और डस्टिन के बारे में भी एक चीज पता चलती है। इन दोनों ने एक ग्रुप को ज्वाइन किया था जिस ग्रुप के लीडर का नाम एडी था। असल के अंदर एक पागल सा रॉक स्टार लड़का था जिसे गिटार बजाना पसंद था, साथ ही साथ लोगों को बुली करना पसंद था और एक बहुत ही वियर्ड गेम खेलना पसंद था। इस ग्रुप के मेंबर के अंदर माइक और डस्टिन तो थे ही, और ल्यूकस अब जब चला गया था तो एक मेंबर की जरूरत थी। एडी की पर्सनैलिटी इस तरह की दिखाई गई है कि वो किसी भी वक्त किसी भी जगह पे किसी भी लड़के को परेशान कर सकता है। और अब वो माइक और डस्टिन को कहता है कि आज का गेम वो बिल्कुल कैंसिल नहीं करेगा। असल के अंदर माइक और डस्टिन को ल्यूकस के गेम में जाना था, लेकिन वो एडी की बात को भी मना नहीं कर सकते थे। यहाँ पर जॉयस मरी को कॉल लगाती है। गाइस, हम सब मरी को तो जानते ही कि पिछले सीजन्स में उसका कितना इंपॉर्टेंट रोल रहा है। अब जब हॉपर नहीं था तो जॉयस मरी से बात करती है और कहती है कि मुझे आखिर कौन रशिया से ये चीज भेजेगा, ऐसी डॉल किस लिए मुझे भेजी गई है। मरी एक जर्नलिस्ट था, इसीलिए उसे लगता है कि जरूर रशियन ने कुछ चीजें पता करने के लिए तुम्हारे पास ये डॉल भेजी होगी। इसमें ट्रांसमीटर हो सकता है, इसमें बॉम्ब हो सकता है, इसमें कुछ भी हो सकता है, तुम इसे दूर करो, इसके कपड़े उतार के देखो, क्या पता इस पे कोई सीक्रेट मैसेज लिखा होगा। और अब आखिरी रास्ता होगा इसे तोड़ने का। इसी के साथ हम जॉनथन को देखते हैं जिसका एक दोस्त था आगिल नाम का, जो कि उसे हमेशा नशे करवाते रहता था। साथ ही साथ वो जॉनथन से नैन्सी के बारे में पूछता है। यहाँ पे नैन्सी भी अब अपने स्कूल की एक रिपोर्टर बन चुकी थी और स्कूल की सारी न्यूज़ों को प्रिंट करती थी। यहाँ नैन्सी का एक असिस्टेंट था और वो भी जॉन के बारे में ही पूछता है। ये दोनों दूर होने के बावजूद में भी अपने दोस्तों को यही कहते हैं कि इनका लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप बहुत अच्छा चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आगे जाके ये दोनों कॉलेज में साथ स्टडी करेंगे, ये दोनों जल्द ही साथ में रहेंगे। हालांकि रिलेशन इनका भी अच्छा नहीं चल रहा था, लेकिन फिर भी ये ऐसा अज्यूम करते हैं कि सब कुछ ठीक है। यहाँ दूसरी तरफ माइक और डस्टिन एक पार्टिसिपेट को ढूंढने के लिए अपने हर दोस्त के पास में जाते हैं और उनको फोर्स करते हैं कि प्लीज आज के लिए हमारा गेम को अटेंड कर लो, लेकिन स्टीव, रॉबिन, मैक्स, सूजी हर कोई मना कर देता है। तब यहाँ पे डस्टिन और माइक को एक आइडिया और आता है कि वो आखिर किससे पूछ सकते हैं। इसी के साथ हम ग्रेसी को देखते हैं जो कि स्कूल खत्म होने के बाद में सीधा सीधा फॉरेस्ट में जाती जाती है। हालांकि इतने घने फॉरेस्ट के अंदर उसे नहीं जाना चाहिए था और तभी एकदम से आगे जाते हुए एक विजन के अंदर बदल जाती है। उसके सामने एक बहुत बड़ी घड़ी थी, पेड़ असल के अंदर घड़ी में बदल चुका था।
क्लॉक का लॉजिक तो गाइज हम सभी लोगों को काफी बाद में पता चलेगा, लेकिन मैं आपको बस ये एक चीज बताती हूँ कि जिसके पास में भी विजन्स आते हैं उसकी स्टार्टिंग इस वॉल क्लॉक से ही होती है और उसके साथ क्या होता है गाइज वो तो आपको इस एपिसोड के लास्ट में पता चलेगा। असल के अंदर ग्रेसी ने यहाँ पे एडी को बुलाया था। एडी नशे पत्ते करवाता था, यानी कि ड्रग्स डील करवाता था। ग्रेसी यहाँ पे एडी से ड्रग्स मांगती है, लेकिन नॉर्मल ड्रग्स देखने के बाद में ग्रेसी कहती है कि मुझे इससे भी हार्ड ड्रग चाहिए। एडी को भी नहीं समझ में आता कि ग्रेसी आखिर इतनी अच्छी लड़की होने के बावजूद भी उसे ड्रग्स क्यों चाहिए। इसी कारण वो ग्रेसी से कुछ बात करने लगता है और देखते ही देखते इन दोनों की फ्रेंडशिप थोड़ी और बढ़ जाती है। यहाँ दूसरी तरफ हम एल को देखते हैं जो कि अपने स्कूल से अपना प्रेजेंटेशन लेके बाहर निकली थी। उसके साथ में विल भी था, लेकिन वही लड़कियां जो कि उसकी क्लासमेट थी वो एल को धक्का दे देती है। इसी कारण नीचे गिरने से उसका पूरा प्रोजेक्ट टूट जाता है। अब एल को इतना ज्यादा गुस्सा आता है कि वो अपनी पावर्स का यूज करना चाहती थी, वो इन लड़कियों को मार देना चाहती थी, लेकिन एल की पावर्स तो चली गई थी। गाइस ये तो हमने लास्ट सीजन में भी देखा था और अब तक भी एल की पावर्स लौटी नहीं है। लेकिन एल को इस तरीके से चिल्लाता हुआ देखकर और हाथ आगे करता हुआ देखकर सभी हंसने लग जाते हैं कि ये लड़की पागल हो गई है या एक्टिंग कर रही है सुपर हीरो बनने का। इस चीज से एल को बहुत बुरा लगता है कि आखिर अगर आज उसके पास उसकी पावर्स होती तो ये लड़की जिंदा नहीं बचती। टीचर आके सभी को इधर उधर भेज देती है। विल यहाँ पे एल की हेल्प करता है। यहाँ जॉयस मरी के बताने के अकॉर्डिंग उस डॉल को तोड़ने की कोशिश करती है। एक बड़ी सी चीज लेके उस डॉल के ऊपर वो गिराने ही वाली थी। ये काम करते हुए जॉयस को उसके नेबर्स भी देखते हैं, लेकिन जॉयस फिर भी नहीं रुकती और डॉल के टूटने के बाद उसे एक लेटर मिलता है। यहाँ दूसरी तरफ स्टीव भी एक लड़की के साथ में आया था। स्कूल के अंदर आज जो मैच था वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था। अगर ये स्कूल आज ये मैच जीत जाती है तो 22 साल का एक नया रिकॉर्ड कायम होता कि हॉकिंस का स्कूल किसी दूसरे स्कूल से जीत गया है। यहाँ पे रॉबिन भी थी। रॉबिन और स्टीव मिलके एक लड़की के ऊपर बहुत जोर से हंसते हैं क्योंकि हमेशा से वो लड़की बहुत गंदा गाती थी और ये दोनों उसकी बिचिंग काफी पुराने टाइम से करते हुए आ रहे थे। यहाँ पे माइक और डस्टिन को तो गेम खेलने के लिए जाना था और अब जो वो पार्टिसिपेट लेकर आए थे वो और कोई नहीं बल्कि एरिका थी। एरिका का भी लास्ट सीजन के अंदर बहुत अच्छा रोल था और इस सीजन के अंदर भी वापस से एरिका को फर्स्ट एपिसोड में ही लाया गया है। एडी एरिका को देखते ही कहता है कि तुम बच्ची को उठा के ले आए अपने साथ में, बच्ची क्या गेम खेल पाएगी। लेकिन एरिका कहाँ किसी से कम थी। वो एडी को ऐसे ऐसे जवाब देती है कि एडी खुद हार मान जाता है और अब ये सब लोग मिलके एक साथ में गेम प्ले करते हैं। यहाँ नैन्सी भी स्कूल के गेम को कवर कर रही थी। इधर एक तरफ एडी के अड्डे पे गेम चल रहा था, वहीं दूसरी तरफ स्कूल के अंदर ये मैच जीतना सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट था। एक पार्टिसिपेंट इंजर्ड हो गया था, इसी कारण अब यहाँ पे मौका ल्यूकस को मिलता है। अगर ल्यूकस ने इस गेम को जीत लिया तो वो हर किसी का हीरो बन जाएगा। काफी सस्पेंस के साथ में सेम सीन एक साथ में पैरेलल चलते हैं। यहाँ पे डस्टिन, माइक और एरिका को भी एक बहुत अच्छी चांस चलनी थी। इसी टाइम पे ल्यूकस के पास भी एक आखिरी मौका था। यहाँ एक तरफ ल्यूकस गोल कर देता है, वहीं पे दूसरी तरफ वहीं उन सारे बच्चों के अंदर से एरिका एडी को हराती हुई जीत जाती है।
एडी भी जोर जोर से चिल्लाने लगता है कि आखिर वो कैसे हार गया। वहीं पे दूसरी तरफ सारी स्कूल वालों के सामने ल्यूकस एक हीरो बन चुका था। अब ल्यूकस को इस टीम का ऑफिशियल मेंबर बना लिया गया था। ल्यूकस को भी कहीं ना कहीं बुरा लग रहा था कि उसने अपने दोस्तों को बुलाया लेकिन वो आज इस मैच को देखने के लिए नहीं आए थे। हम मैक्स को देखते हैं जो कि ये सारे मैच को वो रेडियो पे सुनती है। हालांकि दोस्तों से अलग होने के बावजूद उसने खुद को इतना भी अलग नहीं किया था। मैक्स यहाँ पे डिप्रेशन से दूर होने की दवाइयाँ भी लेती है और उसी टाइम मैक्स अपने घर से बाहर जाती है अपने डॉग को खाना खिलाने के लिए। तब वो देखती है कि एडी अपने साथ में एक लड़की को लेकर आया है, लेकिन वो लड़की कौन है ये मैक्स ने नहीं देखा था। लेकिन ये चीज इग्नोर करते हुए मैक्स वापस से अपने घर चली जाती है। यहाँ ग्रेस एडी से कहती है कि तुम वो जो ड्रग मुझे देने वाली थी वो जल्दी दो। एडी के पास वो संभाली हुई नहीं रखी थी, इसी कारण वो ढूंढने के लिए चला जाता है। यहाँ पे ग्रेस धीरे धीरे करके डरने लगती है और एडी को कहती है जो काम करना है जल्दी करके दो मुझे। और उसी टाइम पे ग्रेस अपने विजन के अंदर चली जाती है जहाँ पर वो अपना पुराना घर देखती है। उसके मॉम और डैड की हालत बहुत बुरी थी। मॉम यहाँ पर एक स्केलेटन जैसी बन चुकी थी और साथ ही साथ उसके फादर की हालत भी बुरी थी, यानी कि आंखें निकली हुई थी, चेहरा सिला हुआ था। एडी जब निकल के बाहर आता है तो वो ग्रेस को उठाने की कोशिश करता है, लेकिन ग्रेस तो उस टाइम इतने बुरे विजन में थी कि वो बाहर निकल ही नहीं सकती थी। एडी बहुत कोशिश करता है कि ग्रेस वापस से उठ जाए, लेकिन ग्रेस नहीं उठती। ग्रेस यहाँ उस घर से बाहर निकलने की कोशिश करती है, लेकिन घर के सारे दरवाजे बंद थे। एडी वापस से उसे जगाने की बहुत कोशिश करता है। आखिर के अंदर ग्रेस बुरी तरीके से डर जाती है, पीछे पलट के देखती है तो वही मॉन्स्टर उसकी आंखों के सामने खड़ा था, जो कि उसे कहता है कि मत डरो तुम, तुम्हें मेरे पास ही आना था। देखते ही देखते वो मॉन्स्टर ग्रेस को बुरी तरीके से हर्ट करने लगता है। यहाँ एडी अपने आंखों के सामने देखता है कि कैसे ग्रेस हवा के अंदर जा चुकी है। वहीं दूसरे डायमेंशन के अंदर वही मॉन्स्टर ग्रेस को अपने हाथों से पकड़ के ऊपर ले जाता है। एडी के सामने ग्रेस उसके रूफ टॉप पे पहुंच जाती है और एक एक करके उसकी हर एक हड्डी टूट जाती है, पूरा चेहरा मुड़ जाता है, आंखें निकल जाती है, पूरे चेहरे से खून निकलने लग जाता है और वो बुरी तरीके से एक भूत बन के सीधा नीचे गिरती है। एडी ये सब कुछ देख के बहुत बुरी तरीके से डर जाता है कि आखिर ये सब हुआ क्या, उसने तो ग्रेस को टच तक भी नहीं किया था। और इसी के साथ गाइस ये शानदार एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। गाइस आगे आने वाले एपिसोड्स के अंदर भी काफी सारे सस्पेंस है, तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए टाटा। Stranger Things का लास्ट एपिसोड गाइस बहुत ही शानदार सीन के साथ में खत्म हुआ था। ग्रेसी को किसी ने पजेस किया था, उसकी बॉडी की हर एक हड्डी टूट गई थी, उसके फेस से आंखें निकल गई थी और उसके बाद वो मर भी गई थी। इसी शानदार सस्पेंस की कंटिन्यूटी के साथ में सेकंड एपिसोड स्टार्ट होता है। अभी तक भी गाइस हमें हॉपर के बारे में कुछ नहीं बताया गया है। जॉयस के पास डॉल तो आई है, लेकिन क्या हॉपर जिंदा है? यही सीन हमें वापस जॉयस के ऊपर ले जाता है। जॉयस अपनी आंखों के सामने ब्लास्ट देखती है। जब वो मशीन को टर्न ऑफ करती है तो वहाँ पे एक बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है जहाँ पे शायद कोई जिंदा नहीं बच सकता था। लेकिन अगले ही पल हम हॉपर को देखते हैं जो कि नीचे गिर गया था और जिंदा भी बच गया था।
आगे हम मैक्स को देखते हैं, जो कि अगली सुबह अपने घर के बाहर काफी सारी पुलिस वालों की गाड़ियां देखती है। ये सारी पुलिस की गाड़ियां एडी के घर के बाहर रुकी थी। एडी के अंकल ने कंप्लेन दर्ज कराई थी कि उनके घर के अंदर एक लड़की की बॉडी पड़ी हुई है। जब पुलिस वाले अंदर जाके देखते हैं तो उनकी भी रूह कांप जाती है, क्योंकि इतना बुरा मर्डर आज तक किसी ने नहीं देखा था। मैक्स भी कैसे तैसे करके छुप के जब आगे जाती है तो वो ग्रेस की शक्ल देखती है और उसका शक यकीन में बदल जाता है, क्योंकि रात में उसने जिस लड़की को देखा था तो वो पूरी श्योर नहीं थी कि वो ग्रेस ही है। यहाँ घर के अंदर से एडी भी गायब था। इसके अंदर गाइस हमें एक सीन और दिखाया जाता है जहाँ पे कॉल्स को रिकॉर्ड किया जा रहा था। गाइस हर सीजन के अंदर हमने देखा है कि अगर कोई कॉल्स रिकॉर्ड किए जा रहे हैं तो वो हॉकिंस की लैब वाले लोग होते हैं। इसी के साथ हम एल, विल, जॉनथन और उसके दोस्त अकिल को देखते हैं, जो कि सभी एयरपोर्ट पे वेट कर रहे थे माइक के आने का। माइक के आने पे सभी उसे ग्रीट करते हैं, लेकिन इस टाइम पे हम देख सकते हैं कि माइक और विल के बीच की दोस्ती अब पहले जैसी नहीं रही है और जॉन का ये वियर्ड दोस्त माइक के साथ में भी उल्टी सीधी बातें करता है। सेम टाइम पे मरी भी कैलिफोर्निया पहुंच चुका था जॉयस से मिलने के लिए। हम यहाँ पे स्टीव और रॉबिन को देखते हैं। स्टीव ने रॉबिन के साथ में रह के काफी सारा काम सीख लिया था। स्टीव के पास तो कोई चॉइस नहीं थी कि वो रॉबिन को पसंद कर सके और रॉबिन भी हर बार अलग अलग लड़कियों के बारे में बताया करती थी। तभी न्यूज चैनल पे ये लोग स्टोरी देखते हैं कि हॉकिंस के स्कूल की एक लड़की की बहुत बुरी हालत हुई है, उसका मर्डर हो गया है। इसी चीज को स्टीव और रॉबिन भी देख चुके थे। लड़की कौन थी ये किसी को नहीं पता। जिसके बाद हम ग्रेसी के बॉयफ्रेंड को देखते हैं। ये सारा ग्रुप एक साथ में बैठ के हमेशा पार्टी किया करता था। अब जब ग्रेस की मौत हो चुकी थी तो सबसे पहला शक उसके बॉयफ्रेंड पे आता है। ग्रेस के बॉयफ्रेंड ने भी न्यूज चैनल पे न्यूज तो देखी थी कि किसी लड़की की मौत हुई है, लेकिन किसकी हुई है ये उसका अंदाजा इसे नहीं था। अब नैन्सी के पास में भी न्यूज आ चुकी थी, इसी कारण उसका जो फ्रेंड था वो नैन्सी को कहता है कि अब तुम्हारी न्यूज आखिर कौन पढ़ेगा जब इतनी बड़ी खबर आई है। नैन्सी को इस बारे में पता तो लगाना ही था, इसी कारण वो भी अपने दोस्त के साथ इन्वेस्टिगेशन करने के लिए निकल जाती है। यहाँ सेम न्यूज डस्टिन भी देखता है और तभी डस्टिन से मिलने के लिए मैक्स आती है। अब मैक्स यहाँ पे डस्टिन से मिलने के लिए क्यों आती है गाइज ये मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि डस्टिन एडी के ग्रुप का मेंबर था और एडी के बारे में डस्टिन को सबसे ज्यादा पता होगा। मैक्स यहाँ पे आके डस्टिन को कहती है कि प्लीज मेरी बात का विश्वास करना, मुझे कुछ चीजों की श्योरिटी नहीं है, लेकिन जो मैंने चीजें देखी है वो मैं तुम्हें बता रही हूँ। रात होने पे मैंने एडी को और ग्रेसी को एक साथ देखा था। वो दोनों एक साथ घर के अंदर घुसे थे, लेकिन जिस तरीके से ग्रेसी की मौत हुई है उससे ये बिल्कुल भी साबित नहीं होता है कि उसे एडी ने मारा हो। ऐसा लग रहा था कि वहाँ पे कोई और भी है और उसी ने ग्रेसी को मारा है, लेकिन ये चीज पता लगाने के लिए तो हमें एडी के पास ही जाना पड़ेगा कि उसने ही ग्रेसी को मारा है या नहीं मारा है। डस्टिन का भी ये बात सुन के बहुत दिमाग खराब होता है कि जिस लड़के के साथ वो कल तक खेल रहा था वो लड़का किसी लड़की को मार भी सकता है, लेकिन आखिर एडी इस टाइम पे तो छुपा हुआ होगा, तो एडी को ढूंढने के लिए क्या किया जाए। यहाँ सीन शिफ्ट होता है मरी के ऊपर, जो कि जॉयस के घर पे पहुंच चुका था। ये दोनों मिलके उसी लेटर को समझने की कोशिश करते हैं। लेटर काफी ज्यादा कंफ्यूजिंग लैंग्वेज में लिखा हुआ था। डिकोड करने के बाद कुछ चीजें समझ में आती है। एक नंबर दिया हुआ था और साथ ही साथ लिखा हुआ था कि अगर बिलीव हो तो इस नंबर के ऊपर कॉल करना। मरी को अभी भी शक था, इसी कारण वो काफी सारे इंस्ट्रूमेंट और सिक्योरिटी के साथ में उस नंबर पे कॉल करने के लिए तैयार हो जाता है, क्योंकि मरी को अभी भी लगता है कि कहीं ये नंबर रशियंस का हो और वो हम लोगों पे स्पाई कर रहे होंगे तो भी हम ही फंसेंगे। और अब आखिरकार हमें हॉपर को दिखाया जाता है। हॉपर जब उस ब्लास्ट के बाद में बच गया था तो रशियन जाने से पहले हॉपर को भी अपने साथ ही ले गए थे। उसके बाद हॉपर की उन लोगों ने बहुत बुरी हालत करी थी। हॉपर को रोज मारा जाता था, रोज पीटा जाता था और उससे उगलवाया जाता था कि आखिर वो किसके लिए काम कर रहा है, क्योंकि हॉपर ही एक ऐसा था जिसने उस मशीन को बंद किया था, यानी कि हॉपर किसी न किसी एजेंसी के लिए काम करता ही होगा। हॉपर के टॉर्चर को हम उस वक्त काफी अच्छे से समझ सकते हैं जब हॉपर के ऊपर ऑक्सीजन मास्क लगा उसके अंदर से ऑक्सीजन गायब कर दी जाती है। सीन यहाँ पे कैलिफोर्निया में शिफ्ट हो जाता है। जॉनथन अपने दोस्त के साथ बच्चों को लेकर एक मॉल के अंदर आता है। यहाँ पे एल माइक को सब कुछ झूठ बोलती है कि उसकी काफी अच्छी अच्छी फ्रेंड्स हैं, वो हमेशा बिजी रहती है, उनके साथ में पार्टीज करती है। ये सारी चीजें सुन के विल को लगता है कि एल आखिर माइक से झूठ क्यों बोल रही है, वो उसे क्या दिखाना चाहती है। माइक जब स्केटिंग के लिए सॉक्स नहीं पहन के आया था तो वो उठ के लेने के लिए जाता है। तभी विल यहाँ पे एल से पूछता है कि तुम आखिर माइक से क्यों झूठ बोल रही हो, ये सब बताने से तुम्हें क्या मिलेगा। लेकिन एल कहती है कि ये हम दोनों का मैटर है, इसमें तुम्हें कुछ नहीं बोलना चाहिए। और अब ये तीनों एक साथ स्केटिंग करने के लिए जाते हैं, जहाँ पर एज यूजुअल विल को अकेले ही रहना पड़ता है। बाय चांस यहाँ पे इन्हीं की क्लासमेट्स पहुंच जाती है, वही सारी लड़कियां जिनका नाम एल ने लिया था कि वो उसकी फ्रेंड्स हैं। इन लड़कियों को पता चलता है कि एल का एक बॉयफ्रेंड भी है। दूसरी तरफ हम ग्रेसी की बॉयफ्रेंड को देखते हैं। यहाँ पे सारा ग्रुप कमरे के बाहर खड़ा था और वेट कर रहा था कि आखिर पुलिस वाले इससे क्यों पूछताछ कर रहे हैं। ग्रेसी के बॉयफ्रेंड से पूछा जाता है कि ग्रेसी ने तुमसे कब बात करी थी, वो तुमसे आखिरी बार कब मिली थी, क्या उसका किसी के साथ झगड़ा हुआ था। इन सारी चीजों से आखिर ग्रेसी का क्या लेना देना था, इस लड़के के यही समझ में नहीं आ रहा था। इतनी सारी पूछताछ के बाद में इस लड़के को साफ पता चल जाता है कि ग्रेसी मारी गई है। हॉकिंस की स्कूल में जो लड़की मरी है, जो एडी के घर पे मिली है, जिसकी बहुत बुरी तरीके से मौत हुई है, वो ग्रेसी है। पुलिस के जाने के बाद ये लड़का बुरी तरीके से पागल हो जाता है और रोते हुए किसी से बिना बात करते हुए सीधा जंगल में जाता है। यहाँ डस्टिन और मैक्स के पास एक प्लान था एडी को ढूंढने का, इसी कारण ये स्टीव और रॉबिन के शॉप में पहुंचते हैं और दो तीन फोन लेकर एक साथ में कॉलिंग शुरू कर देते हैं। यहाँ नैन्सी के साथ में वही उसका दोस्त था जो कि अभी भी नैन्सी से जॉनथन के बारे में ही पूछता है कि तुम दोनों आखिर साथ में क्यों नहीं रह रहे हो। तब जाके नैन्सी बोलती है कि तुम चुप क्यों नहीं रह सकते हो, मुझे मेरे काम पे फोकस करने दो, हम दोनों अपनी अपनी दुनिया में खुश हैं। असल के अंदर नैन्सी ने मैक्स के घर पे जाने का प्लान बनाया था क्योंकि ग्रेसी की बॉडी एडी के घर में मिली थी और लोकेशन पे जाने के लिए नैन्सी के पास सिर्फ और सिर्फ मैक्स का ही बहाना था। वो पुलिस वाले को जाके बताती है कि मैक्स मेरी दोस्त है और वो आज अकेली रह रही है, मैं उसकी बेबी सिटर भी हूँ और मुझे उसके पेरेंट्स ने भेजा है। इसी कारण पुलिस वाले नैन्सी को उस लड़के के साथ जाने देते हैं। लेकिन तब हम देखते हैं कि नैन्सी के साथ जो लड़का था उसे भी काफी सारे विजन्स आने लगते हैं। वो भी एक कमजोर दिल का था। पुलिस वाला उसे एक मॉन्स्टर के जैसा दिखाई देने लगता है, मानो कि वो उसे मार ही डालेगा। ऐसा वियर्ड बिहेव नैन्सी भी देखती है कि आखिर इसे क्या हुआ है। यहाँ दूसरी तरफ अगिल भी आके जॉनथन से बात करता है और वो भी सेम ही टॉपिक पे बात करता है कि आखिर तुम्हारा नैन्सी के साथ में झगड़ा क्या है। असल के अंदर आगिल ने जॉनथन को अच्छा खासा ड्रग एडिक्ट बना दिया था, यानी कि जॉनथन कभी भी होश में नहीं रहता था।
और अगिल की बातों में आके वो भी नैन्सी से गुस्सा हो गया था। दूसरी तरफ एल जब यहाँ पर माइक और विल के साथ में थी तभी एंजेला अपने ग्रुप के साथ आती है और एल से बातें करने लगती है। माइक को लगता है कि वो एल की फ्रेंड्स है और एंजेला अपने ग्रुप के साथ में एल को स्केटिंग करने के लिए ले जाती है। विल और माइक को साफ दिख रहा था कि ये लड़कियां एल की दोस्त तो बिल्कुल नहीं है। तब यहाँ पे विल भी माइक को समझा देता है कि एल ने अब तक तुमसे जो भी कहा है वो सब कुछ झूठ कहा है और ऐसा उसने किस लिए कहा है ये मुझे भी नहीं पता। यहाँ पे विल और माइक एल के पास आने के लिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन तब तक काफी ज्यादा बात बढ़ चुकी थी। एंजेला अपने ग्रुप के साथ एल को बहुत तंग करने लगती है, इवन उसके ऊपर कोल्ड ड्रिंक भी फेंक देती है। इतनी बड़ी इंसल्ट देख के एल बहुत ज्यादा रोने लग जाती है और वहाँ से भाग जाती है। यहाँ दूसरी तरफ मरी के साथ में जॉयस उसी नंबर पे कॉल करती है जो कि लेटर के अंदर लिखा हुआ था। साथ ही साथ हम हॉपर का भी सीन देखते हैं। हॉपर ने इतना टॉर्चर होने के बावजूद भी अपने मुंह से कुछ भी नहीं उगला था। तब यहाँ पे रशियन पुलिस वाले कहते हैं कि अगर ये इतना हट्टा कट्टा है तो फिर इसे रशियन गवर्नमेंट के लिए काम करना चाहिए। इसका मतलब था कि जेल से भी बदतर जगह पे हॉपर को भेजा जा रहा था। सेम टाइम पे जब जॉयस कॉल करती है तो रशियन के अंदर एक पुलिस वाला कॉल उठाता है और वो जॉयस को कहता है कि तुम्हें चालीस हजार डॉलर भेजने पड़ेंगे अलास्का में और वो तुम्हें खुद लेकर आने हैं। अगर तुम्हें मुझ पे बिलीव है तो इस बात पे बिलीव करो कि हॉपर जिंदा है। अगर तुम्हें वो जिंदा चाहिए तो पैसे लेके अलास्का पहुंच जाओ। हॉपर ने अपनी बेटी के नाम वो पैसे बैंक अकाउंट में रख रखे हैं, तो बिना देरी करे यहाँ पे जल्द ही पहुंच जाओ। सेम टाइम पे सीन शिफ्ट होता है जहाँ पे हॉकिंस के अंदर अब एक बहुत बड़े कर्नल को बुलाया जाता है इस केस के मिस्ट्री को सॉल्व करने के लिए। यहाँ ग्रेसी का बॉयफ्रेंड गुस्से में आ जाता है कि आखिर उसकी गर्लफ्रेंड के साथ इतना बुरा बर्ताव एडी ने किया है तो उसे जिंदा रहने का हक ही नहीं है। वो सारे लोगों को एकदम से प्रवोक कर देता है कि हम लोग एडी से मिलके ग्रेसी का बदला जरूर लेंगे। अब यहाँ पे ल्यूकस तो एडी को जानता था, लेकिन ये ग्रुप मेंबर नहीं जानते थे कि ल्यूकस एडी को जानता है। अब ल्यूकस ने अगर इस टाइम पे कहा कि वो एडी को जानता है तो ये सारे लोग मिलके ल्यूकस को ही मार डालेंगे। इसलिए ल्यूकस बोलता है कि नहीं नहीं, मैं भी तुम्हारे साथ में चलूंगा। और अब ये लड़का अपने सारे ग्रुप मेंबर को लेके एडी को ढूंढने के लिए निकल जाता है। यहाँ दूसरी तरफ डस्टिन और मैक्स मिलके काफी सारे नंबर्स पे कॉल कर चुके थे क्योंकि इन्हें पता था कि एडी एक ड्रग डीलर था जिसका कोई दूसरा नाम भी था। पहले तो डस्टिन और मैक्स एडी के सारे फ्रेंड्स को कॉल करते हैं कि आखिर वो कहाँ पर होगा, लेकिन वहां से भी जब कोई जवाब नहीं आता तो ये लोग बैठ के सोचते हैं कि ये ड्रग डीलर के नाम जरूर कोई और भी होते हैं। रॉबिन ने अपनी स्मार्टनेस दिखाई और हॉकिंस में एक कोड वर्ड के नाम से जितने भी लोगों का नाम था उन सभी लोगों को कॉल लगाना शुरू किया और आखिर में इन्हें एडी के बारे में पता चल गया कि एडी कहाँ पर हो सकता है। तब हम यहाँ पे नैन्सी को देखते हैं जो कि मैक्स का नाम लेके क्राइम लोकेशन पे पहुंची थी। उसे सबसे पहले तो मैक्स का डॉग ही दिखता है, हो सकता है कि उसने सारी चीजें देखी हो। इसी के साथ में नैन्सी यहाँ पे एडी के अंकल के पास पहुंचती है। एडी के अंकल गुस्से में थे और वो बोलते हैं कि मैं रिपोर्टर से कोई बात नहीं करना चाहता, लेकिन नैन्सी उन्हें समझाती है और कहती है कि मैं कोई रिपोर्टर नहीं हूँ, असल के अंदर मुझे क्राइम के बारे में नहीं, मुझे आपके बारे में जानना है कि आप इस क्राइम के लिए क्या कहेंगे, क्या आपने ऐसी चीज पहले भी कभी देखी है। और तब अंकल जाके नैन्सी के साथ में कंफर्टेबल होने लगते हैं और सारी चीज बताने लगते हैं कि आजकल के बच्चे इस मौत के बारे में कुछ नहीं जानते। ये मौत आज से कई सालों पहले विक्टर नाम के आदमी ने की है। एक आदमी था जिसका नाम विक्टर क्रील था, उसने अपनी पूरी फैमिली को मार डाला, लेकिन वो खुद जिंदा बच गया। फैमिली के हर एक मेंबर के हाथ पैर टूटे हुए थे, उनकी आंखें निकली हुई थी, वो एक सीरियल किलर था। तब नैन्सी कहती है कि आखिर उसने खुद को क्यों नहीं मारा। तब ये अंकल कहते हैं कि ये बात तो विक्टर को ही पता होगी, क्योंकि उसके बाद उसे पागल खाने में डाल दिया गया। विक्टर कहने लगा कि ये किसी और का काम है, वो जगह एक श्रापित है, हो सकता है कि विक्टर भी सच बोल रहा हो। सेम टाइम पे हम नैन्सी के साथ वाले लड़के को देखते हैं जिसे फॉरेस्ट के अंदर कुछ आवाजें आने लगती है और उसी को फॉलो करते हुए वो जंगल में चला जाता है। जैसे जैसे ग्रेसी के साथ में हुआ था वही सारी चीजें इस लड़के के साथ में भी होने लगती है। वो एक अलग ही विजन के अंदर पहुंच जाता है जहां उसके सामने वही घड़ी आती है और एक साथ में कई सारे मॉन्स्टर उसके पीछे पीछे आने लगते हैं। सीन हॉपर के ऊपर शिफ्ट होता है जिसे एक दूसरे काम के लिए भेजा गया था। वापस से उसे नहलाया जाता है, पैरों के अंदर हथकड़ियां डाली जाती है, कपड़े दिए जाते हैं और भयंकर बर्फ के अंदर खड़ा कर दिया जाता है। यहाँ जॉयस और मरी ने उस सारी बात को रिकॉर्ड किया था क्योंकि इन्हें बिलीव नहीं था कि रशियंस इतनी अच्छी इंग्लिश कैसे बोल सकता है, लेकिन वॉइस को साइलेंट करके पीछे के बैकग्राउंड आवाज को मरी पहचान जाता है। वो एक रशियन औरत थी जो कि उस सोल्जर को बोल रही थी कि कॉल जल्दी रखो, उसे भी बात करनी है। और फाइनली मरी और जॉयस को समझ में आ जाता है कि हॉपर जिंदा है और इस टाइम पे वो रशिया के पास में है और उसे अब अलास्का जाना है पैसे लेके। यहाँ हम विल और माइक को देखते हैं जो कि आपस में झगड़ा कर रहे थे, लेकिन अपने झगड़े को रोकते हुए ये लोग एल को ढूंढने के लिए जाते हैं। एल इस टाइम पे स्टाफ रूम के अंदर बैठी थी, वो किसी के सामने नहीं आना चाहती थी, वो बस रो रही थी खुद के इंसल्ट को देख के। लेकिन धीरे धीरे करके उसका गुस्सा भी बढ़ता जा रहा था। वो गुस्से में कमरे से बाहर निकलती है, एंजेला को पीछे मोड़ती है और अपने हाथ के अंदर एक स्केट लेके सीधा उसका सर फोड़ देती है। ये चीज देख के गाइस हमें वापस से समझ में आता है कि एल कितनी ज्यादा वाइल्ड है। वो पहले भी वाइल्ड थी, इवन वो अभी भी वाइल्ड है। अभी जो फर्स्ट सीजन के अंदर पहला एपिसोड था उसके अंदर से हमें पता चल ही चुका था कि एल ने इतने लोगों को मारा है, तो एंजेला को मारना तो एक बहुत छोटी बात थी। हालांकि एंजेला ने भी एल को बुरी तरीके से बुली किया था। तब तक यहाँ पे विल और माइक भी पहुंच चुके थे, जिन्होंने अपनी आंखों से देखा कि एल ने उसका सर फोड़ दिया है। यहाँ पे हम बाकी के चार बच्चों को देखते हैं, यानी कि स्टीव, रॉबिन, डस्टिन और मैक्स को। घर को खटखटाने के बाद में भी यहाँ से कोई आवाज नहीं आ रही थी। आखिर अगर एडी अंदर भी बैठा होगा तो वो क्यों भला दरवाजा खोलेगा। तभी इन्हें सामने वाला एक छोटा सा बैकयार्ड दिखाई देता है और उसके अंदर जाने के बाद इन्हें लगता है कि जरूर इन्हें एडी मिलेगा। एक बॉक्स था जिसके ऊपर एक कारपेट डला हुआ था। इन्हें लगा था कि शायद एडी इसके अंदर होगा और तभी एकदम से एडी बाहर निकलता और सीधा स्टीव के ऊपर चाकू लगा देता है, मानो कि वो स्टीव को मार ही देगा। एडी बहुत बुरी तरीके से डरा हुआ था, इसी कारण वो किसी को भी इंजर्ड कर सकता था। लेकिन तभी डस्टिन उसे समझाता है कि भाई भाई मैं यहाँ पे हूँ, मैं डस्टिन हूँ, बात समझो, स्टीव हमारे साथ में है, तुम किसी को कुछ भी नुकसान मत पहुंचाओ, तुम्हें पुलिस वाले बाहर ढूंढ रहे हैं लेकिन हम तुम्हारी मदद के लिए आए हैं। एडी बातों को समझता और स्टीव के ऊपर से हाथ हटा लेता है। सब मिलके एडी से पूछते हैं कि हमें तुम पे बिलीव है, तुम बताओ कि आखिर उस दिन हुआ क्या था, तुम उस लड़की को ऐसे नहीं मार सकते हो, तो बताओ तुमने वहाँ पर क्या देखा। यहाँ सीन नैन्सी के ऊपर शिफ्ट होता है जहाँ पर उसे अपना दोस्त नहीं मिलता है। वो पुलिस वालों को कहती है कि वो लड़का अभी ही यहीं पे था लेकिन अभी नहीं मिल रहा है। तब हमें उसी लड़के को दिखाया जाता है जो कि अपने विजन के अंदर था। अब इसका बुरा विजन वो था कि एक कार के एक्सीडेंट में किसी ने उससे हेल्प मांगी होगी और उसने जरूर नहीं की होगी। सेम टाइम पे एडी भी सबको बताने लगता है कि ग्रेसी उसके साथ आई थी ड्रग लेने के लिए, लेकिन जब वो वापस आया तो ग्रेसी उससे बात ही नहीं कर रही थी, मानो कि वो दूसरी दुनिया में है, किसी ने उसे पजेस कर रखा है। ये चारों बच्चे पिछले कई सारे सीजन के अंदर थे और इन्हें हॉकिंस के कांड के बारे में तो पता ही था। बातें सुनते ही ये लोग कनेक्ट कर रहे थे कि वापस से मॉन्स्टर लौट चुका है दूसरी दुनिया से। सेम टाइम पे हम उस लड़के को भी देखते हैं जिसके सामने मॉन्स्टर आगे बढ़ता ही जा रहा था। यहाँ मैक्स भी पूछती है कि आखिर ग्रेसी क्या बात करना चाह रही थी, क्या वहाँ पे आसपास और भी कोई था? तो एडी कहता है कि वहाँ पर कोई भी नहीं था, ग्रेसी मेरी बात ही नहीं सुन रही थी। तभी एकदम से वो हवा के अंदर चली गई और ऊपर उड़ती ही जा रही थी। मैंने बहुत कोशिश की उसे बचाने की, लेकिन उसने अपनी आंखें भी नहीं खोली। तभी उसके हाथ पैर मुड़ गए, सारी हड्डियां टूट गई और उसके चेहरे से आंखें भी निकल आई। और उसी सेम टाइम पे मॉन्स्टर उस लड़के के आगे आगे आता जा रहा था, उस लड़के को हवा के अंदर उठाता है। अपसाइड डाउन वर्ल्ड के अंदर वो मॉन्स्टर इस लड़के के सामने खड़ा था, लेकिन असल दुनिया के अंदर ये लड़का बस हाईवे के अंदर हवा में उड़ रहा था। इस लड़के के हाथ पैर मुड़ते हैं और सेम ग्रेसी के जैसा इसका भी हाल होता है। आखिर के अंदर हम इसी मॉन्स्टर को देखते हैं। गाइस इस सीजन के अंदर इस मॉन्स्टर को वेक्ना कहा गया है। अब वेक्ना कौन था, किसका नाम था और वो कहाँ से आया, कहाँ रहता है, ये सारी चीजें गाइस हमें आगे आने वाले एपिसोड्स में पता चलती जाएगी। अभी के लिए गाइस हम इस मॉन्स्टर को वेक्ना ही कहेंगे। जिसके बाद हमें वेक्ना का घर दिखाया जाता है। वेक्ना एक टूटे फूटे खंडर में रहता है अपसाइड डाउन वर्ल्ड के अंदर। उसकी कई सारी रूट्स निकली हुई थी जो कि बार बार में उसके शरीर पे आके लग रही थी और अलग भी होती जा रही थी, मानो कि वो इन चीजों से चार्ज भी हो रहा हो। और वेक्ना के साथ ही गाइस ये शानदार एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। स्ट्रेंजर थिंग के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि एक और लड़के की मौत हो गई है। इसी के साथ में हमें मॉन्स्टर वेक्ना भी दिखाया जाता है। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर तीन की शुरुआत होती है और इस बार हमें डॉक्टर ओन्स का घर दिखाया जाता है। डॉक्टर ओन्स के घर के बाहर एक चॉपर आके खड़ा हुआ था जो कि गवर्नमेंट की तरफ से था। असल के अंदर ये वही जनरल थे जिन्हें केस सॉल्व करने के लिए शहर में बुलाया गया था। वो डॉक्टर ओन्स से आके एल के बारे में बात करते हैं कि आखिर वो लड़की कहाँ पर है, इसके बारे में आपसे अच्छा और कोई नहीं जानता होगा। डॉक्टर ओन्स कहते हैं कि उस लड़की के बारे में मुझे कुछ नहीं पता कि वो अभी कहाँ पे रह रही है और इवन उसके फादर हॉपर भी मर गए हैं। लेकिन जनरल इस बात पे बिलीव नहीं करते हैं और कहते हैं कि या तो आप हमें अपनी तरफ से बता दीजिए, नहीं तो हम खुद उसे ढूंढ के निकाल लेंगे। शहर के अंदर मौतें बढ़ती जा रही है, ऐसी मौत जो कि शायद एल ही कर सकती है, क्योंकि इंसानों के बस की ये बात ही नहीं है। शरीर की पूरी हड्डियां टूट जाना, चेहरे से आंखें तक निकल जाना, इतनी बेदर्दी से आखिर कौन किसे मार सकता है। एल वापस आई है और हमें उसे ढूंढना ही पड़ेगा। उस टाइम तक भी डॉक्टर ओन्स जनरल को कुछ भी नहीं बताते। इसका मतलब था कि अब जनरल खुद के हिसाब से अपनी इंक्वायरी बिठा के एल को ढूंढ लेंगे। यहाँ पे डॉक्टर ओन्स भी उन लोगों के जाने के बाद अपने घर में कहते हैं कि अब शायद समय आ गया है। यहाँ दूसरी तरफ हम उसी मॉल के अंदर पहुंचते हैं जहाँ पे एल ने एंजेला का सर फोड़ा था। काफी सारे बच्चे इकट्ठे हो गए थे और हर कोई बस एल से यही पूछ रहा था कि आखिर इसने ऐसा क्यों किया, आखिर इसे ऐसा करने की जरूरत क्यों हुई, उसने किसी का सर फोड़ दिया।
अगिल जॉन के साथ में तीनों बच्चों को लेके घर आता है, लेकिन रास्ते के अंदर एल को शांत करने के बजाय अगिल यही बातें बोलता है कि इसने ज्यादा थोड़ी ना कुछ किया है, एक लड़की का सर ही तो फोड़ा है। घर आने के बाद यहाँ पे जॉयस थी और मरी के साथ उसने पहले ही प्लानिंग बनाई थी कि उसे अलास्का जाना है। वो अपनी इस बातों के अंदर बच्चों के लटके हुए चेहरे समझ ही नहीं पाती है। वो पहले ही बड़बड़ करके सब कुछ बोल देती है कि उसे ऑफिस की तरफ से एक काम मिला है और उसे जल्दी अलास्का जाना है। लेकिन मरी यहाँ पे जॉन और अगिल की हालत समझ गया था कि जॉन ने अब नशे स्टार्ट कर दिए हैं और जॉन बिल्कुल भी स्टेबल नहीं दिख रहा है। यहाँ पे कोई भी किसी को कुछ नहीं बताता, लेकिन आखिरकार इनके मुंह से कोई बातें निकल ही जाती है और एल इन बातों से हर्ट होकर सीधा अपने कमरे में चली जाती है। एल को भी बार बार में वही विजन्स आ रहे थे जो कि बचपन के अंदर उसने कत्लेआम मचाया था, इतने सारे बच्चे और हॉस्पिटल के सारे स्टाफ को मारा था। सेम टाइम पे हम वेक्ना को भी देखते हैं जो कि एक घर के अंदर है, उसकी कई सारी रूट्स निकली हुई है, मानो कि वो खुद को जिंदा कर रहा है और खुद के नए शिकार को ढूंढ रहा है। यहाँ अगले दिन ग्रेसी के बॉयफ्रेंड अपने ग्रुप के साथ एडी को ढूंढने के लिए निकला था और साथ में बहुत सारी चीजें लेके निकला था क्योंकि वो एडी को जिंदा ही नहीं देखना चाहता था, उसे मारना चाहता था। लेकिन ल्यूकस ये सारी बातें अपने दोस्तों को बताना चाहता था कि कुछ भी करके एडी को वहाँ से गायब करो, लेकिन उसका मजाक ना उड़ जाए और साथ ही साथ वो अपने दोस्तों को भी ढूंढ पाए। इसी कारण वो ग्रेसी के बॉयफ्रेंड के ग्रुप के साथ हो लेता है। यहाँ दूसरी तरफ एडी अब डस्टिन वाले ग्रुप को सब कुछ बता ही चुका था। हालांकि इन लोगों को बिलीव था कि एडी ने ऐसा नहीं किया है, इसके पीछे जरूर कोई वजह होगी, लेकिन इन चीजों को पता करने के लिए इन्हें बाहर जाना ही पड़ेगा और ये लोग बाहर किसी को भी नहीं बताएंगे। डस्टिन ये प्रॉमिस करके बाकी चीजों के बारे में पता लगाने के लिए चला जाता है। यहाँ दूसरी तरफ नैन्सी के साथ जो कलीग काम करता था उसके बारे में सबको पता चल चुका था और इस लड़के की भी मौत वैसी ही हुई थी जैसे कि ग्रेसी की हुई थी। नैन्सी ये चीज देख के बुरी तरीके से डर जाती है, उसे कुछ समझ नहीं आता कि आखिर ये क्या हुआ है और अब वो अकेली भी थी तो उसे किसी न किसी की जरूरत थी। यहाँ हम वापस से माइक और विल को देखते हैं, दोनों ही एक दूसरे से झगड़ा करते हैं कि शायद तुम्हें बात करनी चाहिए थी या फिर शायद तुम्हें बात करनी चाहिए थी। एल ब्रेकफास्ट टेबल पे नहीं आई थी, इसी कारण माइक ब्रेकफास्ट लेके सीधा एल के पास में जाता है, जहाँ पे एल माइक से कम बात करती है और इवन गुस्से में भी थी। माइक बात करने की कोशिश करता है और तब एल भड़क जाती है कि आखिर तुम पहले के जैसा बिहेव ही नहीं करते, इवन तुम मुझसे प्यार तक भी नहीं करते, तुम वो वर्ड्स नहीं बोलते जो कि एक रिलेशनशिप में होने चाहिए थे, तुम आखिर किससे डरते हो, क्या तुम्हें मैं पसंद नहीं हूँ या फिर तुम्हें शर्म आती है। इन सारी बातों के चक्कर में एल माइक से झगड़ा कर लेती है और सेम टाइम पे यहाँ पुलिस भी पहुंच जाती है। गाइस इस सीन को देख के साफ पता चल रहा था कि एंजेला ने खुद के पेरेंट्स को कह के यहाँ पे पुलिस भिजवाई थी, क्योंकि बच्चों में झगड़े होते रहते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि पुलिस आके बच्चे को जेल में ले जाए। यहाँ कॉप्स एल को अपने साथ लेके जा रहे थे और एल कुछ भी नहीं बोल पाती अपने डिफेंस में। इधर विल, माइक और जॉन सब खड़े थे और उन्हें कुछ समझ नहीं आता क्योंकि उनकी मॉम जॉयस भी यहाँ पे नहीं थी जो कि उसकी गार्डियन पेरेंट थी। बच्चे जॉयस को कॉल करने की कोशिश करते कि शायद अभी तक प्लेन नहीं उड़ा होगा, लेकिन तब तक जॉयस प्लेन के अंदर थी और नेटवर्क नहीं आने के कारण जॉयस से कोई कांटेक्ट नहीं हो पाता। जॉयस को कहीं ना कहीं डर भी लग रहा था कि ये लोग सही भी हैं या नहीं है, हॉपर जिंदा है या मर गया है, जिसने फिरौती के पैसे मांगे हैं क्या उसने झूठ तो नहीं बोला है, ऊपर से बच्चों को भी नहीं पता है। और अब बारी आती है हॉपर की। हॉपर से वही रशियन कॉप आके मिलता है इन दोनों की प्लानिंग हमेशा से ही होती है कि अगर इन्हें बात करनी होती है तो रशियन कॉप को अमेरिकन को मारना पड़ेगा, तभी ये जाके साइड में बात कर सकते हैं, नहीं तो सभी को पता चल जाएगा कि ये रशियन अमेरिकी की मदद कर रहा है। ये रशियन हॉपर को साफ साफ समझा देता है कि तुम्हारे पास आखिरी मौका है, अगर तुम यहाँ से नहीं भागे तो तुम शायद जिंदगी में कभी नहीं भाग सकते हो। यहाँ की सिक्योरिटी बहुत टाइट है और शायद जिसने भागने की कोशिश करी है वो सीधा मरा ही है। हॉपर को मोटिवेट करने की बजाय वो डीमोटिवेट पहले करता है। तब हॉपर जॉयस के बारे में पूछता है तो ये रशियन बताता है कि तुम्हारी गर्लफ्रेंड को सब कुछ पता चल चुका है, उसने मेरे एक बंदे से बात भी कर ली है, वो पैसे लेके जल्द ही पहुंचती होगी। ये बात सुन के हॉपर को थोड़ा मोटिवेशन मिलता है और ये लोग वापस से अपने काम पे पहुंच जाते हैं। यहाँ दूसरी तरफ नैन्सी अपने बाकी दोस्तों से मिलने के लिए जाती है और बाकी इन लोगों के पास में तो पहले से ही बहुत बातें थी। नैन्सी यहाँ पे उस लड़के के बारे में बताती है जो कि उसके साथ आया था कि वो बहुत ज्यादा वियर्ड बिहेव कर रहा है। मैक्स भी कहती है कि ग्रेसी वॉशरूम के अंदर उल्टियां कर रही थी और रो रही थी बहुत जोर जोर से। आखिर इन दोनों के बीच में कॉमन क्या चीज हो सकती है। नैन्सी को भी एडी के बारे में पता चलता है कि एडी ने ग्रेसी को नहीं मारा है और वो कहीं पे छुपा हुआ है। इसी के साथ में नैन्सी एडी के अंकल से मिलके आई थी और उसके बाद उसे विक्टर की काफी सारी चीजों के बारे में पता चला था, लेकिन ये आधी आधी इन्फॉर्मेशन इन लोगों के लिए काफी नई थी। इसी कारण ये लोग अलग अलग ग्रुप बनाते हैं। अब सभी को पता करना था कि नैन्सी के कलीग और ग्रेसी के बीच में कॉमन चीज क्या थी। इसी के कारण बच्चों को लेके स्टीव स्कूल में पहुंचता है क्योंकि मैक्स को काउंसलर से बात करनी थी और वो सोच रही थी कि काउंसलर उसे बता देगी कि आखिर ग्रेसी और एडी कौन सी बातें कर रहे थे। दूसरी तरफ रॉबिन और नैन्सी ने सोचा था कि ये दोनों मिलकर लाइब्रेरी जाएंगी और विक्टर के बारे में पूरी कहानी पता करेंगी। यही सेम टाइम पे हम वेक्ना को देखते हैं जो कि खुद के अपसाइड डाउन वर्ल्ड के अंदर रह के खुद के नए शिकार को ढूंढता है और ये नया शिकार और कोई नहीं बल्कि ल्यूकस के साथ जितने भी लड़के बैठे थे उनमें से एक लड़का था और उसे कोई ना कोई प्रॉब्लम हो रही थी। ये सारे लड़के मिलके एडी के फ्रेंड्स के पास जाते हैं और उसके बाद में एडी के बारे में पूछते हैं कि बताओ आखिर एडी कहाँ पर है। हद से ज्यादा टॉर्चर करने के बाद एक लड़का बोलता है कि एडी को डस्टिन ढूंढ रहा था, डस्टिन ने हमसे पूछा था और वो बार बार एडी के बारे में ही पूछ रहा है, तो शायद हो सकता है कि उसे एडी मिल गया हो। यहाँ हम उन कॉप्स को देखते हैं जो कि एल को अलग अलग बातें पूछ रहे थे कि तुमने आखिर उस लड़की को क्यों मारा, तुम तो बहुत ज्यादा वाइल्ड हो, तुमसे तुम्हारा गुस्सा कंट्रोल नहीं होता है, तुमने छोटी मोटी बात के लिए उस लड़की का सर फोड़ दिया। एल इन सारी बातों से इतनी ज्यादा परेशान हो गई थी कि वो खुद के डिफेंस में कुछ भी नहीं कह पा रही थी, उल्टा सारा इल्जाम वो खुद के ऊपर ही ले लेती है क्योंकि वो कुछ कहती ही नहीं है। अब आखिर उसके ऊपर केस चलना शुरू हो जाता है और एल को चाइल्ड कोर्ट में ले जाया जा रहा था। तब यहाँ पर माइक, विल और जॉन आते हैं। यहाँ के काउंसलर से बात करने के बाद इन्हें पता चलता है कि बिना पेरेंट्स के एल को नहीं छोड़ा जा सकता है, या तो इनके लीगल पेरेंट्स आने चाहिए या फिर इनके रियल पेरेंट्स आने चाहिए, जो कि दोनों ही यहाँ पे नहीं थे। माइक अपने आंखों के सामने एल को पुलिस की गाड़ी में बैठ के जाता हुआ देख रहा था और वो कुछ भी नहीं कर पा रहा था। यहाँ जॉयस को भी डर लग रहा था कि क्या वो सेफली अलास्का पहुंच जाएगी। इसी के साथ में हॉपर का टाइम था कि अब उसको अपनी हथकड़ी थोड़ी सी लूज करवानी थी। इसी के कारण वो रशिया के एक आदमी से थोड़ी थोड़ी रशियन बोल के उसे समझाता है कि आज वो उसके साथ एक ब्रेड की डील करेगा अगर वो उसके पैर पे जोर जोर से मारेगा। इस रशियन बंदे को तो ब्रेड से मतलब था, लेकिन वो लालची भी था, इसी कारण वो हॉपर का पूरा खाना मांग लेता है। हॉपर अपने खाने के बदले अपनी ही चेन तुड़वाता है। चेन पूरी न टूटे, सिर्फ कच्ची हो, इसी का ध्यान रखने के चक्कर में हॉपर के पैर पे भी बहुत बुरी तरीके से लगती है, उसकी हड्डी तक भी टूट जाती है, लेकिन फिर भी हॉपर चिल्लाता तक नहीं है। यहाँ नैन्सी और रॉबिन लाइब्रेरी पहुंचते हैं और लाइब्रेरी पहुंचने के बाद में विक्टर का केस जिस साल में हुआ उसी साल के न्यूज़पेपर सेक्शन में जाने के लिए बोलते हैं। यहाँ मैक्स अपने स्कूल के काउंसलर के पास पहुंचती है, जबकि उस टाइम पे वीकेंड था। बाहर डस्टिन और स्टीव उसका वेट करते हैं। काउंसलर यहाँ पे वापस से मैक्स से पूछती है कि आखिर तुम यहाँ पर कैसे आए, क्या तुम ठीक हो, क्या तुम्हें वो वापस सपने आने लगे हैं? मैक्स अभी तक उन सपनों से बाहर भी नहीं निकली थी, लेकिन फिर भी उसे झूठ बोलना पड़ता है कि हाँ वो अब ठीक है। मैक्स यहाँ पे बातों ही बातों के अंदर ग्रेसी और उस लड़के के बारे में पूछना चाहती थी, लेकिन ये बात काउंसलर समझ जाती है और कहती है कि ये बातें सब कॉन्फिडेंशियल होती है, ये सारी बातें लीगल है और ऑफिस में ही रखी जाती है, वहाँ से बाहर नहीं आती है, तो मैं तुम्हें उनके बारे में कुछ नहीं बता सकती। मैक्स को लगता है कि शायद उसके पास कोई होप नहीं है, इसी कारण वो वॉशरूम के बारे में पूछती है, लेकिन ऊपर जाने पे उसे स्टेयर के पास एक बाउल मिलता है जिसके अंदर स्कूल के ऑफिस की चाबियां थी। मैक्स वो चुराती है और फटाफट से स्टीव और डस्टिन को कहती है कि गाड़ी भगाओ, जल्दी यहाँ से चलो। यहाँ दूसरी तरफ ये सारे लड़के मिलके डस्टिन के घर पे जाते हैं और उसको ढूंढते हैं कि शायद डस्टिन उन्हें कुछ बता दे। ल्यूकस मौका देख के डस्टिन के रूम के अंदर जाके वॉकी टॉकी से बात करने की कोशिश करता है कि शायद वो अपने दोस्तों को इन्फॉर्म करे कि ये लोग तुम्हारे पीछे पड़े हुए हैं, चाहे कुछ भी हो जाए यहाँ से भाग जाओ। और ये बातें सेम टाइम पे स्टीव, डस्टिन और मैक्स सुन भी लेते हैं। उन लोगों को पता चल जाता है कि काफी सारे लड़के उनके पीछे पड़े हैं एडी को ढूंढने के चक्कर में, तो हो सके तो यहाँ से भाग जाओ। उसी टाइम पे वो लड़का ल्यूकस को देख लेता है और बाहर आने के बाद पूछता है कि आखिर तुम कर क्या रहे थे, क्या तुम्हें कुछ पता चला है? ल्यूकस वहाँ पे झूठ बोल देता है और कहता है कि मुझे पता चल गया है कि डस्टिन आखिर कहाँ पर है। यहाँ एल को जिस टाइम कोर्ट में ले जाया जा रहा था कि तभी वहाँ पे काफी सारी गाड़ियां आके ट्रक को रोक देती है। इसके अंदर से डॉक्टर ओन्स के बंदे निकलते हैं और सारे के सारे मिलके कहते हैं कि आगे का काम हम कर लेंगे। जिस तरीके से एल को लेके जाया जा रहा था उससे तो लग रहा था कि न जाने उसके ऊपर कौन सी मुसीबत आ गई है, लेकिन तभी डॉक्टर ओन्स उसके सामने आते हैं और एल खुश हो जाती है। जॉयस और मरी भी अलास्का पहुंच चुके थे जहाँ पे हद से ज्यादा ठंड थी। इधर हॉपर जहाँ पे काम कर रहा था वहाँ पे हर एक कैदी के पैर में लगे हुए लॉक को चेक किया जाता है कि कहीं ये तोड़ के भाग तो नहीं रहे हैं। अब जैसा कि हॉपर ने उसे सिर्फ थोड़ा सा तोड़वाया था तो किसी को भी नहीं पता चला। जेल के अंदर आने के बाद हॉपर अपने पैर से उस बेड़ी को निकालता है और तब हमें पता चलता है कि हॉपर का पैर कितनी बुरी तरीके से इंजर्ड हो रखा है और उसके अंदर से निकलने वाला ब्लड साफ बता रहा है कि हॉपर का पैर भी टूटा है। यहाँ नैन्सी और रॉबिन काफी टाइम से विक्टर के बारे में पता करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन इन्हें ज्यादा कुछ भी नहीं मिलता। न्यूज़पेपर के अंदर दो स्टेटमेंट आते हैं। पहले तो विक्टर बार बार के अंदर यही बताता था कि उसने अपने परिवार को नहीं मारा है, वो अपने परिवार से बहुत प्यार करता है और आखिर वो अपने परिवार के साथ ऐसा क्यों करेगा। लेकिन उसके बाद विक्टर ने कुछ टाइम बाद में अपना स्टेटमेंट चेंज किया और कहने लगा कि ये सारी चीजें उसने ही करी है। इन दोनों लड़कियों को हैंड टू हैंड क्लिक होता है कि आखिर विक्टर ऐसा स्टेटमेंट क्यों देगा, उसने सारा इल्जाम खुद के ऊपर क्यों लिया। या तो किसी ने उसके फैमिली को मारा है और विक्टर उसे बचा रहा है, या फिर कोई ऐसी बहुत बड़ी चीज है जिसके बारे में कोई भी ना जाने, इसी कारण विक्टर ने वो सारा केस क्लोज करने के लिए ये सब कुछ अपने ऊपर ले लिया है। इसका मतलब है कि इन चीजों के जवाब तो सिर्फ और सिर्फ विक्टर ही दे सकता है कि आखिर उस रात को क्या हुआ था। यहाँ रात हो गई थी। स्टीव, डस्टिन और मैक्स स्कूल के अंदर पहुंचते हैं। इन्हें उस रूम के अंदर जाना था जहाँ पे काउंसलर की नोटबुक रखी थी।
दूसरी तरफ ल्यूकस के साथ जितने भी लड़के थे, ल्यूकस उनको गलत जगह पे ले आता है, मतलब शहर से फॉरेस्ट ऑलमोस्ट 20-30 किलोमीटर दूर होगा। ल्यूकस वहाँ पे उन लोगों को छोड़ के टाइम मिलते ही भाग जाता है। इधर डॉक्टर ओन्स एल से बैठ के बात करते हैं कि तुम कैसी हो, कि आखिर तुम्हारे साथ में क्या चल रहा है। एल कहती है कि मेरी लाइफ के साथ में कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा है। ओन्स यहाँ पे सीधे मुद्दे के ऊपर आते हैं और एल को समझाते हैं कि हॉकिंस के साथ में वापस से कुछ बहुत बुरा होने वाला है, दो लोगों की मौत हो चुकी है, ऐसा लग रहा है कि मानो किसी डीमन ने हॉकिंस के ऊपर अपना कब्जा जमा लिया है। सभी को पता है कि हॉकिंस को तुमने बचाया है दो बार अपनी पावर से, तो आखिर तुम ये सारी चीजें वापस भी कर सकती हो। सेम टाइम पे हम ल्यूकस को भी देख रहे थे कि कैसे ल्यूकस ने सभी लोगों को पागल बनाया है। तब यहाँ पे एल भी कहती है डॉक्टर ओन से कि अब उसके पास उसकी पावर्स ही नहीं है, वो आखिर क्या कर पाएगी। तब डॉक्टर ओन समझाते हैं कि इसमें तुम्हें कुछ भी नहीं करना है, हमें पता है कि तुम्हारी पावर्स वापस चली गई है, लेकिन इन पावर्स को लाया भी जा सकता है। मेरे पास एक ऐसा प्रोग्राम है जिससे कि तुम्हारी पावर्स वापस आ जाएंगी। तुम्हें अगर मुझ पे बिलीव है तो तुम मेरे साथ चलो। क्या तुम नहीं चाहती, क्या तुम नहीं चाहती कि तुम्हारे पास तुम्हारी पावर्स वापस आ जाए और हॉकिंस बिल्कुल ठीक हो जाए? एल के दिमाग में भी काफी सारी चीजें चल रही थी, वो भी लोगों को बस बर्दाश्त ही करती जा रही थी जो लोग उसे बुली कर रहे थे। एल को अपनी पावर्स चाहिए थी, इसी कारण वो डॉक्टर ओन्स को हाँ कर देती है। डॉक्टर ओन्स लेकिन फिर भी एल को ऑप्शंस देते हैं कि अगर तुम चाहो तो तुम नहीं भी जा सकती हो, तुम हमें मना कर सकती हो, हम कोई दूसरा रास्ता सोच लेंगे। और इसी टाइम यहाँ पे मैक्स काउंसलर के रूम में पहुंच जाती है और वो बुक्स को पढ़ना स्टार्ट करती है, जहाँ पर उसे ग्रेसी के साथ में नैन्सी के कलीग की फाइल भी मिलती है। उन दोनों के सिम्टम्स ऑलमोस्ट सेम थे कि वो दोनों परेशान रहने लगे हैं, उन दोनों को सपने आते हैं, उन दोनों के नाक में से ब्लड निकलता है, उन दोनों के सर में दर्द होता है। और मैक्स यहाँ पे खुद को पूरी तरीके से कनेक्ट कर पा रही थी क्योंकि ये सिम्टम लास्ट वीक से मैक्स के साथ में भी हो रहे थे। उसके नोज में से ब्लड निकलना, सर में काफी ज्यादा दर्द होना, पुराने विजन्स आना, और मैक्स इसी बात से डर चुकी थी कि कहीं अगले शिकार वो तो नहीं है। डॉक्टर ओन्स यहाँ पे एल को ये भी कहते हैं कि तुम्हें इन सारी चीजों के साथ में एक चीज का और ध्यान रखना है, तुम किसी भी फैमिली मेंबर से नहीं मिल सकती हो जब तक कि ये सारा प्रोग्राम पूरा ना हो जाए। तुम्हारे पूरे फैमिली मेंबर को सेफ रखा जाएगा, तुम उसकी टेंशन मत लो। अगर तुम्हें आखिरी बार किसी से बात करनी है तो तुम कह सकती हो। यहाँ हम जॉन, माइक और विल को देखते हैं जिनके घर के बाहर पुलिस वाले आए थे, क्योंकि एल को तो डॉक्टर ओन्स ले जाते हैं, लेकिन इन लोगों की सेफ्टी के लिए यहाँ पर गार्ड्स को रखा जाता है कि कभी भी किसी भी टाइम इनके ऊपर अगर कोई हमला हो गया तो गार्ड्स इनकी हेल्प करेंगे। हम मैक्स को देखते हैं जो कि उस रूम से बाहर आती है। वो बुरी तरीके से डरी हुई थी और असल के अंदर एक विजन के अंदर भी जाने लगती है क्योंकि उसके बिल्कुल सामने एक दीवार के ऊपर घड़ी लटक रही थी। वही घड़ी जो कि ग्रेसी को दिखी थी, वही घड़ी जो कि उस लड़के को दिखी थी, और वही घड़ी अब मैक्स को भी दिखाई दे रही थी। इसका मतलब है कि वेक्ना का अगला शिकार मैक्स है। और इसी के साथ गाइस ये शानदार एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। स्ट्रेंजर थिंग के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे एल को डॉक्टर ओन्स अपने साथ में ले गए थे। इसी के साथ में मैक्स को भी वेक्ना के विजन्स आने लगे थे, यानी कि मैक्स जो कि है वो वेक्ना का अगला टारगेट है। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर फोर्थ की शुरुआत होती है, जहां पर हम जॉन, माइक और विल को देखते हैं। यहाँ पर डॉक्टर ओन्स के लोग इन तीनों से बात करने आए थे और बताने आए थे कि एल अब यहाँ पर वापस लौट के नहीं आएगी।
माइक को इस बात पे वंडर होता है कि काश उसे वो अपने साथ ले जाती, अगर उन दोनों के बीच झगड़ा ना हुआ होता। एल ने माइक के लिए एक लेटर भी लिखा था। ये लोग इन तीनों को कुछ नहीं बताते कि एल को आखिर ये लोग अपने साथ क्यों लेके गए हैं। हो सकता है कि वो अनसेफ भी हो। माइक जब एल का दिया हुआ लेटर खोलता है तो उसमें लिखा था कि एल अब वापस से सुपर हीरो बनने के लिए जा रही है। आखिर इसका क्या मतलब था कि एल को अपनी पावर्स वापस चाहिए और इसी कारण वो किसी के पास गई है। स्कूल के अंदर हम मैक्स को देखते हैं जो कि अभी भी उसी वॉल क्लॉक को देख रही थी और विजन से बाहर नहीं निकली थी। तभी उसके दोस्त वापस आते हैं जो कि उसे विजन से बाहर निकालते हैं और मैक्स अब यहाँ पे सब कुछ बताती है। इस टाइम तक यहाँ पे नैन्सी और रॉबिन भी पहुँच चुके थे। मैक्स बताती है कि जो काउंसलर की रिपोर्ट के अंदर लिखा था उसके अंदर ग्रेसी और फ्रेड दोनों के वही सिम्टम्स है जो सिम्टम अभी मैक्स के साथ में हो रहे हैं, यानी कि उसे भी हेडेक हो रहा है, उसके नोज में से ब्लड निकल रहा है, उसे अलग अलग विजन्स आने लगे हैं। ये सारी चीजें जिसके साथ में भी अगले सात दिन से हो रही हो उसके अगले चौबीस घंटे बाद में उसकी मौत हो जाती है, क्योंकि ये सेम पैटर्न ग्रेसी और फ्रेड के साथ हुआ था। यानी कि मैक्स के पास अब सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी फोर आवर्स है, क्योंकि ये सारे के सारे सिम्टम्स मैक्स के साथ में भी कुछ दिनों से चल रहे हैं और पिछले ट्वेंटी फोर आवर्स से उसे ये विजन हद से ज्यादा दिखाई दे रहे हैं। सब लोग मैक्स को समझाते हैं कि ऐसा उसके साथ कुछ भी नहीं होगा, उसे कोई भी नहीं मार सकता, सारे लोग उसके आसपास ही रहेंगे। यहाँ हम ग्रेसी के बॉयफ्रेंड जेसन को देखते हैं। जैसा कि एडी के दोस्तों ने जेसन को बताया था कि एडी को डस्टिन ढूंढ रहा है, इसी कारण जेसन यहाँ डस्टिन के घर पे पहुंच जाता है, लेकिन वहाँ पे उसका वेलकम करने के लिए एरिका खड़ी थी और एरिका के जवाबों से तो कोई नहीं बच सकता है। जेसन को डस्टिन के बारे में कुछ भी पता नहीं चलता और वो वहाँ से चला जाता है। यहाँ डस्टिन, ल्यूकस और स्टीव बैठ के यही सोच रहे थे कि आखिर ये वैकना इतने सालों बाद कैसे आया। अगर ये अपसाइड डाउन वर्ल्ड से कनेक्टेड है तो हो सकता है कि ये दुनिया मिलियंस ईयर से है, लेकिन आज जब इतने सालों बाद अगर किसी विक्टर नाम की फैमिली का मर्डर हुआ और वो भी पिछले सत्तर सालों पहले हुआ था, तो ये मर्डर वापस से अभी क्यों एक्टिवेट हुए हैं? वैकना आखिर वापस क्यों आया है? अगर वो चाहता तो इतने सालों पहले भी लोगों को मार सकता था, लेकिन अब वो लोगों को चुन चुन के क्यों मार रहा है? इसके पीछे काफी सारी मिस्ट्री है, लेकिन ये बताने वाला और कोई नहीं बल्कि सिर्फ और सिर्फ विक्टर है, जो कि उस इंसिडेंट से बचने वाला सिर्फ एक आदमी था। सेम टाइम पे मैक्स को भी देखते हैं हम, जो कि लेटर्स लिख रही थी उन लोगों के लिए जिनसे वो बहुत प्यार करती थी। मैक्स को लग रहा था कि वो जिंदा नहीं बचेगी, इसी के कारण वो जो आखिरी बात सबसे कहना चाहती है वो सब कुछ लेटर में लिख देती है। अब जैसा कि नैन्सी और रॉबिन को ये लग चुका था कि इनके जवाब विक्टर से ही मिल सकते हैं, इसी के कारण नैन्सी इस बार भी स्टीव को अपने साथ नहीं लेके जाती है। रॉबिन को लड़कियों वाले कपड़े पहनाती है और स्टीव यहाँ पे झगड़ ही रहा था, लेकिन फिर भी वो स्टीव को इग्नोर करती हुई रॉबिन के साथ में चली जाती है। यहाँ हम जॉयस को देखते हैं जो कि मरी के साथ में अलास्का पहुंच चुकी थी और यूरी से कांटेक्ट करती है कि वो पैसे लेके यहाँ पे पहुंच चुकी है, अब उसे जल्द से जल्द हॉपर चाहिए। यहाँ दूसरी तरफ हम हॉपर को देखते हैं जिससे कि रशियन पुलिस वाला कहता है कि आज तुम्हारे पास में आखिरी टाइम है, कैसे भी करके आज के दिन में तुम्हें भागना ही है। जॉयस यहाँ पे पहुंच चुकी है अलास्का के अंदर और जल्द ही वो यूरी से मिलेगी। हॉपर को थोड़ा बहुत यूरी से डाउट था कि कहीं वो धोखा तो नहीं देगा, लेकिन ये रशियन पुलिस वाला कहता है कि उसे यूरी के ऊपर बहुत बिलीव है क्योंकि वो काफी सारी स्मगलिंग करता है अमेरिका से रशियंस लोगों के लिए, तो उसे बस पैसों से मतलब है, बाकी उसे किसी चीज से मतलब नहीं है। हॉपर फुल कॉन्फिडेंस में आ चुका था कि अब तो उसे यहाँ से भागना ही है। यहाँ हम घर के अंदर बंद हो रखे जॉन, विल और माइक को देखते हैं, क्योंकि जो लोग इन्हें एल के बारे में बताने आए थे वो लोग अपने साथ में दो एजेंट्स को भी लेकर आए थे ताकि ये तीनों सेफ्टी से यहाँ पे रह सके, क्योंकि किसी भी टाइम यहाँ पे आर्मी आ सकती है एल को लेने के लिए। लेकिन इन तीनों को भी यहाँ से भागना ही था। जॉन को यहाँ पे एक आइडिया सूझता है, उसे एक पिज्जा वाले का नंबर दिखाई देता है। असल के अंदर ये आर्गिल का नंबर था। यहाँ माइक भी विल से कहता है कि इस बार जब उसका एल से झगड़ा हुआ था तो वो बिल्कुल भी बच्चों वाला झगड़ा नहीं था, ये अब टीनेजर से अडल्ट में बदल चुके हैं। अडल्ट वाला झगड़ा हुआ इन दोनों के बीच में और ये काफी सीरियस मैटर था। यहाँ विल को भी कुछ डाउट है कि क्या पता एल इस टाइम पे कहाँ होगी और वो अच्छे से भी होगी या नहीं होगी, इसी कारण हमें यहाँ से बाहर जाना ही चाहिए। जॉन ने इन दोनों को भी प्लान बता दिया था कि हम पिज्जा वाले के साथ में भाग जाएंगे और ऑफकोर्स वो इनका दोस्त था तो इन्हें लेकर ही जाएगा। मैक्स यहाँ पे सभी के लिए लेटर्स लिख चुकी थी और अब जब वो यहाँ पर बैठे हुए स्टीव, ल्यूकस और डस्टिन को लेटर्स देती है तो तीनों कंफ्यूज हो जाते हैं कि आखिर मैक्स कर क्या रही है। मैक्स मना कर देती है कि अभी ये लेटर्स कोई भी नहीं खोलेगा, मेरे जाने के बाद ही सब लेटर खोलेंगे। मैक्स की इच्छा थी कि आखिरी बार वो अपनी मॉम से मिल सके और साथ ही साथ बिली की ग्रेव पे भी जा सके। इसी कारण डस्टिन, ल्यूकस, स्टीव मैक्स के साथ ही जाते हैं। यहाँ नैन्सी और रॉबिन पहुंच जाते हैं मेंटल असाइलम के अंदर स्कॉलर्स बन के। इनके पास में फर्जी डॉक्यूमेंट्स थे कि ये कॉलेज टॉपर्स हैं और मेंटल्स के ऊपर आर्टिकल लिखने के लिए आए हैं, लेकिन इसकी परमिशन सिर्फ और सिर्फ डायरेक्टर से मिल सकती है और डायरेक्टर इतना इजीली परमिशन नहीं देगा। इसी कारण नैन्सी रॉबिन को पहले ही मना कर चुकी थी कि तुम्हें कुछ भी नहीं बोलना है, बात मैं संभाल लूंगी। लेकिन नैन्सी की बातों से साफ पता चल रहा था कि डायरेक्टर इनके आर्टिकल में बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं है और वो विक्टर से किसी भी सूरत में इन दोनों लड़कियों को नहीं मिलने देगा। तब वहाँ पे रॉबिन पहली बार बोलना शुरू करती है और वो रॉबिन जिस तरीके से बोलती है उसके बाद तो डायरेक्टर भी इन दोनों को उस पागल विक्टर से मिलने के लिए हाँ कर देता है। जॉयस और मरी पैसे लेके यूरी के पास में पहुंच जाते हैं। यूरी पहले इनसे बहुत मजाक करता है, लेकिन पैसे गिनने के बाद में उसे बस अपना काम करना था, इसीलिए इन दोनों को इनवाइट करता है, थोड़ी देर के लिए अंदर बिठाता है और कॉफी वगैरह पिलाता है। यहाँ हम हॉपर को देखते हैं जो कि खुद के पैर की चेन को थोड़ा थोड़ा ढीला पहले ही करवा चुका था। वो खुद के हैमर को तोड़ देता है और अंदर जाने का बहाना करता है। शेड में जाने के बाद एक पुलिस वाले को उस पर शक होता है, इसी कारण वो भी पीछे पीछे जाता है। लेकिन हॉपर एक पुलिस वाले को तो मार चुका था, लेकिन एक और पुलिस वाले को शक होता है, इसी कारण वो शेड में आता है। देखते ही देखते हॉपर के साथ उसकी बहुत जोरदार फाइट हो जाती है, वहाँ पे गोलियां तक चल जाती है। बाहर वाले सारे रशियन पुलिस वालों को पता चल जाता है कि अंदर कुछ ना कुछ तो चल रहा है। हॉपर इतने सारों से एक साथ नहीं लड़ सकता था। सेम टाइम पे रशियन पुलिस वाला भी सोचता है कि वो हॉपर की मदद करे, लेकिन अगर गलती से भी उसने हॉपर की मदद कर दी तो सबसे पहले तो रशियंस उसे ही मारेंगे। इसी कारण वो साइड में चुपचाप ही खड़ा रहता है। हॉपर शेड के ऊपर से बाहर निकल जाता है और शेड के अंदर एक डायनामाइट लगा देता है। जैसे पुलिस वाले उसके अंदर आते हैं तो हॉपर तो वहां से बाहर निकल जाता है, लेकिन ब्लास्ट होने के कारण काफी सारे रशियंस वहीं पे इंजर्ड हो जाते हैं। आइस बाइक लेकर हॉपर वहाँ से भाग जाता है, जैसा कि रशियन पुलिस वाले ने बताया था कि आगे जाके उसे एक चर्च मिलेगा और वहीं पे नीचे उसे एक चाबी भी मिल जाएगी। यहाँ स्टीव, डस्टिन, ल्यूकस मैक्स को लेके उसके घर पे पहुँचते हैं, जहाँ पर मैक्स अपनी ग्रैंडमा के लिए एक लेटर रखती है और उसके बाद में अपनी मॉम को बाहर देखती है, अपनी मॉम को भी एक लेटर देती है। तो मैक्स की मॉम पूछती है कि आखिर तुम ये क्या कर रही हो? तो मैक्स कहती है कि वैसे भी आपको पता है कि अभी हॉकिंस स्कूल के अंदर बच्चों को क्या क्या हो रहा है, मुझे भी मेरे लिए डर लग रहा है, अगर मुझे कुछ हो जाए इसीलिए बस मैंने एक लेटर लिखा है। तो मैक्स की मॉम कहती है तुम ये क्या बातें कर रही हो, तुम्हें कुछ भी नहीं होगा। लेकिन जब मैक्स की मॉम मैक्स को गले लगाती है तो कुछ ही टाइम के अंदर वो जगह पूरी तरीके से बदल जाती है। वो औरत असल के अंदर वैकना थी जिसने कि मैक्स को एक विजन के अंदर रख रखा था। वैकना यहाँ पे मैक्स को कहता है कि तुम्हारा टाइम अब खत्म हुआ है, तुम्हें जिससे जो बात करनी थी अब सब कुछ खत्म होने वाली है। काफी देर हो जाती है, मैक्स कोई भी मूवमेंट नहीं करती है। तभी ये तीनों लड़के आते हैं और मैक्स को वापस से जगाते हैं। इस टाइम तक में भी मैक्स के पास अभी भी कुछ टाइम बाकी था। यहाँ नैन्सी और रॉबिन डायरेक्टर के साथ पूरे पार्क के अंदर घूमते हैं और काफी सारे पागलों को देखते हैं कि आखिर उन्हें कैसे थेरेपीज दी जाती है। यहाँ पर म्यूजिक सबसे बड़ी थेरेपी है क्योंकि एक वही चीज है जिससे कि ये मेंटल कनेक्ट कर पाते हैं। जो सबसे डेंजर पेशेंट्स होते हैं उनको काफी अच्छी सिक्योरिटी में रखा जाता है। विक्टर भी उन्हीं लोगों में से एक था। डायरेक्टर को कुछ काम था, इसी कारण वो रॉबिन और नैन्सी को अंदर अकेले ही जाने देते हैं। अंदर जाने के बाद इन दोनों को विक्टर मिलता है, लेकिन विक्टर इनसे कोई बात नहीं करता बल्कि पलट के बैठा ही रहता है। तब यहाँ पे नैन्सी बोलना शुरू करती है कि आप जिस इंसिडेंट से बाहर निकल कर आए थे, जो कर्स आपकी फैमिली को लगा था वो कर्स वापस आ चुका है, अब तक दो मौतें हो चुकी है। सीन शिफ्ट होता है आगिल के ऊपर जो कि गाड़ी लेके पहुंचने वाला था। जब घर की डोरबेल बजती है तो स्टीव, विल और माइक अपना बैग लेके तैयार हो जाते हैं। इनको लगता है कि हमें बस यहाँ से बाहर ही निकलना है। दरवाजा खोलने के लिए जब दो एजेंट्स में से एक एजेंट बाहर जाता है तो असल के अंदर बाहर आगिल नहीं बल्कि पूरी की पूरी आर्मी खड़ी थी, जो कि एक एजेंट को तो इंजर्ड कर चुकी थी और वहीं पे दूसरा एजेंट बच्चों की सेफ्टी के लिए उन्हें साइड में से निकालता है कि जल्दी मैं तुम्हें कवर कर रहा हूँ, यहाँ से बाहर निकलो। लेकिन आर्मी वालों की एक गोली इस एजेंट को भी लग चुकी थी। आगिल को तो कुछ पता ही नहीं चल रहा था कि आखिर हो क्या रहा है। सब जल्दी जल्दी के अंदर उसकी वैन में बैठते हैं, ये एजेंट भी बैठता है, लेकिन उस टाइम पे उसे गोली लग चुकी थी। यहाँ यूरी जब अपने सारे पैसे गिन चुका था, इतनी देर के अंदर जॉयस और मरी की भी चाय खत्म हो चुकी थी। असल के अंदर यूरी ने इन दोनों को भी बहुत बड़ा धोखा दिया था। पैसे लेने के बाद इन दोनों को बेहोश कर दिया गया था। यहाँ दूसरी तरफ हॉपर बच के निकल गया था। उसे चाबी भी मिल गई थी एक चर्च के अंदर जाने की। चर्च के अंदर जाने के बाद भी उसे थोड़ा बहुत डाउट था, लेकिन वहाँ काफी सारे बॉक्सेस रखे थे। बॉक्सेस को ओपन करने के बाद हॉपर को पीनट बटर मिलता है जो कि उसने इतने सालों बाद खाया। साथ ही साथ उसे कुछ ब्लैंकेट भी मिल जाते हैं। हॉपर वहाँ कुछ मिनट के लिए बैठा ही था और तभी वहाँ पे देखते ही देखते ही रशियंस के काफी सारे लोग आ चुके थे। असल के अंदर यूरी ने रशियन पुलिस के साथ में एक बहुत बड़ी डील करी थी। सबसे पहले तो वो इस अमेरिका के कैदी यानी कि हॉपर को पकड़वाएगा, साथ ही साथ रशियन पुलिस वालों का एक बंदा जो कि धोखेबाज है उसे भी पकड़वाएगा और इसके अलावा दो और अमेरिकी देगा। यूरी ने एक साथ काफी लोगों को धोखा दिया और उसे इन सबकी बहुत बड़ी कीमत मिलने वाली थी। यहाँ जॉयस और मरी भी बेहोश हो चुके थे। मैक्स को आखिरी बार बस बिली के पास जाना था और लेटर रखना था। ल्यूकस चाहता था कि वो मैक्स के साथ ही रहे, लेकिन मैक्स उसे अपने साथ ले जाने से मना करती है और कहती है कि मैं खुद का ध्यान रख सकती हूँ। यहाँ नैन्सी और रॉबिन भी विक्टर से बात करने की कोशिश करते हैं और कहते हैं कि हमने वो आर्टिकल पढ़ा था जिसके अंदर आपकी पूरी फैमिली की मौत हुई थी, लेकिन हम आपकी तरफ की बात जानना चाहते हैं कि वो घर अगर हॉन्टेड है तो आखिर आप कैसे बच गए। तब विक्टर अपना असली चेहरा दिखाता है। जब वो पलटता है तो उसका चेहरा बहुत ही भयानक था। विक्टर अपनी स्टोरी बताना शुरू करता है कि उसकी फैमिली बहुत खुशहाल थी। वो एक आर्मी का सोल्जर था जो कि अपनी ड्यूटी पूरी करके अपने बच्चों के साथ एक बहुत बड़े घर में शिफ्ट हुआ था। उसके दो बच्चे थे। सब खुशी खुशी उस घर को एंजॉय करने लगे थे। एक महीना बहुत अच्छे से निकला, लेकिन धीरे धीरे करके सबको अलग अलग विजन्स आने लगे। हमारे घर के आसपास मरे हुए जानवर मिलने लगे। बच्चे हमेशा डरे हुए रहते थे। बच्चों के बाद में धीरे धीरे करके मेरी बीवी भी डरने लगी थी। उसे स्पाइडर्स दिखने लगे, अलग अलग सपने आने लगे और अब तो उन चीजों से मैं भी नहीं बच पाया था। मुझे भी काफी ज्यादा डर लगने लगा। मुझे लगा कि ये कोई आसपास का जानवर होगा, इसी कारण मैं घर के बाहर भी बैठा, लेकिन मुझे नहीं पता था कि हमारे घर पे कोई कर्स है। वो सपने अब मुझे भी आने लगे थे। एक रात जब मेरी पूरी फैमिली डिनर कर रही थी और मेरा सबसे फेवरेट गाना बज रहा था, तभी वहाँ मेरी पूरी फैमिली मारी गई। मेरी पत्नी एकदम से हवा में चली गई, उसके शरीर की हर एक हड्डी टूट गई, आंखें चेहरे से बाहर आ गई। मेरे बच्चों को मैं वहाँ से लेके भागने वाला था, लेकिन तभी मेरे बच्चे भी वहीं गिर गए और उनकी भी शरीर की हर एक हड्डी टूट गई। मेरी बेटी तो वहीं मर गई, लेकिन मेरा बेटा कोमा में चला गया। सेम टाइम पे मुझे भी एक विजन आया, जो सपना मुझे सबसे ज्यादा डराता है, एक वॉर के अंदर जब मैं अपने एक साथी को नहीं बचा पाया, लेकिन उसी टाइम एक एंजल आया और मैं बस उसकी रोशनी की तरफ बढ़ता ही गया। मैं जब वापस होश में आया तो बहुत देर हो चुकी थी। मेरी पत्नी और मेरी बेटी मर चुकी थी, लेकिन मेरा बेटा कोमा में चला गया और सात दिन बाद वो भी मर गया। उनकी मौत का जिम्मेदार मुझे बताया गया और मैं क्रील फैमिली का सीरियल किलर बन गया। उस रात के बाद मुझे अरेस्ट कर लिया गया और हर रात मुझे वो सपना आने लगा। इसी के साथ में वो मॉन्स्टर भी मुझे डराता रहा। मैंने मरने की भी कोशिश करी, इसी कारण मैंने अपनी आंखें फोड़ ली। ये सारी बात सुनने के बाद नैन्सी और रॉबिन पूछते हैं कि आखिर आपको किसने बचाया, वो कौन सा एंजल था, आखिर आप कौन सी रोशनी के पीछे जाते गए। लेकिन तभी वहाँ पे डायरेक्टर पहुंच जाता है, जिन्हें पता चल चुका था कि ये दोनों स्कॉलर है ही नहीं। मैक्स यहाँ पे बिली की ग्रेव के सामने बैठी थी और उसे लेटर पढ़ के सुनाती है कि वो आखिर उसके बारे में क्या सोचती है, वो उसे माफी मांगना चाहती है, वो उसे बहुत प्यार करती है। सारी चीजें उसके जाने के बाद में बदल गई हैं। मैक्स के पास बिली के लिए काफी सारी चीजें थी। वो बिली के फादर के बारे में भी बताती है जो कि उन्हें छोड़ के चले गए हैं। कुछ ही देर के अंदर वहाँ का पूरा एनवायरनमेंट ब्लैक हो जाता है, हर जगह ब्लैक क्लाउड्स थे। अब मैक्स अपसाइड डाउन वर्ल्ड के अंदर पहुंच चुकी थी जिसे वैकना ने बनाया है और वैकना अब मैक्स को बिली बन के डराता है। बिली यहाँ पे मैक्स के सामने आके कहता है कि तुम्हें तो बहुत खुशी होगी, मैं तो मर गया हूँ और तुमने मेरी मदद तक नहीं की, मैं वहाँ मर रहा था लेकिन एक बार तुम नहीं आई। मैक्स बार बार कहती है कि ऐसा कुछ नहीं हुआ है, मैं तुम्हें बहुत प्यार करती हूँ और मैं तुम्हें बचाना चाहती थी, ये सब तुम गलत सोच रहे हो। तभी बिली यहाँ वेक्ना में बदल जाता है। यहाँ स्टीव, डस्टिन और ल्यूकस को लगता है कि काफी देर हो चुकी है, मैक्स को अभी तक वापस आ जाना चाहिए। ये लोग जब जाके देखते हैं तो इन्हें पता चलता है कि मैक्स की आंखें पूरी तरीके से व्हाइट हो चुकी है, ऊपर चली गई है और वो दूसरे विजन के अंदर है। इसी के कारण डस्टिन यहाँ पे नैन्सी और रॉबिन को कॉल करके बात करने की कोशिश करता है कि अगर इन्हें विक्टर से कोई बात पता चली हो तो वो मैक्स की जान बचा सकते हैं। यहाँ मैक्स और रॉबिन उस मेंटल असाइलम से भागने की कोशिश करते हैं क्योंकि वो डायरेक्टर जल्द ही पुलिस वालों को इन दोनों लड़कियों को देने वाला था। यहाँ मैक्स वेक्ना से बच के छुपने लगती है। सेम टाइम पे रॉबिन और नैन्सी भी भाग जाते हैं और इन्हें डस्टिन का कॉल आता है और इन दोनों ने एक बात नोटिस करी कि जिस टाइम पे विक्टर वेक्ना के विजन के अंदर था तब रेडियो पे उसका फेवरेट सॉन्ग चल रहा था। शायद यही एक कड़ी हो सकती है कि वो सॉन्ग सुनने के कारण विक्टर खुद की जान बचा पाया और उस सॉन्ग के जरिए वो वहाँ से बाहर भी निकल गया। यहाँ मैक्स भागती भागती विक्टर के घर तक पहुँच जाती है जो कि उसे नहीं देखना चाहिए था। गाइस अब यहाँ पर एक थ्योरी और है, अगर विक्टर चाहता तो वो मैक्स को बहुत जल्दी मार देता और वो मैक्स को उसके घर तक भी नहीं पहुँचने देता, लेकिन मैक्स वहाँ तक पहुंची और उसने सब कुछ देखा कि विक्टर कहाँ रहता है। वो मैक्स को पकड़ लेता है और बस धीरे धीरे करके उसे मारने ही वाला था, लेकिन तभी दूसरी तरफ ल्यूकस मैक्स से बात करता जा रहा था कि कैसे उसके अच्छे मोमेंट्स थे लाइफ के अंदर, सब कुछ उसके साथ में बुरा नहीं हुआ है, काफी सारी चीजें उसके साथ में अच्छी भी हुई है। और अब जब डस्टिन को सॉन्ग्स का लॉजिक पता चल चुका था तो वो सीधा भागता है, मैक्स का फेवरेट सॉन्ग की कैसेट लाता है और मैक्स के कान पे हेडफोन लगा देता है ताकि मैक्स उन विजन से बचने की कोशिश कर सके और वो वापस से रियल वर्ल्ड में आ सके। मैक्स हवा के अंदर चली जाती है। वेक्ना ऑलमोस्ट मैक्स को मारने ही वाला था कि तभी अच्छे विजन याद कर करके मैक्स थोड़ी स्ट्रांग होती है, वेक्ना के चंगुल से बाहर निकलती है क्योंकि उसके सामने एक बड़ा सा लूप खुला हुआ था। अपसाइड डाउन वर्ल्ड के अंदर एक और दरवाजा खुल गया था जो कि उसे इस दुनिया के अंदर ला सकता है। मैक्स पूरी कोशिश करती है और वेक्ना सेम टाइम पे उसे मारने की कोशिश करता है, बड़े बड़े पत्थर उस पर गिराता है और उसे रोकने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन वो इतनी भी कोशिश नहीं करता कि मैक्स मर जाए। ऐसा लग रहा था कि वो मैक्स को जाने दे रहा है। मैक्स यहाँ पे बहुत बुरी कंडीशन के अंदर भागती हुई आती है और उस लूप से बाहर निकल जाती है और सीधा प्रेजेंट के टाइम के अंदर नीचे गिर जाती है। और इसी के साथ गाइस ये शानदार एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो आखिर वेक्ना कौन है और वो इन लोगों से क्या चाहता है, ये सारी चीजें तो गाइस हमें आने वाले एपिसोड्स में ही पता चलेंगी। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगले एपिसोड में, तब तक के लिए टाटा।
Stranger Things के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे मैक्स मौत को टक से छू के निकल गई थी और इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर फिफ्थ की शुरुआत होती है, जहां पर हम जॉन विल माइक को देखते हैं जो कि उस एजेंट को संभाल रहे थे। आर्गिल का काम यहाँ पे बस गाड़ी चलाने का था। वो बुरी तरीके से डरा हुआ था कि उसकी गाड़ी के अंदर एक ऑलमोस्ट मरने वाला इंसान पड़ा है और ये लोग कहाँ जा रहे हैं, इनके पीछे काफी सारी गाड़ियां आ रही है, हो क्या रहा है। ये एजेंट मरने से पहले कहता है कि तुम्हें उस लड़की के पास जाना पड़ेगा, यानी कि ये एजेंट एल के बारे में बताता है और कहता है कि इस नंबर पे कॉल करो। सारे बच्चे कुछ ना कुछ पेपर वगैरह ढूंढने लग जाते हैं कि एजेंट जिस नंबर के बारे में बता रहा है वो ये लड़की लिख पाए। एजेंट यहाँ पे नीना के बारे में भी बोलता है, लेकिन ये बच्चे नीना प्रोजेक्ट के बारे में भी कुछ नहीं समझ पाते और नंबर बताने से पहले ही वो अपना पेन दे के एजेंट यहाँ पे मर जाता है। और पीछे इतनी सारी पुलिस आ रही थी कि जॉन यहाँ पे आकिल को कहता है कि यहाँ से गाड़ी मोड़ो, बस कुछ भी करके ऑन ट्रैक चलो। यहाँ जितनी भी आर्मी आई थी वो जॉयस के घर के अंदर घुस चुकी थी। सब मिलके एल को ढूंढते हैं, लेकिन यहाँ पे ना एल मिलता है, ना उसका कोई भाई बहन मिलता है, ना ही जॉयस मिलती है। पूरा घर खाली था। आर्मी वाले पूरे घर को तलाशते हैं, लेकिन उन्हें वहाँ पर एक लेटर मिल जाता है जो कि माइक ने मोड़ के वहीं फेंक दिया था। उसमें एल ने लिखा था कि मैं वापस से हीरो बनने जा रही हूँ। एक एजेंट जो कि मरा नहीं था वहाँ पे वो इंजर्ड पड़ा था। जनरल आके उसी एजेंट से पूछता है कि बताओ आखिर बच्चे कहाँ गए हैं और एल इस टाइम पे कहाँ है, लेकिन एजेंट कुछ नहीं बताता। सीन शिफ्ट होता है एल पे, जिसे डॉक्टर ओन्स अपने साथ में नेवेटा ले आए थे। ये लोग काफी दूर ट्रेवल कर चुके थे और शहर से बहुत दूर थे, जहाँ पर एक दरवाजा था। आगे जाने के बाद इन्हें पता चलता है कि ये एक लैब है। हर कोई बस एल को ही देख रहा था। एल पूछती है कि हम कौन सी जगह पर है और ये सब लोग मुझे क्यों घूर रहे हैं। डॉक्टर ओन्स कहते हैं कि यहाँ पर जितने भी लोग आए हैं इन सब ने अपनी फैमिली छोड़ दी है, ये सब बस काम करना चाहते हैं और ये तुम्हारे लिए ही यहाँ पर आए हैं, तुम इन सब की हीरो हो। आगे जाने के बाद डॉक्टर ओन्स एल को बताते हैं कि हमने तुम्हारी पावर्स के लिए एक प्रोजेक्ट बनाया है जिसका नाम नीना प्रोजेक्ट है। असल के अंदर ये एक बहुत बड़ा ड्रम था, वही ड्रम जिसके अंदर हमेशा से ही एल को डुबाया जाता था, ऐसे पानी के अंदर जिसमें एल जाने के बाद वॉइड में जा सकती है। और तब यहाँ पर कई सबसे बड़ा सस्पेंस खुलता है, क्योंकि यहाँ पर एंट्री होती है डॉक्टर ब्रैनर की। डॉक्टर ब्रैनर एक डेमोगॉर्गन के अटैक होने के बावजूद भी अभी तक नहीं मरे थे और अभी तक जिंदा थे और एल के ऊपर उनकी हर टाइम नजर थी। डॉक्टर ओन्स भी डॉक्टर ब्रैनर के साथ ही काम कर रहे थे पिछले सीजन्स में भी। एल डॉक्टर ब्रैनर को देखते ही भड़क जाती है, बहुत गुस्सा करती है और डॉक्टर ब्रैनर की कोई बात सुने बिना ही वहां से भागने की कोशिश करती है। गार्ड्स आते हैं, एल को पकड़ते हैं। एल सोचती है कि अपनी पावर से वो उनको मार देगी, लेकिन एल के पास उसकी पावर्स नहीं लौटी थी। एल को इंजेक्ट कर दिया जाता है, वहीं पे बेहोश कर दिया जाता है और डॉक्टर ब्रेनर एल को कहते हैं कि बेटा भागने की जरूरत नहीं है, तुम अपने घर वापस आ चुकी हो। यहाँ से डॉक्टर ब्रेनर एल को अपने साथ ही ले जाते हैं, यानी कि अब डॉक्टर ब्रेनर एल के साथ आखिर क्या करना चाहते हैं। जिसके बाद हम वापस से रशिया का पुलिस स्टेशन देखते हैं। हॉपर पकड़ा गया था और सारे लोग उस पर हंस रहे थे कि वो भाग के गया, ये तो बहुत उसने बड़ा काम किया, लेकिन वो बच के जा नहीं पाया क्योंकि उसकी कंप्लेन कर दी गई थी।
और इसी के साथ में दो अमेरिकन और पकड़े गए हैं और एक रशिया का पुलिस वाला भी पकड़ा गया है। अब अमेरिकन इन रशियंस के लिए कोई काम का नहीं था, इसीलिए उसे ऐसी जगह पे भेज दिया गया था जहाँ पे जल्द ही उसकी मौत आने वाली है। उस जेल में आने के बाद हॉपर सबसे पहले उसे रशियन पुलिस वाले से मिलता है जो कि ऑलरेडी पिटा हुआ था और वो भी उस जगह पे था जहाँ पर गद्दारों को रखा गया था। हॉपर उसे बहुत बुरी तरीके से मारता है, लेकिन ये रशियन पुलिस वाला समझाता है कि ये उसकी गलती नहीं है, यूरी ने उसे धोखा दिया है, इतने पैसे लेने के बावजूद वो किसी का सगा नहीं हो पाया। रशियंस के पास जाके उसने अपना सारा मुंह खोल दिया। अब हॉपर यहाँ पे इस पुलिस वाले को मार के भी क्या करता, गलती तो आखिर हॉपर की थी, ऐसा हॉपर समझ रहा था कि उसे हिम्मत करनी ही नहीं चाहिए थी कभी यहाँ से भागने की। इसके चक्कर में जॉयस फंस गई। यहाँ सेम टाइम पे हम यूरी को देखते हैं जिसने जॉयस और मरी को बांध रखा था। अलास्का से वो उन दोनों को रशिया ले जाने वाला था और कहता है कि वहाँ तुम्हारे बहुत दाम मिलेंगे और ये दोनों भागने की कोशिश बिल्कुल भी ना करे क्योंकि प्लेन चलाना सिर्फ और सिर्फ यूरी को आता है। अगर यही मर गया तो इसका मतलब कि ये दोनों भी मरेंगे। दूसरी तरफ एडी अपने दोस्त के घर पे अकेला था, वो खाना वगैरह बना के खा रहा था। इसी के साथ में वो डस्टिन वाले ग्रुप को कॉल करता है कि अगर तुम मुझे बचाना चाहते हो तो मेरे लिए कुछ खाना वगैरह लेकर आओ, मैं यहाँ पे अकेला रह के पागल हो रहा हूँ। नैन्सी गुस्से में आ जाती है क्योंकि यहाँ पे पहले ही बहुत प्रॉब्लम चल रही है, ऊपर से एडी और फालतू की बातें कर रहा है। यहाँ ये लोग नैन्सी के घर पे थे जहाँ से डस्टिन अब नैन्सी के साथ ही चला जाता है। नैन्सी यहाँ मैक्स के पास आके बैठती है क्योंकि इस टाइम यहाँ कोई भी लड़की ग्रुप में नहीं थी और एक नैन्सी ही थी जो कि मैक्स की बातें समझ सकती थी। यहाँ मैक्स ड्रॉ करने लगती है जो जो भी उसने अपने विजन्स में देखा था। ये ड्राइंग देख के ऐसा लग रहा था कि मानो ये किसी जगह के पीसेस हैं और अगर इन्हें एक कर दिया जाए तो इनसे निकल के आने वाली चीज वेक्ना के बारे में बता सकती है। मैक्स उस जगह के बारे में सब कुछ बताती है कि कैसे वो जगह बिल्कुल रेड थी, वहाँ पर एक घर था जो कि पूरी तरीके से टूटा फूटा था, मानो कि वेक्ना वहीं पे रहता हो। यहाँ पे डस्टिन और नैन्सी काम पे लग जाते हैं और मैक्स ने जितनी भी चीजें ड्रॉ करी थी अगर उन चीजों को एक साथ में बनाया जाए कुछ पेपर्स को फोल्ड करके तो ये सब कुछ एक घर के जैसे दिखाई दे रहे थे और ये घर बिल्कुल हूबहू उसी के जैसा था जो कि मैक्स ने अपने विजन में देखा था और नैन्सी ने भी इस जगह को पहले भी देखा था क्योंकि ये घर विक्टर क्रील का था और ये नैन्सी ने न्यूज़पेपर में देखा था। सीन यहाँ एल पे शिफ्ट होता है। जैसे ही एल होश में आती है तो आसपास की चीजों को ऑब्जर्व करती है कि वो वापस से लैब में पहुंच चुकी है जहाँ पे उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट किए जाने वाले हों। वो कैमरे को भी देखती है, दरवाजा खोल के बाहर निकलने की कोशिश करती है और भागने की कोशिश करती है एग्जिट से, लेकिन वो एक हॉल के अंदर पहुंचती है, रेनबो हॉल के अंदर, जहाँ पे काफी सारे बच्चे एक साथ के अंदर है और एक लड़का उसे बार बार के अंदर वेलकम करता है और कहता है कि तुम उठ गई, आज हमें बहुत काम करना है। एल वहाँ से बाहर निकलती है, दूसरे कमरे में जाती है, तभी उसे वही कमरा मिलता है। फिर बाहर निकलती है, लॉबी में जाती है, एग्जिट में जाती है, तब भी उसे वही कमरा मिलता है। घूम फिर के एल एक ही जगह पे फंस चुकी थी और असल के अंदर ये सब कुछ डॉक्टर ब्रैनर और डॉक्टर ओन्स का किया धरा था। इन सब ने मिलके एल को वॉइड में भेजने की कोशिश करी ताकि वो अपने पुराने टाइम को याद कर सके, पुरानी चीजों को वापस से दोहरा सके और एल को उन चीजों से लड़ना पड़ेगा, फाइट करना पड़ेगा। एल उस विजन के अंदर थी नहीं बल्कि एल को भेजा गया था वही सारे विजन्स के वीडियोस दिखाकर। यहाँ सीन कैलिफोर्निया में शिफ्ट होता है।
जहाँ पे जॉन के साथ माइक और विल थे और साथ ही साथ आर्गिल भी था, जिन्होंने मिलके उस एजेंट को दफना दिया था, क्योंकि अगर वो खुला किसी को मिला तो भी ये बच्चे ही पकड़े जाएंगे। आर्गिल एक लाश को देख के बुरी तरीके से डर चुका था, इसी कारण उसने नशे भी बहुत लेवल तक के कर लिए थे। वो पागल पागल जैसी बातें करने लगा था। जॉन उसको समझाता है कि थोड़े शांत हो जाओ और अपने अच्छे टाइम को याद करो और वापस जाके और नशा करो। माइक और विल साइड के अंदर बैठ जाते हैं, जहाँ पर ये दोनों पहले की बात याद करने लगते हैं कि आखिर उस एजेंट ने मरने से पहले क्या कहा था कि एल खतरे में है और कोई नीना प्रोजेक्ट, इन सब का क्या लेना देना है एल से। आर्किल वहाँ पे एक बोर्ड के ऊपर कुछ लिखने वाला था, लेकिन वो पेन काम ही नहीं कर रहा था। असल के अंदर वो पेन एजेंट ने मरने से पहले इन्हें दिया था। तभी माइक को क्लिक होता है कि आखिर वो एजेंट मरते टाइम कोई बंद पेन हमें क्यों देगा और वो अपने पास में भी बंद पेन रख के क्यों घूमेगा। माइक उस पेन को खोलता है और तभी इन लोगों को एक चिट मिलती है जिसके अंदर एक नंबर लिखा था, वही नंबर जिसके बारे में एजेंट बात कर रहा था कि इस नंबर पे तुम्हें बात करनी है। यहाँ हमें रशिया का जेल दिखाया जाता है, जहाँ पर एक सीन के अंदर अब देखते हैं कि पुलिस वाले एक गार्ड को सफाई करने के लिए कहते हैं और वहाँ पर एक कटा हुआ हाथ भी पड़ा था। तो आखिर यहाँ पर ऐसा क्या है जो कि इंसान को खा रहा है? और इसी के साथ में एक पुलिस वाला आके उसी रशियन पुलिस वाले को कहते हैं कि तुमने बहुत बड़ी गद्दारी करी है, तुम तो गए समझो। ये रशियन पुलिस वाला कहता है कि मैंने कुछ भी नहीं किया है, तुम मेरे फोन कॉल्स वगैरह सब चेक कर सकते हो, मैं बिल्कुल नीट एंड क्लीन हूँ। लेकिन उसकी बातों पे कोई बिलीव नहीं करता। इसी कारण वो हॉपर के पास आके बैठ जाता है। वो हॉपर को कहता है कि हम जल्द ही मरने वाले हैं, इतना तो मुझे पक्का पता है, क्योंकि इस जगह पे रोज कोई ना कोई मरता ही है। हॉपर बार बार में पछताने लगता है कि आखिर उसने बहुत बड़ी गलती कर दी। जॉयस को यहाँ पर बुला के उसके पास जो आखिरी होप थी जॉयस, वो भी खतरे में पड़ चुकी है। हॉपर यहाँ पे अपनी स्टोरी से पुलिस वाले को बताने लगता है कि सालों पहले जब वो यंग हुआ करता था तो वो एक केमिकल फैक्ट्री के अंदर काम करता था। उसी केमिकल फैक्ट्री के अंदर ना तो वो कोई मास्क लगाता था ना ही कोई ग्लव्स पहना करता था। इसके कारण हॉपर को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती थी, इसी कारण वो मस्त काम किया करता था। लेकिन उसकी गलती की सजा आगे जाकर उसकी फैमिली को मिली। जब हॉपर की बेटी हुई तो कुछ सालों तक उसकी बेटी बहुत खुश थी, लेकिन कुछ ही टाइम बाद पता चला कि उसकी बेटी को कैंसर है और ऐसा कैंसर जो कि हॉपर की जीन्स में था, क्योंकि वो एक केमिकल फैक्ट्री में काम करता था। और उसकी बेटी के जाने के बाद हॉपर पूरी तरीके से नशे में चला गया। तब उसकी लाइफ में जॉयस और एल आए। हॉपर को लगा कि उन दोनों को हॉपर की जरूरत है, लेकिन असल के अंदर हॉपर को उन दोनों की जरूरत थी। हॉपर बहुत पछताता है खुद के इस डिसीजन को लेकर। हम यहाँ पर एडी के अंकल का घर देखते हैं, जिनके पास में डॉक्टर ओन्स के कुछ लोग आते हैं और कहते हैं कि तुम्हें ये घर खाली करना पड़ेगा। जब घर के अंदर जाके ये लोग देखते हैं तो घर के रूफ के ऊपर एक बहुत बड़ी दरार बनी हुई थी। अब गाइस ये दरार बनी हुई क्यों है और इसका क्या मतलब है, गाइस ये चीज आपको आगे आने वाली चीजों में अच्छे से क्लियर हो जाएगी। मैं आपको पहले ही बता देती हूँ कि एक तरीके से ये दरवाजा है। जब ग्रेस मरी थी तो उसके मरने से यहाँ पर एक अपसाइड डाउन वर्ल्ड का दरवाजा खुल गया था। सेम टाइम पे हम यहाँ पे ग्रेस का फ्यूनरल देखते हैं, जहाँ पे काफी सारे लोग एक साथ में ग्रेस को याद करने के लिए पहुंचे थे। और तभी यहाँ पे जेसन के ग्रुप का एक मेंबर आता है एक पिक्चर लेके। एडी के ग्रुप के अंदर और लड़के भी खड़े थे, डस्टिन के साथ में ल्यूकस भी था। और अब जेसन को पता चल जाता है कि ल्यूकस ने उसे साफ साफ धोखा दिया है। ये सारे के सारे एडी के साथ मिले हुए हैं और इन सब लोगों ने मिलके ही ग्रेसी को मारा है, क्योंकि वो हेल फायर का ग्रुप चलाते हैं। ये लोग मिलके किसी की बलि भी दे सकते हैं और जरूर इन्होंने ही ग्रेस को मारा होगा। तो अब तो एडी को ढूंढना ही है। इन्हें एक लड़के के बारे में पता चलता है जिससे कि एडी ड्रग्स लिया करता था। यहाँ नैन्सी के साथ में बाकी सारे लोग पहुंच जाते हैं विक्टर के घर पे, क्योंकि इनके बारे में मैक्स के थ्रू पता चला था। यहाँ इस दरवाजे को अच्छी तरीके से सील कर रखा था, लेकिन स्टीव और नैन्सी मिलकर उस दरवाजे को खोल देते हैं और कांच को तोड़ के ये लोग अंदर की तरफ चले जाते हैं। अंदर जाते ही इन्हें काफी अजीब फीलिंग आती है, क्योंकि घर के अंदर हर एक सामान पड़ा था, मानो कि लोग बस यहाँ से भाग गए हैं। सब दो दो के ग्रुप में इधर उधर बढ़ जाते हैं और चीजों को ढूंढने लगते हैं कि या तो इन्हें यहाँ पर वैकना मिलेगा या फिर वैकना से जुड़ी हुई कुछ ना कुछ चीजें तो जरूर मिलेगी। यहाँ पे लाइट्स भी बार बार में ब्लिंक कर रही थी, इसका मतलब था कि वैकना आसपास ही है। यहाँ पे जब यूरी प्लेन चला रहा था तब यहाँ पे जॉयस और मरी आपस में बात करते हैं कि कैसे भी करके इन्हें यहाँ से भागना ही है। जॉयस को पता चलता है कि यूरी सुन नहीं रहा है, उसके कान के अंदर हेडफोन्स लगे हैं, यानी कि अगर ये कोई शोर करेंगे या अपने हाथ खोलने की कोशिश करेंगे तो भी उसे कुछ नहीं पता चलेगा। जॉयस यहाँ पे मरी को कहती है कि तुम तो ब्लैक बेल्ट थे ना, तो मारो ना उसको। तो मरी कहता है कि यार मैं ब्लैक बेल्ट बच्चों के सेशन में था, मैंने बस बच्चों को हराया था, उसके बाद मैं कभी कुछ नहीं कर सका। इसका मतलब था कि मरी एक नंबर का फुद्दू निकला, वो वहां से भाग निकल सकता था जॉयस को बचा के, लेकिन वो कुछ भी नहीं कर पा रहा था। सेम टाइम पे हम एल को देखते हैं जो कि बार बार में बचने की कोशिश करती है और उसके बाद में कैमरे पे जाके चिल्लाती कि मुझे यहाँ से बाहर निकालो, मैं मर जाऊंगी नहीं तो। एल वहां से थोड़ा सा आगे बढ़ती है तो उसे आईने के अंदर वो खुद दिखाई देती है, बचपन वाली एल। देखते ही देखते एल की हार्ट बीट हद से ज्यादा बढ़ रही थी। डॉक्टर ओन्स डॉक्टर ब्रैनर को कहते हैं कि प्लीज इसे रुकवाइए नहीं तो वो मर जाएगी, लेकिन डॉक्टर ब्रैनर इस टाइम भी वो चीजें नहीं रोकते हैं और एल को वॉइड के अंदर कहते हैं कि तुम्हें लड़ना पड़ेगा, तुम्हें तैरना पड़ेगा, तुम्हें अपनी चीजों से बाहर निकलना पड़ेगा। तब जाके एल को कुछ कुछ चीजें समझ में आने लगती है और वो उस मूवमेंट के अंदर इन्वॉल्व होने की कोशिश करती है। जो लड़का उसे बार बार में बात कर रहा था वो उसे बात करती हुई आगे बढ़ती है और लाइन के अंदर खड़ी हो जाती है। तब उसे आगे का विजन आना शुरू करता है कि डॉक्टर ब्रैनर आ रहे हैं और सारे बच्चों से मिल रहे हैं। इन चीजों से एल की हार्ट बीट हद से ज्यादा तेज हो जाती है, मानो कि ये सारी चीजें उसी टाइम पे रोकनी पड़ेगी। और तब हम एल को देखते हैं उसी कंटेनर के अंदर, जिसके अंदर एल के आसपास काफी सारी स्क्रीन्स लगी हुई थी ताकि उसे वॉइड में भेजा जा सके। यहाँ हम जॉन, माइक और विल को देखते हैं जो कि पास ही में एक फोन बूथ पे जाते हैं और उस नंबर के ऊपर कॉल करते हैं। नंबर के ऊपर कॉल करने से पता चलता है कि कॉल उठाने वाला और कोई नहीं बल्कि एक कंप्यूटर है, यानी कि ये इस कंप्यूटर को ट्रेस कर सकते हैं कि ये फोन कॉल इन्हें कहाँ से मिला है। लेकिन उसे ट्रेस करने के लिए कोई अच्छे हैकर की जरूरत है और उस हैकर के पास में जाने के लिए इन्हें सॉल्ट लेक सिटी में जाना पड़ेगा। माइक का पूरा पूरा इशारा था सूजी की तरफ। जॉन और विल भी समझ गए थे कि माइक यहाँ सूजी की बात कर रहा है, क्योंकि सूजी ने पिछली बार भी इन लोगों की जान बचाई थी एक कोड को क्रैक करके, और अब भी इन्हें सूजी से मदद लेनी पड़ेगी। यहाँ हम जेसन के ग्रुप को देखते हैं जो कि उसी घर के अंदर पहुंच चुका था जहाँ पे एडी छुपा हुआ था। एडी को पता चल जाता है कि ये लोग उसे ढूंढ ही लेंगे। जेसन का ग्रुप जब घर के अंदर आता है तो इन्हें स्टोव के ऊपर खाने की चीजें मिल जाती है, जिससे साफ पता चलता है कि यहाँ कोई ना कोई छुपा हुआ है। एडी यहाँ पे कॉल करके डस्टिन को बताने की कोशिश करता है कि प्लीज मेरी जान बचाओ, मैं यहाँ पे मारा जाऊंगा। लेकिन तब तक ये सारे बच्चे विक्टर के घर के अंदर चीजों को ढूंढने में लग रहे थे। स्टीव को एक कमरे के अंदर जमीन के नीचे कुछ चीजें मिलती है, उसके अंदर कंटेनर रखे हुए थे और कंटेनर के अंदर स्पाइडर्स थी।
इसी के कारण स्टीव खुद बुरी तरीके से डर जाता है और बाहर आ जाता है। आखिर घर के अंदर कंटेनर्स के अंदर स्पाइडर कौन पकड़ के रख सकता है? गाइस इसकी भी एक थ्योरी है जो कि हमें धीरे धीरे करके आगे पता चलेगी। हम यहाँ नैन्सी को देखते हैं जो कि स्टीव से बात करती है कि वो बहुत थैंकफुल है कि आज भी स्टीव इन सब लोगों के साथ में है। स्टीव यहाँ पे क्लियर करने की कोशिश करता है कि रॉबिन और उसके बीच में कुछ भी नहीं है। तो नैन्सी कहती है कि ये बात पहले ही रॉबिन क्लियर कर चुकी है, तो वापस से वो क्यों क्लियर कर रहा है? यहाँ पर मैक्स के साथ में ल्यूकस था। ये दोनों भी आपस में बात करने लगते हैं क्योंकि मैक्स की जान ल्यूकस ने बचाई थी और अब इन दोनों के बीच में भी चीजें धीरे धीरे करके ठीक होने लगी थी। लेकिन तभी इन दोनों को पता चलता है कि काफी सारे लाइट्स एक साथ में ब्लिंक कर रहे हैं, लैंप ब्लिंक कर रहा है, रूफटॉप की लाइट्स ब्लिंक कर रही है, इनके टॉर्च ब्लिंक कर रहे हैं। सभी अपने अपने टॉर्च को फॉलो करते हुए आगे बढ़ते हैं। सीन यहाँ एल के पास में शिफ्ट होता है। एल एक ऐसे सीन के अंदर थी जहाँ पे डॉक्टर ब्रैनर सारे बच्चों के ऊपर टेस्ट कर रहे थे कि कौन एक रिंग लाइट को पूरी तरीके से जला सकता है। बच्चे कोशिश करते जा रहे थे, लेकिन जब एल का नंबर आता है तो सब उसके ऊपर हंसने लगते हैं। एल बहुत कोशिश करती है ताकि वो उस बल्ब को जला सके, लेकिन फिर भी वो ऐसा नहीं कर पाती है और बच्चे उस पर हंसते जाते हैं। एल की पावर्स इतनी ज्यादा थी कि शायद अगर वो कोशिश करे तो पूरा का पूरा रिंग लाइट ही जल जाए, लेकिन उस टाइम कुछ भी नहीं हो पाता। थोड़ी सी लाइट जलते से ही वो बंद हो जाती है और एल देखती है कि उसके पूरे हाथ खून से भरे हुए हैं। वो वहाँ से भागने की कोशिश करती है तो देखती है कि वो पूरे लॉबी के अंदर खून ही खून पड़ा है। कई सारे बच्चे, कई सारे डॉक्टर्स मरे हुए हैं। डॉक्टर ओन्स यहाँ पे डॉक्टर ब्रैनर को कहते हैं कि अब तो आप इस चीज को रोक ही दीजिए, क्योंकि एल को उस वक्त के अंदर भेजा जा रहा था जब एल ने काफी सारे बच्चों को एक साथ मारा था। तो आखिर इसके पीछे क्या रीजन है ये सबको जानना था। यहाँ पे जॉयस के सामने एक छोटा सा कंटेनर रखा हुआ था जिसके अंदर काफी सारा पीनट बटर रखा हुआ था। वो पीनट बटर के बॉक्स को नीचे गिराती है जिससे निकलने वाले कांच से वो खुद के हाथ काटना चाहती थी, लेकिन कुछ ही देर के अंदर ये बात यूरी को पता चल जाती है और वो प्लेन को ऑटो पायलट पे डाल के इनसे लड़ने के लिए आता है और इन्हें बांधने के लिए आता है। न जाने कैसे मरी के अंदर की आत्मा वापस से जग जाती है और पहली बार उसका फाइटर रूप दिखाया जाता है। मरी यहाँ पे यूरी के साथ में शानदार वाली फाइट करता है, उसे बुरी तरीके से मारता है, लेकिन मरी यहाँ पे यूरी को इतना ज्यादा जोर से मारता है कि यूरी वहाँ पे बेहोश हो जाता है। और जॉयस ने साफ कहा था कि प्लेन चलाना किसी को नहीं आता तो इसे बेहोश मत होने देना। वहाँ पर गोलियां भी चली थी, इसी कारण प्लेन धीरे धीरे करके क्रैश होने लगता है। मरी और जॉयस प्लेन को संभालने की कोशिश भी करते हैं, लेकिन आगे जाने के बाद वो एक फॉरेस्ट में बुरी तरीके से क्रैश करते हैं। फिर भी तीनों जिंदा बचे हुए थे। यहाँ सीन विक्टर के घर पे शिफ्ट होता है। सारे बच्चे एक साथ में थे और अपनी टॉर्च को देखते हैं, एक साथ जल रही है। टॉर्च को फॉलो करते हुए ये लोग ऊपर की तरफ पहुंचते हैं। सीढ़ियों से आगे जाने के बाद इन सब की टॉर्च एक साथ में इशारा कर रही थी रूफ के ऊपर। यहाँ जेसन भी जब एडी को ढूंढ रहा था तो सामने उसकी नजर जाती है और उसके बने हुए शेड से वो पहचान जाता है कि जरूर एडी यहीं पे छुपा है। लेकिन तभी वहाँ पे पैट्रिक को भी अलग अलग से ख्याल आने लगते हैं, क्योंकि पैट्रिक के साथ में भी सेम सिम्टम्स हो रहे थे, यानी कि वैकना का अगला टारगेट पैट्रिक भी था। एडी उस टाइम पे पानी के अंदर बोट लेके भाग चुका था। जेसन और पैट्रिक अपने अपने कोट उतार के पानी के अंदर जाने लगते हैं। इधर विक्टर के घर के अंदर जब एक साथ में सारी लाइट्स जल रही थी इसका मतलब था कि जरूर कुछ ना कुछ होने वाला है, लेकिन इसके बारे में इन्हें कुछ नहीं पता था। लाइट्स जब एक साथ में जलती है तो एक साथ में धीरे धीरे करके बंद भी होने वाली थी, क्योंकि वैकना अपसाइड डाउन वर्ल्ड के अंदर पैट्रिक को पकड़ चुका था। पैट्रिक पानी के अंदर पहले तो गायब होता है। एडी और जेसन दोनों उसे ढूंढने लगते हैं, लेकिन तभी पैट्रिक सीधा पानी से निकल के हवा में चला जाता है। उसके पैर, हाथ सब टूटने लग जाते हैं। शक्ल पूरी तरीके से टूट चुकी थी और आंखें भी निकल गई थी। विक्टर के घर के अंदर खड़े सारे बच्चों की लाइट्स बंद हो जाती है और सेम टाइम पे पैट्रिक भी मर जाता है। यहाँ हम एल को देखते हैं जिसके विजन को रोक दिया गया था, उसे वॉइड में से बाहर निकाला गया था, ऑक्सीजन दी जाती है। जब एल जाग जाती है तो उसे पता चलता है कि ये सब कुछ उसे वॉइड में भेजने की कोशिश कर रहे हैं। वो डॉक्टर ब्रैनर को बुरी तरीके से मारती है, उसे नीचे गिराती है और बाहर की तरफ भागती है। उसे दो तीन गार्ड्स आके पकड़ते हैं, लेकिन उसी टाइम पे एल की सारी पावर्स आ जाती है और वो अपनी पावर से बहुत बड़ा ब्लास्ट करती है और सारे के सारे गार्ड्स वहीं पे मर जाते हैं। डॉक्टर ब्रैनर उसके पीछे खड़े थे। एल को गुस्सा आ रहा था डॉक्टर ब्रैनर के ऊपर। एल यहाँ पे डॉक्टर ब्रैनर को भी मारना चाहती है, लेकिन वो पावर्स वापस काम में नहीं आती है। तब डॉक्टर ब्रैनर कहते हैं कि अगर तुम्हें इन पावर्स को वापस लाना है तो तुम्हें मेरे साथ चलना ही पड़ेगा, तुम्हारे पापा तुम्हारी सारी प्रॉब्लम्स दूर कर देंगे। अब एल को समझ में आ चुका था कि आखिर उसे वॉइड में क्यों भेजा गया था, उसे चीजों को याद दिलाया जा रहा है और उसकी एबिलिटी को बढ़ाया जा रहा है। और एल एक बार फिर से डॉक्टर ब्रेनर यानी कि अपने पापा के ऊपर बिलीव करती हुई उनके साथ चली जाती है। और इसी के साथ गाइस ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। स्ट्रेंजर थिंग के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे एल के पास में अपनी कुछ पावर का पार्ट आ चुका था, लेकिन उसके बावजूद भी उसने डॉक्टर ब्रेनर की बात मानी और उनके साथ वापस चली गई। गाइस जैसे जैसे ये एपिसोड्स आगे बढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे और ज्यादा सस्पेंस बढ़ता जा रहा है। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर सिक्स की शुरुआत होती है, जहां पर हमने देखा था कि कैसे जेसन और पैट्रिक एडी को पकड़ने के लिए आए थे, लेकिन पैट्रिक की वहीं पे मौत हो जाती है। एडी तो वहां से भाग चुका था और जेसन पैट्रिक को उठा के बाहर ले आया था। यहाँ पर पुलिस वाले पहुंच चुके थे, जो कि अब जेसन से पूछताछ करते हैं और बार बार एक ही चीजों को रिपीट करते हैं। पुलिस वालों को लगता है कि जेसन पागल है और वो ऐसी चीजें बोल रहा है जिनके ऊपर बिलीव नहीं किया जा सकता है। हालांकि जेसन वही चीजें बता रहा था जो कि उसने देखी थी कि पैट्रिक हवा में गया, उसके हाथ पैर टूट गए और आंखें निकल गई। पुलिस वालों को लग रहा था कि ये मौत एडी ने करी है। तब वहाँ पे जेसन बोलता है कि एडी सिर्फ और सिर्फ एक मोहरा है, एडी ने एक डेविल से हाथ मिला लिया है और अब वो डेविल की बातें मानकर हर एक इंसान को मारती जा रहा है। इसी के साथ हम एजेंट को देखते हैं। हॉकिंस के पुलिस वालों ने अभी तक भी एजेंट को नहीं छोड़ा था और हद से ज्यादा उसे टॉर्चर किया जा रहा था ये बताने के लिए कि एल को इस टाइम पे कहाँ छुपाया गया है। लेकिन एजेंट ने भी बहुत पेशेंस रखा था और वो कुछ भी नहीं बताता। लेकिन बहुत ज्यादा जबरदस्ती और लॉकर रूम में डालने के बाद ये एजेंट भी बताने के लिए तैयार हो जाता है कि एल को कहाँ पे रखा गया है। इसी के साथ हम एल को देखते हैं जिसके पास में डॉक्टर ब्रेनर आते हैं और उससे बात करने की कोशिश करते हैं कि तुम चीजों को याद कर रही हो लेकिन तुम पूरी तरीके से याद नहीं कर पा रही हो। तुम्हारे पास तुम्हारी पावर्स इसीलिए गई है क्योंकि तुम्हारे पावर्स के अंदर एक बहुत बड़ा ग्लिच आया है। कुछ साल पहले तुम्हारे साथ एक बहुत बड़ा इंसिडेंट हुआ जिसमें तुमने अपनी पावर्स का बहुत ज्यादा यूज किया। उस पावर के कारण उल्टा इफेक्ट तुम्हारी बॉडी के ऊपर पड़ा। तुम्हारी पावर्स कहीं गई नहीं है बल्कि कहीं पे अटकी हुई है। अगर तुम अपने आप पे वापस से ध्यान दोगी तो तुम वो पावर्स को वापस ला सकती हो। एल को वापस से उसी नीना प्रोजेक्ट यानी कि टैंक के अंदर डाला जाता है, लेकिन एल को बार बार ऐसा ही लगता है मानो कि वो कसूरवार है, उसने सबको बचपन के अंदर मार दिया था। हम एडी को देखते हैं जो कि एक कंस्ट्रक्शन साइट से एक वॉकी टॉकी को चुरा चुका था और दूसरी तरफ ये बाकी सारे बच्चे मिलके एडी को ढूंढ रहे हैं क्योंकि इन्हें पता चलता है कि एडी अब और ज्यादा फंस चुका है क्योंकि एक और मौत हुई है यानी कि पैट्रिक की, और उसका इल्जाम भी एडी के ऊपर ही लगा है, यानी कि वो धीरे धीरे करके और ज्यादा फंसता जा रहा है। यहाँ अब टीवी पर पैट्रिक के मौत के बारे में भी बताया जाता है कि कैसे हॉकिंस के स्कूल का एक और तीसरा बच्चा भी मारा गया है। इसके कारण घर पे बैठे पेरेंट्स धीरे धीरे और ज्यादा डरने लगे थे। यहाँ इन बच्चों के पास में एडी का कॉल आता है और एडी बताता है कि कैसे वो फॉरेस्ट के अंदर एक स्कल रॉक के नीचे बैठा है और छुपा हुआ है। बाकी सारे बच्चे पूछते कि क्या तुम ठीक तो हो ना, तुम पकड़े तो नहीं गए, हम सब लोग मिलके तुम्हारे पास बस पहुंच ही रहे हैं। जिसके बाद सीन कैलिफोर्निया में शिफ्ट होता है। हम यहाँ जॉन की टीम को देखते हैं। जॉन, आगिल, विल और माइक पहुंच जाते हैं सूजी को ढूंढते हुए उसके घर पे, लेकिन असल के अंदर का इसे घर से ज्यादा ऑर्फनेज सेंटर लग रहा था क्योंकि यहाँ पे काफी सारे बच्चे थे जो कि अपने अपने गेम्स खेल रहे थे। सूजी के बारे में पूछने पे कोई आंसर नहीं देता, लेकिन एक लड़की ऐसी थी जो कि उन सब में थोड़ी सीनियर थी और आगिल को वो लड़की बहुत पसंद आ जाती है। और इन बच्चों को ऊपर जाके सूजी भी उसके कमरे के बाहर मिलती है और सूजी को पता चलता है कि ये सारे दोस्त डस्टिन के हैं। इसी के साथ हम जॉयस, मरी और यूरी को भी देखते हैं, जिन तीनों का प्लेन क्रैश हो गया था। सब बच तो गए थे, लेकिन जॉयस और मरी ने मिलके यूरी को बांध दिया था और उसे पूछने लगते हैं कि बताओ आखिर पुलिस स्टेशन कहाँ पर है और हम हॉपर के पास में कैसे पहुँच सकते हैं। लेकिन यूरी अपना मुंह नहीं खोलता और कुछ भी नहीं बताता। तब मरी और जॉयस बताते हैं कि हम तुम्हारी कोई हेल्प नहीं करने वाले हैं, हम तुमसे कुछ पूछेंगे भी नहीं, हम तो आगे जाके कहीं ना कहीं किसी चीज को ढूंढ लेंगे, लेकिन तुम्हारा क्या होगा? इतनी तेज ठंड के अंदर पहली बात तो तुम जम के मर जाओगे, दूसरी चीज की ये जितना घना फॉरेस्ट है उसके अंदर से निकलने वाले बड़े बड़े भालू तुमको दो मिनट में खत्म कर देंगे, तो अगर तुमने नहीं बताया कि हॉपर इस टाइम कहाँ है तो फिर हम तुम्हें यहीं बंधा हुआ छोड़ देंगे। यूरी डर के मारे बोलने लगता है कि तुम जिस तरफ जा रहे हो वो गलत है, असल के अंदर जिस जगह जेल बना हुआ है रशियंस का वो जगह मैप में बनी हुई ही नहीं है, वो एक सीक्रेट प्लेस है जहाँ पर तुम्हें सिर्फ मैं ही ले जा सकता हूँ। लेकिन अब रशियंस तो यूरी को जानते थे, तभी वहाँ पे मरी अपना दिमाग चलाता और बोलता है कि यूरी को रशियंस ने नहीं देखा था, इसी कारण मरी अब यूरी बन के अंदर जाएगा। यहाँ सीन जेल में शिफ्ट होता है जहाँ पर लगभग पाँच से सात आदमियों को, जिनके अंदर हॉपर और डिमित्री भी इंक्लूड थे, उन सभी को एक डिनर के लिए लेकर जाया जाता है। यहाँ पर एक साथ में बहुत सारा खाना रखा हुआ था। सारे कैदी खुश होकर उस खाने के ऊपर टूट पड़ते हैं क्योंकि काफी टाइम बाद इन्होंने खाना खाया था और अपनी अपनी बातें करने लगते हैं कि कल हमें किसी मॉन्स्टर से लड़वाया जाएगा, उसके लिए हमें स्ट्रॉन्ग किया जा रहा है और इसीलिए हम अच्छा अच्छा खाना खा रहे हैं। हॉपर इन सारी बातों को बस सुनता रहता है और वहाँ पर खाना खाने के बजाय सिर्फ अल्कोहल पीता है और बताता है कि तुम जिस मॉन्स्टर के बारे में बात कर रहे हो उस मॉन्स्टर का नाम डेमोगॉर्गन है, उनमें से एक से मेरा पाला भी पड़ा है। वो डेमोगॉर्गन कोई जानवर नहीं है बल्कि दुनिया का सबसे खतरनाक क्रीचर है जो कि तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेगा। उस मॉन्स्टर को मारना नामुमकिन है और जितना खाना तुम्हें खिलाया जा रहा है ना वो तुम्हें स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए नहीं बल्कि मोटा ताजा बनाने के लिए खिलाया जा रहा है। कल तुम्हें ये रशियंस उस डेमोगॉर्गन के सामने छोड़ देंगे ताकि वो अपना शिकार कर सके और तुम सब लोगों को एक एक करके मार सके। और ये जो मील है ये तुम्हारी जिंदगी का आखिरी मील है, तो बस इसे एंजॉय करो। ये सारी चीजें सुन के बुरी तरीके से सब लोग डर जाते हैं। हॉपर कहता है कि अगर हम लोगों को जीतना है तो बस हमारे पास एक ही रूल है कि हम सब लोगों को एक साथ लड़ना पड़ेगा। सीन एल पे शिफ्ट होता है जो कि अपनी पावर्स यूज कर रही थी एक गेम को खेलने में, लेकिन तभी वहाँ पर एक गार्ड आता है जो कि हमेशा से ही एल से मिला करता था और उससे बातें किया करता था। इस गार्ड का नाम गाइस हेनरी है। हेनरी आके एल को बताता है कि हेनरी भी पहले एल के जैसा ही था, वो हमेशा डरा हुआ रहता था और सबसे अलग रहता था क्योंकि वो बाकियों के जैसा नहीं था। उसे भी खुद को समझने में बहुत टाइम लगा कि वो बाकियों से बहुत अलग है और उसके पास में पावर्स हैं। लेकिन इन चीजों से बाहर तभी निकला जा सकता है जब आप अपने पास्ट की कोई मेमोरी को याद करो। अगर आप अपने गुस्से को बाहर निकालोगे तो उन चीजों से आपकी पावर्स बढ़ जाएंगी और अगर आपको जीतना है तो आपको अपनी अच्छी मेमोरीज को याद करना पड़ेगा। ओवरऑल सब कुछ आपकी मेमोरी के अंदर ही बना हुआ है। तभी डॉक्टर ब्रैनर आके सारे बच्चों को अपने साथ ले जाते हैं। गाइज आप सब लोगों को इसमें बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है कि एल इस सेम टाइमलाइन में है, बल्कि गाइज एल इस टाइम पे 1983 के टाइमलाइन में है, यानी कि तकरीबन 5-6 साल पुरानी टाइमलाइन। वो बस ये सारे क्लिप्स देख रही है इसीलिए खुद को बड़ा देख रही है। असल के अंदर वो इस 1983 में एक बच्ची ही थी। यहाँ Steve, Dustin, Max, Lucas, Robin और नैन्सी सारे के सारे एक साथ में निकल के एडी को ढूंढने लगते हैं, लेकिन स्टीव को रास्ता पता था और डस्टिन का कंपास यहाँ पर फिर से काम नहीं कर रहा था। वो बार बार में किसी दूसरी डायरेक्शन की तरफ घूम रहा था। ल्यूकस भी मैक्स से अपने दिल की बात करता है और कहता है कि मैं पहले तुम्हारे साथ में नहीं था, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। जितने भी बच्चे अभी तक मरे हैं वो सारे अकेले थे और उनके लाइफ में कुछ बुरा हुआ था। मुझे भी तुम्हारे साथ खड़े रहना चाहिए था। अगर तुम मुझसे बात नहीं करती तो भी मुझे कोशिश करते रहने चाहिए थी, लेकिन अब मैं तुम्हें कभी छोड़ के नहीं जाऊंगा। इसी के साथ में यहाँ रॉबिन भी नैन्सी से बात करती है और उसे स्टीव के लिए कहती है कि तुम और स्टीव आखिर साथ में क्यों नहीं हो। जहाँ नैन्सी क्लियर करती है कि अब हमारे बीच में बहुत गैप हो चुका है और इस टाइम पे मैं जॉनथन को पसंद करती हूँ, तो स्टीव और नैन्सी के बीच में कुछ नहीं हो सकता है। एंड के अंदर स्टीव ने आके उस स्कल रॉक को ढूंढ लिया, लेकिन डस्टिन का कंपास बिल्कुल काम नहीं कर रहा था। इन लोगों को एडी मिलता है जो कि इन लोगों से मिलके बहुत खुश हो जाता है। यहाँ पर हॉकिंस के अंदर पुलिस वालों ने एक कॉन्फ्रेंस बुलाई थी जहाँ पर वो सारे पेरेंट्स को जवाब दे सके कि आखिर शहर के अंदर चल क्या रहा है। पुलिस वाला आके यहाँ पर यही कहता है कि एडी का एक हेलफायर नाम का ग्रुप हुआ करता था। एडी इस टाइम पे अपने दोस्तों के साथ में मिलके लोगों को मार रहा है, इसके साथ और कुछ भी नहीं हुआ है। लेकिन तभी वहाँ पे जेसन पहुंच जाता है जो कि लोगों का माइंड डाइवर्ट करने लगता है। हमेशा से ही जेसन खुद को स्मार्ट बताने की कोशिश करता था और इस टाइम भी वो यहाँ आके लीडर बनने की कोशिश करता है। सबके पास में पैम्पलेट्स बांट देता है जिसके अंदर एडी के साथ में माइक, डस्टिन और ल्यूकस की भी पिक्चर थी। एडी कहता है कि यहाँ पे जरूर कुछ ना कुछ तो गलत चल रहा है। यहाँ पर एक ऐसी प्रथा चल रही है जिसके अंदर की कुर्बानी दी जाती है और एडी अपने दोस्तों के साथ मिलकर अब तक 3 लोगों को मार चुका है। अगर अब भी कुछ नहीं किया गया तो धीरे धीरे करके हर एक फैमिली का बच्चा मारा जाएगा। ये बातें सुन के हर कोई सीरियस हो जाता है और जेसन की बात में आके उसकी मदद करने के लिए उस पूरे कॉन्फ्रेंस हॉल को छोड़कर चले जाते हैं। यहाँ पर बाकी के जितने पेरेंट्स बैठे थे वो सोच में पड़ जाते हैं कि आखिर उनके बच्चों ने ऐसा क्या किया, क्या उनके बच्चे मर्डरर हैं?
एरिका भी खड़ी होती है और बीच में चिल्ला के बोलती है कि वो सिर्फ एक गेम ग्रुप है, वहाँ पर जाकर सारे बच्चे गेम्स खेलते हैं, इवन मैं भी उसमें इंक्लूड हूँ, हमारे भाई बहनों ने कभी किसी को नहीं मारा है। इसी के साथ हम सूजी को देखते हैं। यहाँ पर विल और माइक सूजी को सच नहीं बताते और सिर्फ यही बताते हैं कि हमें डस्टिन के लिए बस एक लोकेशन को ढूंढना है, हमने किसी नंबर पे कॉल किया था और वहाँ से कंप्यूटर बात कर रहा था और हमें उसकी लोकेशन पता करनी है। तब सूजी बताती है कि मैं तुम लोगों की मदद करना चाहती हूँ लेकिन मैं ऐसा नहीं कर पाऊंगी। लास्ट टाइम मैंने जब डस्टिन के मार्क्स को चेंज किया था तो ये बात मेरे फादर को पता चल गई और डस्टिन एक नंबर का नास्तिक है और हम सब लोग बहुत ज्यादा आस्तिक और स्पिरिचुअल लोग हैं। मेरे फादर को ये बात नहीं पसंद है, इसी कारण वो मेरा कंप्यूटर उठा के ले गए और अगर मेरे पास कोई कंप्यूटर नहीं है तो मैं किसी भी तरीके से तुम लोगों की मदद नहीं कर पाऊंगी। लेकिन फिर भी एक आइडिया जरूर है, मेरे फादर जब उस पर काम करते हैं तब हम उसे यूज में ले सकते हैं, इसके लिए हम सब लोगों को मेहनत करनी पड़ेगी। यहाँ डस्टिन, ल्यूकस और माइक के सारे पेरेंट्स एक साथ में घर पहुंचते हैं, लेकिन बच्चे एक साथ में नहीं थे और इवन घर पे भी नहीं थे। दूसरी तरफ एडी तो डरा हुआ ही था और बाकी सब लोग बात कर रहे थे कि आखिर इन लोगों को आगे जाकर करना क्या है। लेकिन डस्टिन अपनी ही एक थ्योरी के अंदर फंसा हुआ था, वो बार बार कंपास की तरफ देख रहा था और आखिरकार उसने एक थ्योरी को वापस से क्रैक किया। वो बताता है कि पिछले कुछ सालों पहले भी कंपास ऐसे ही अपने डायरेक्शंस को चेंज करने लगा था और वो तब ऐसा हुआ था जब किसी एक साइड पे मैग्नेटिक फील्ड हद से ज्यादा बढ़ जाए। इस बार भी ऐसा ही हुआ है, लेकिन अगर ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड बढ़ जाती तो हर किसी को पता चल जाता। इसका मतलब है कि कहीं पे बहुत कम मैग्नेटिक फील्ड का फोर्स है और इसका मतलब है कि मैग्नेटिक फील्ड तभी आती है जब कि एक दरवाजा खुलता है। इसका मतलब है कि हमारे आसपास भी एक दरवाजा खुला हुआ है और जिस तरफ से ये इशारा आ रहा था वो इशारा लवर्स लेक से आ रहा था, जहाँ पर वेक्ना ने पैट्रिक को मारा था। इसका मतलब है कि एक और दरवाजा खुला है। दरवाजे सिर्फ दो ही लोग खोल सकते थे, या तो हॉकिंस की लैब वाले या रशियंस की लैब वाले। और अब अगर नया दरवाजा खुला है तो वो किसने खोला है और कैसे खोला है, ये काफी सारे जवाब थे जो इन लोगों को आगे जाके मिलने वाले हैं। हम फिर से एल के मेमोरीज के अंदर पहुंच जाते हैं, जहां पर इस टाइम डॉक्टर ब्रेनर बच्चों को एक गेम खेलना सिखाते हैं और कहते हैं कि तुम्हारे आमने सामने दो सर्कल रखे जाएंगे। सर्कल में खड़े होने के बाद तुम्हारी आंखों पे पट्टी बांधी जाएगी। जितने टाइम तक तुम रुक सकते हो सर्कल के अंदर उतने टाइम तक ही तुम्हें रुकना होगा। जो सर्कल से सबसे पहले बाहर निकलेगा वो रेनबो रूम में एक घंटा ज्यादा बिताएगा। गेम स्टार्ट होने के बाद में एक सर्कल में नंबर टू को खड़ा किया जाता है और बाकी बच्चों को बुलाया जाता है, लेकिन नंबर टू इन सारे बच्चों में सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग था। इसी कारण हर बच्चे की पावर कम होने के कारण वो सर्कल से बाहर गिरते जा रहे थे। अब बारी आती है एल की, यानी कि इलेवन की। नंबर टू और नंबर इलेवन दोनों एक साथ में अपनी पावर्स लगाते हैं, लेकिन हम सबको पता है कि टू से भी ज्यादा और कई लोगों से ज्यादा इलेवन पावरफुल है। इसी कारण वो टू को इस सर्कल से बाहर निकाल देती है। यहाँ पे मरी, यूरी और जॉयस तीनों यूरी के अड्डे पे पहुंचते हैं, जो कि एक चर्च था, और अंदर जाने के बाद इन्हें काफी सारी अच्छी अच्छी चीजें मिलती है, यानी कि खाने पीने की चीजें, मैप, और इसी के साथ में जॉयस का मेन काम था बंदूकें ढूंढने का, और यूरी के पास में ये भी काफी सारी थी। अब इन लोगों को बस अंदर जाने के लिए रास्ता ढूंढना था और किस टाइम पे निकलना है ये भी इन्हें तय करना था।
जेल के अंदर जब सभी लोग डिनर करके बाहर निकलते हैं तो यहाँ पे हॉपर और डिमित्री के बीच में फाइट होना शुरू हो जाती है। असल के अंदर ये इनकी एक प्लान का हिस्सा था, लेकिन फाइट इतनी ज्यादा तेज थी कि रशियंस को आके उन्हें छुड़ाना पड़ता है। ये दोनों एक दूसरे को भी मारते हैं और रशियन से भी पिटते हैं और उसके बाद में जेल में जाके गिरते हैं। तब डिमित्री आके पूछता है कि आखिर तुमने ऐसा क्यों किया, इसके पीछे का कारण क्या है। तब यहाँ पे हॉपर कहता है कि हम लोग मिलके चाहे कुछ भी हो जाए उस डेमोगॉर्गन को नहीं मार सकते हैं। अगर वो डेमोगॉर्गन किसी चीज से डरता है तो वो सिर्फ और सिर्फ आग है। हॉपर अपने पॉकेट के अंदर से एक अल्कोहल की बोतल निकालता है, अपने जैकेट का एक कपड़ा फाड़ता है और साथ ही साथ पुलिस वालों को इस झगड़े में घुसाने का मतलब ये था कि वो उनसे लाइटर चुराना चाहता था और हॉपर ने एक लाइटर भी चुरा लिया था। सूजी को कंप्यूटर यूज करना था, इसी के कारण वो एक छोटे बच्चे को कह के लाइट्स बंद करवा देती है और जैसे उसके फादर रूम से बाहर निकलते हैं तो विल, माइक, जॉनथन और सूजी चारों की चारों उसी रूम के अंदर पहुंच जाते हैं। सूजी यहाँ पे आईपी एड्रेस ट्रैक करने की कोशिश करती है और कुछ ही देर के अंदर वो उस जगह के बारे में पता लगा लेती है। यहाँ पर सारे बच्चे अभी भी अपना गेम प्ले ही कर रहे थे, इसी कारण सूजी के फादर थोड़े डिस्ट्रैक्टेड थे। असल के अंदर जो लोकेशन आई थी वो निवाडा की थी। इसी के साथ हम फिर से दो ऑफिसर्स को देखते हैं जो कि लवर्स लेक की तरफ ही जा रहे थे और यहाँ पर जितने भी बच्चे थे उनका कंपास भी अभी सीधा लवर्स लेक पर ही पहुंचा था। अब अगर कहीं दरवाजा खुला है दूसरी दुनिया का तो इन्हें जाकर देखना पड़ेगा। इसी कारण बच्चे यानी कि ल्यूकस, डस्टिन और मैक्स को बाहर ही खड़ा रख दिया जाता है और बोट के अंदर नैन्सी, रॉबिन, स्टीव और एडी बैठ के आगे की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर हम एल को देखते हैं जिसे चीखने चिल्लाने की आवाजें आ रही थी। वो जब रेनबो रूम से बाहर निकल के आती है तो उसे दिखाई देता है कि डॉक्टर बैनर और उनके साथी हेनरी को बुरी तरीके से पनिशमेंट दे रहे हैं इलेक्ट्रिक शॉक देके। एल वापस से डर के मारे रेनबो रूम में पहुंच जाती है जहां पर उसका वेलकम करने के लिए नंबर टू और उसके सारे फ्रेंड्स खड़े थे। वो एक साथ में एल के ऊपर चिल्लाने लगते हैं कि तुम खुद को समझती क्या हो, मैंने अपनी पावर्स कम यूज करी क्योंकि मुझे पता था कि तुम बहुत कमजोर हो, लेकिन उसी टाइम पे तुमने अपनी सारी पावर्स यूज कर दी, तुम दिखाना क्या चाहती हो, तुम क्या पापा को ये दिखाना चाहती हो कि तुम सबसे ज्यादा स्ट्रांग हो। और उसके बाद में नंबर टू यहाँ पे एल को बहुत बुरी तरीके से परेशान करता है, इधर उधर धक्का मार के और सीधा फोर्सफुली दीवार के ऊपर धक्का देकर। एल को इस कारण बहुत बुरी तरीके से चोट भी लगती है, लेकिन ये बच्चे एल को धमका देते हैं, तुमने पापा को ये बता दिया कि हमने तुम्हें हर्ट किया है तो तुम जान से मारी जाओगी। इसी कारण एल कुछ बोल भी नहीं पाती है। एल आगे जाके खुद को मिरर के अंदर देखती है तो वो वापस से खुद का बचपन वाला चेहरा देखती है जिसके अंदर उसके पूरे कपड़े खून से भरे हुए थे। एल को फिर से लगने लगता है कि गुस्से में आकर ही उसने यहाँ के सारे लोगों को मार डाला होगा। हॉकिंस के अंदर जब ये चारों एक साथ में बोट के ऊपर बैठ के आगे की तरफ निकले तो पानी के ऊपर कौन सा दरवाजा दिख सकता था। अगर इन्हें जाना पड़ेगा तो पानी के अंदर ही जाना पड़ेगा और जाने वाला स्टीव के अलावा कोई नहीं था। स्टीव अपने कपड़े उतार के सीधा पानी के अंदर डाई लगाता है। यहाँ पर बाहर डस्टिन, ल्यूकस और मैक्स एक साथ में ही खड़े थे। पानी में अंदर जाने के बाद स्टीव को कुछ मरी हुई मछलियां दिखाई देती है और उसके कुछ ही दूर पे रेड लाइट के साथ में वहाँ पे उसे दरवाजा भी दिख जाता है। स्टीव ये बात बताने के लिए ऊपर की तरफ आता है और सबको बताता है कि उसे दरवाजा मिल चुका है, लेकिन स्टीव आगे कुछ बता पाता उस अपसाइड डाउन वर्ल्ड के अंदर से निकलने वाला एक रूट स्टीव का पैर पकड़ के उसे सीधा अंदर की तरफ ले जाता है। ये लोग स्टीव की जान भी नहीं बचा पाते और स्टीव सीधा जाके अपसाइड डाउन वर्ल्ड में पहुंच जाता है।
अब जब स्टीव गिर चुका था तो यहाँ नैन्सी कहाँ रुकने वाली थी। इसी कारण एक ही सेकंड में नैन्सी भी कूद जाती है और पीछे पीछे रॉबिन और एडी को भी कूदना पड़ता है। इसी के साथ में डस्टिन, ल्यूकस और मैक्स जहाँ पर खड़े थे वहाँ पर पुलिस वाले भी छानबीन करने के लिए पहुंचे थे। मैक्स उनका ध्यान भटकाने के चक्कर में अपने आप को पकड़वा लेती है और उसके चक्कर में ये दोनों भी पकड़े जाते हैं। हम यहाँ पर स्टीव को देखते हैं जो कि अपसाइड डाउन वर्ल्ड के अंदर तो पहुंच चुका था। इस बार इस सीजन के अंदर डेमोगॉर्गन्स का साइज थोड़ा छोटा कर दिया गया है और वो जमीन पर चलने के बजाय फ्लाइंग डेमोगॉर्गन बन गए हैं और वो सारे फ्लाइंग डेमोगॉर्गन आके स्टीव के ऊपर हमला कर देते हैं। इतनी बुरी तरीके से उसे इंजर्ड करते हैं कि मानो वो मरने ही वाला है। और इसी के साथ गाइस ये शानदार एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। स्ट्रेंजर थिंग के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे स्टीव अपसाइड डाउन वर्ल्ड के अंदर पहुंच गया है और उसके ऊपर काफी सारे फ्लाइंग डेमोगॉर्गन ने एक साथ अटैक कर दिया है। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर सेवेंथ की शुरुआत होती है। गाइस ये एपिसोड किसी हॉलीवुड मूवी यानी कि सवा घंटे या डेढ़ घंटे की मूवी से भी बड़ा है। एक घंटे चालीस मिनट का गाइस ये सेवेंथ एपिसोड है जो कि वॉल्यूम वन का आखिरी एपिसोड भी है। इस फोर्थ सीजन के अंदर गाइस टू वॉल्यूम रखे गए हैं। फर्स्ट वॉल्यूम के अंदर टोटल सात एपिसोड है और सेकंड वॉल्यूम के अंदर टोटल दो एपिसोड है। तो चलिए फिर इन्हीं सारी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर सेवेंथ की शुरुआत करते हैं। स्टीव की यहाँ पे हालत खराब थी क्योंकि ये फ्लाइंग डेमोगॉर्गन ने स्टीव को बुरी तरीके से इंजर्ड कर दिया था। ऑलमोस्ट मरने की कंडीशन हो रही थी स्टीव की और तभी यहाँ पे नैन्सी, रॉबिन और एडी पहुंच चुके थे। उनके पास में वुडन स्टिक्स थी और वो उसी से इन डेमोगॉर्गन्स को मारने लगे थे। लेकिन ये फ्लाइंग डेमोगॉर्गन धीरे धीरे करके यहाँ और ज्यादा आते जा रहे थे। कुछ डेमोगॉर्गन्स को तो ये संभाल चुके थे और स्टीव को वापस से इन लोगों ने खड़ा भी कर दिया था, लेकिन एक साथ में इनकी फौज को संभालना इन चारों के बस की बात नहीं है। नैन्सी को याद आता है कि सामने की तरफ फॉरेस्ट है और शायद इन्हें वहीं ही भागना चाहिए। यहाँ लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि एजेंट को कितना बुरी तरीके से टॉर्चर किया जा रहा है और ये एजेंट इस टाइम पे पुलिस वालों को सब कुछ बता देता है कि एल को कहाँ पे रखा गया है, लेकिन जाने से पहले वो इन लोगों से एक प्रॉमिस लेता है कि वो एल को ना मारे, वो बस उसे जिंदा छोड़ दे। सीन यहाँ एल पे शिफ्ट होता है जो कि अपनी पावर्स को वापस लाने की कोशिश करती है, लेकिन यहाँ दूसरी तरफ डॉक्टर ओवंस और डॉक्टर ब्रेनर एक साथ में थे। यहाँ डॉक्टर ओवंस का कहना था कि आखिर वो कितना वेट करेंगे, धीरे धीरे करके टाइम बढ़ता ही जा रहा है, सिचुएशन खराब होती ही जा रही है और क्या एल की पावर्स वापस आएंगी भी या नहीं आएंगी, ये सारा प्रेशर वो संभाल भी पा रही है कि नहीं संभाल पा रही है। वो बस एक डरी हुई और एक मासूम बच्ची दिखाई दे रही है जो कि इन चीजों से बस डर रही है। जिसके बाद डॉक्टर ब्रेनर अब वापस से एल के पास जाते हैं और उससे फिर से बात करने की कोशिश करते हैं कि एल के साथ जितनी भी चीजें हो रही है इन चीजों से एल को डरना नहीं है, बल्कि एल को एक एक करके अपनी मेमोरीज को याद दिलाया जा रहा है। एल के साथ में कुछ चीजें ऐसी हुई थी, इस कारण एल ने अपने हर चाइल्डहुड के मेमोरीज को इरेज कर दिया था, मानो कि एल उन मेमोरीज को अपने दिमाग में रखना ही नहीं चाहती थी। इसी कारण काफी सारे इंसिडेंट ऐसे हैं जो कि एल को याद ही नहीं आ रहे हैं। कहीं ना कहीं एल की पावर्स इन चीजों के अंदर भी छुपी हुई थी। अगर एल अपने पास्ट को भी याद कर लेती है तो शायद उसे जल्द ही कई सारी चीजों का आंसर भी मिल जाएगा और साथ ही साथ उसकी पावर्स भी वापस आ जाएंगी। यहाँ एल को फिर से तैयार किया जाता है नीना के अंदर डालने के लिए। अब doctor Brenner step by step नहीं चलकर चीजों को जल्दी करने के कारण एल के सामने वो डिस्क प्ले करते हैं जो कि उसकी सबसे लास्ट मेमोरी थी और उससे पहले का एल को कुछ भी याद नहीं था। डॉक्टर ओवंस को डर लग रहा था कि क्या एल इतनी सारी चीजों को एक साथ झेल पाएगी। अब जब ल्यूकस, डस्टिन और मैक्स पुलिस वालों के थ्रू पकड़े गए थे तो इन तीनों को लेके इनके पेरेंट्स के सामने बिठा दिया जाता है और पूछा जाता है कि ये तीनों इतनी रात में लवर्स लेक क्या कर रहे थे। तीनों डर जाते हैं, आलतू फालतू के आंसर देने लगते हैं और इन तीनों के आंसर मैच भी नहीं कर रहे थे। एरिका भी खड़ी हो जाती है और बोलने लगती है कि तुम आखिर वहाँ कर क्या रहे थे, ये तीनों झूठ बोल रहे हैं, इन तीनों से अच्छे से पूछना चाहिए। इतने ज्यादा शोर शराबे के बीच में पुलिस वाला सबको चुप करा देता है और कहता है कि मैं अब एक एक जने के साथ में इन्वेस्टिगेशन करूंगा और वो सबसे पहले अपने साथ मैक्स को ले जाता है। यहाँ हम इन चारों को देखते हैं जो कि अपसाइड डाउन वर्ल्ड के अंदर थे। स्टीव के स्टमक से हद से ज्यादा ब्लड निकल रहा था, इसी कारण नैन्सी अपने ड्रेस में से एक बड़ा सा कपड़ा निकाल के स्टीव के पेट पे बांध देती है। और आगे जाने के बाद एडी भी नैन्सी से बात करता है कि आखिर तुम प्यार कहती किसको हो। इसी के साथ में नैन्सी और स्टीव एक साथ में आगे जाने लगते हैं, जहाँ पर ये एक दूसरे से बात भी कर रहे थे कि आखिर इनके साथ में ये सब क्या चल रहा है। ये चारों मिलके उसी जगह पे पहुंच जाते हैं जहाँ से इन्होंने शुरुआत करी थी, यानी कि स्कल पॉइंट पे। लेकिन तभी वहाँ पे बहुत जोर से अर्थक्वेक आने लगता है और जोर जोर की चीखें भी इन्हें सुनाई देने लगती है। फिर से इन्हें किसी सेफ जगह पे जाना था और तब वहाँ पर नैन्सी कहती है कि उसके पास में बंदूकें हैं और साथ ही साथ में वहाँ रिफिल करने के लिए बुलेट्स भी पड़ी हैं। ये चीज सुन के एडी बहुत ज्यादा शौक होता है कि जो नैन्सी इतनी सीधी सादी लड़की दिखाई देती है उसके पास में गन कहाँ से आई। जिसके बाद सीन रशिया में शिफ्ट होता है। वहाँ सारे कैदियों को एक साथ में रखा हुआ था और उस टाइम हॉपर और दिमित्री एक साथ बात करते हैं और अपने बच्चों के बारे में बात करते हैं कि क्या वो यहाँ से छूट भी पाएंगे या ये दिन इनका आखिरी दिन होगा, यहीं पर ही पड़े पड़े मर जाएंगे और इन दोनों को अपने बच्चों के पास जाना है। दोनों ही सोच रहे हैं कि इनके बच्चे आखिर कर क्या रहे हैं। हॉपर चाहता था कि बस वो कैसे भी एल के पास चला जाए क्योंकि एक बहुत लंबा वक्त हो चुका था जब एल सोच चुकी थी कि हॉपर जिंदा नहीं है। जो इन्होंने प्लान बनाया है क्या वो प्लान काम भी करेगा या फिर ये दोनों मर जाएंगे, क्योंकि इन दोनों को बिल्कुल भी आइडिया नहीं था कि जॉयस और मरी इनकी मदद करने के लिए पुलिस स्टेशन के लिए निकल चुके थे। यहाँ मरी यूरी बन चुका था और रशिया उसको पहले से ही आती थी। वो पुलिस वाले से मजाक करता है, अपना पासपोर्ट दिखाता है और कहता है कि मैं दो अमेरिकियों को पकड़ के लेके आया हूँ क्योंकि मेरे यहाँ के कर्नल से बात हो रखी है। मरी को बहुत डर लग रहा था कि कहीं बस वो पकड़ा ना जाए, लेकिन तभी दरवाजा खोल दिया जाता है और आखिरकार मरी और जॉयस जिस काम के लिए आए थे हॉपर को बचाने के लिए, फाइनली वो पुलिस स्टेशन में जा सकते थे। यहाँ पर वापस से हम एल की मेमोरीज में जाते हैं जहाँ पर डॉक्टर ब्रैनर एल का चेकअप करते हैं और डॉक्टर ब्रैनर को पता चल जाता है कि एल को बहुत बुरी तरीके से चोट लगी है, तो ये चोट ऐसे ही तो नहीं लग सकती है जब तक कि कोई उसे नुकसान ना पहुंचाए। और अब डॉक्टर ब्रैनर एल को लेके सारे बच्चों के पास में पहुंच जाता है। डॉक्टर ब्रैनर यहाँ पे पूछते हैं कि अपने आप से बता दो कि एल के साथ में ऐसा किसने किया है। तभी यहाँ पे टू बोलता है कि एल जरूर झूठ बोल रही होगी, अगर एल ने ऐसा कहा है तो वो सबसे बड़ी झूठी है। और डॉक्टर ब्रैनर को तभी पता चल जाता है कि ये काम टू ने किया है। टू को आगे बुलाया जाता है और उसके गले के अंदर एक बेल्ट पहना दिया जाता है जो कि एक इलेक्ट्रिक शॉक का बेल्ट था। डॉक्टर ब्रैनर पूछते हैं कि या तो तुम सच बता दो कि ये किसने किया है या फिर तैयार रहो। टू फिर भी झूठ बोलता रहता है कि अगर एल ने ऐसा कहा है आपसे तो वो बिल्कुल झूठ बोल रही है। डॉक्टर ब्रैनर उसे शॉक देना स्टार्ट करते हैं जिससे कि टू को बहुत पेन होता है। सीन यहाँ हॉकिंस।
में शिफ्ट होता है, जहां अपसाइड डाउन वर्ल्ड के अंदर स्टीव और एडी एक साथ में आगे बढ़ रहे हैं और एडी स्टीव से बात करता है कि आखिर तुम प्यार किसको समझते हो। जब तुम पानी के अंदर गिर गए थे तो नैन्सी ने एक सेकंड भी वेट नहीं किया था और वो सीधी तुम्हारे पीछे पीछे पानी के अंदर गिर गई। उसे अपनी जान की बिल्कुल भी परवाह नहीं थी। वो आज भी तुमसे बहुत प्यार करती है और अगर मैं उस जगह पे होता तो मैं नैन्सी को कभी दूर नहीं जाने देता। ये बातें करते हुए आगे की तरफ बढ़ते जा रहे थे, लेकिन इन्हें ये भी दिखाई दे रहा था कि काफी सारे फ्लाइंग डेमोगॉर्गन ऊपर की तरफ उड़ रहे हैं और अब इनके सामने नैन्सी का घर भी था। डस्टिन यहाँ वॉकी टॉकी की मदद से इन चारों से बात करने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि इन्हें पता नहीं था कि ये चारों अपसाइड डाउन वर्ल्ड में पहुंच चुके हैं। बाहर यहाँ सारे पेरेंट्स पुलिस वालों के साथ में खड़े थे और अंदर यहाँ डस्टिन और ल्यूकस थे। एरिका यहाँ ल्यूकस से क्वेश्चन पूछने की कोशिश कर रही थी कि आखिर तुम सब कुछ बताने वाले हो कि यहाँ पे चल क्या रहा है, या फिर मैं डस्टिन को बता दूं कि आखिर तुम्हारे बेड के नीचे क्या मिला है। ल्यूकस डर के मारे एरिका को सब कुछ बता देता है कि कैसे एक मॉन्स्टर है जिसने दो से तीन लोगों को वापस से मार दिया है, दूसरी दुनिया का दरवाजा खुल रहा है, स्टीव, नैन्सी, रॉबिन और एडी यहाँ से गायब है और इतनी सारी चीजों के बीच में हम लोग फंस गए हैं। तब यहाँ पे एरिका बिल्कुल सॉलिड क्वेश्चन पूछती है और कहती है कि आखिर ये दरवाजा खुल कैसे रहा है। दरवाजा खुलने का कारण तो कोई हॉकिंस लैब या फिर कोई बहुत बड़ा मैग्नेटिक फील्ड ही हो सकता है, तो आखिर ये कौन खोल रहा है। ल्यूकस को तो क्वेश्चन समझ में नहीं आया, लेकिन डस्टिन ने एक ही बार में पकड़ लिया कि एरिका ने बिल्कुल सही चीज पूछी है कि आखिर ये दरवाजे कितनी जगह खुले हैं और खोलने वाला कौन है। अगर वैकना उन लोगों को मार रहा है तो दरवाजे क्यों खोल रहा है, और आखिर वो जिन लोगों को मार रहा है वो उन लोगों को कैसे चुन रहा है, इसके पीछे क्या लॉजिक हो सकता है। और अब इन लोगों को भी सारी चीजें पता लगानी थी, इसी कारण ये तीनों स्टीव के ग्रुप से बात करना चाहते थे। यहाँ हम देखते हैं कि ये चारों नैन्सी के घर में पहुंचते हैं। स्टीव एडी को समझाता है कि किसी भी चीज को बस छूना मत, हर एक चीज आपस में जुड़ी हुई है। नैन्सी अपने रूम के अंदर पहुंचती है और कबर्ड ओपन करने के बाद उसे बस अपने शूज मिलते हैं। यहाँ पे कोई बंदूक नहीं थी, कोई राइफल, कोई बुलेट, कुछ भी नहीं पड़ा था। बाकी के तीनों नैन्सी के ऊपर हंसने लगते हैं कि आखिर नैन्सी ने शूज क्यों रख रखे हैं। नैन्सी बाकी की चीजों को देखती है, जहाँ पर उसे अपने फर्स्ट ईयर के नोट्स मिलते हैं, अपने टॉयज मिलते हैं और इसी के साथ में एक बुक मिलती है जिसके अंदर आखिरी पेज पे 1983 लिखा हुआ था। इससे नैन्सी साफ समझ जाती है कि हम लोग पास्ट की टाइमलाइन में अटके हुए हैं। ये वही दिन है जिस दिन दूसरी दुनिया का दरवाजा खुला था और विल गायब हुआ था और अभी तक ये चीजें वहीं पे अटकी हुई है। तो अब आखिर हम यहाँ से कैसे निकल सकते हैं। नीचे जाने के बाद में इन लोगों को लैंप के अंदर से कुछ आवाज आने लगती है। असल के अंदर ये आवाजें स्टीव को आ रही थी और उसे लग रहा था कि वो डस्टिन से जोर जोर से चिल्ला के बात कर पाएगा, लेकिन ऊपर देखने पे सारी लाइट्स एक साथ में जल रही थी और हर तरफ एकदम ब्राइट ग्लिटर था, मानो कि अगर उसके अंदर ये कुछ मूवमेंट करे तो प्रेजेंट वर्ल्ड के अंदर सब कुछ पता चल सकता है। तभी वहाँ पे नैन्सी अपने हाथों की मदद से कुछ मूवमेंट करने की कोशिश करती है और ये लोग एक साथ में टॉर्च जला के पता करने की कोशिश करते हैं कि क्या दूसरी तरफ से ये लोग हमें सुन पा रहे हैं। और तभी यहाँ एरिका का ध्यान सेम टाइम पे इसी लाइट्स पे जाता है जो कि ब्लिंक कर रही थी, क्योंकि पूरे घर की कोई भी लाइट ब्लिंक नहीं कर रही थी।
यहाँ डस्टिन और ल्यूकस को भी समझ में आ जाता है कि ये चारों के चारों अपसाइड डाउन वर्ल्ड के अंदर पहुंच चुके हैं। नैन्सी और स्टीव को पता था कि जब विल गायब हुआ था, विल से लाइट के थ्रू बात किया करती थी, और अब अगर इन तीनों को कुछ चीज समझानी है प्रेजेंट वर्ल्ड के अंदर तो इन्हें भी लाइट का यूज ही करना पड़ेगा। इनमें से किसी को भी मोर्स कोड नहीं आता था, लेकिन एडी को एसओएस आता था, यानी कि एक बहुत ही नॉर्मल सी चीज थी कि किसी लाइटनिंग बोर्ड के ऊपर बस वर्ड्स टाइप करना। यहाँ मरी यूरी बन के पुलिस वालों को बिलीव दिलाने की कोशिश कर रहा था कि वो यूरी ही है और वो दो अमेरिकन को पकड़ के लेकर आया है, लेकिन उन्हें हैंडओवर करने से पहले यूरी चाहता है कि वो एक बार उस हॉपर के बारे में भी पता करे जिस हॉपर को पकड़ा गया है और आखिर उसके साथ में क्या किया जा रहा है। तब यहाँ पर ये पुलिस वाले मरी को यूरी समझ के अपने साथ लेकर जाते हैं और कहते हैं कि अभी तक खेल शुरू नहीं हुआ है, तो चलो फिर इस गेम का मजा लिया जाए। असल के अंदर जेल में से सारे कैदियों को बाहर निकाल दिया जाता है और इन्हें रूल समझाए जाते हैं कि तुम्हारे साथ अब एक गेम खेला जाएगा, जब तक बजर नहीं बजेगा तब तक तुम्हें चाबी नहीं उठानी है। चाबी का लॉजिक यहाँ पर यह था कि इनके सामने दीवार पे एक दरवाजा लगा हुआ था, उसके अंदर काफी सारे हथियार थे, ये जिस भी हथियार को चाहे उसे चुन सकते हैं। इस टाइम तक यहाँ मरी, यूरी और जॉयस भी पहुंच चुके थे। जॉयस अपनी आंखों के सामने हॉपर को देख रही थी कि वो जिंदा है और उसकी कंडीशन कितनी बुरी है। इसी के साथ हम एल को देखते हैं जो कि अभी भी अपने गेम पे कॉन्सेंट्रेट कर रही थी। तभी वहाँ पे हेनरी आता है और एल को कहता है कि कोई भी एक्सप्रेशन मत देना, बस मेरे साथ में गेम खेलती रहो। हेनरी एल को प्रवोक करने की कोशिश करता है और कहता है कि तुम्हें पता है कि तुम्हारे साथ में क्या हो रहा है, तुम यहाँ पे सबसे स्ट्रांग हो। नंबर टू और उसके बाकी सारे फ्रेंड्स मिलके यही प्लानिंग कर रहे हैं कि वो जैसे ही ठीक होके बाहर आएगा तो वो तुम्हें मार डालेगा। पापा चाहते थे तो ये सारी चीजें रोक सकते थे, लेकिन इन सब के अंदर पापा भी इंक्लूड हैं। ये चीजें सुन के एल को बहुत बुरा लगने लगता है। हेनरी कहता है कि तुम चाहो तो यहाँ से भाग सकती हो, मुझे भागने का मौका नहीं मिला, लेकिन तुम सबसे अलग हो, पापा भी तुम्हें मारना चाहते हैं और मैं तुम्हें बचाना चाहता हूँ। तब एल कहती है तुम मुझे बचाना चाहते थे, इसी कारण तुम्हें पनिशमेंट मिल रही है। तो हेनरी हाँ कहता है। एल कहती है कि तुम आखिर मुझे बचाना क्यों चाहते हो? तो हेनरी कहता है कि यहाँ पर कोई भी जिंदा नहीं बचेगा, बस यहाँ पर हर किसी को एक्सपेरिमेंट के लिए ही लाया जाता है, लेकिन तुम उन सब में से बहुत अलग हो, तुम चाहो तो मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ, बस कैसे भी करके तुम यहाँ से आज रात भाग जाना। अब एल हेनरी की बातों में आ चुकी थी और यहाँ से भागने के लिए भी तैयार थी। यहाँ दूसरी तरफ डस्टिन, ल्यूकस और एरिका एक साथ में एक बोर्ड के अंदर काफी सारी लाइट्स जला देते हैं। ये लाइट्स दूसरी तरफ से अपसाइड डाउन वर्ल्ड के अंदर उन चारों को भी दिखाई दे रही थी। तब वो प्लग निकाल देते हैं और तभी यहाँ पर नैन्सी अपने हाथों से मूवमेंट करने लगती है और उन चारों को बताती है कि ये चारों यहाँ पर फंसे हुए हैं और यहाँ से बाहर निकलने का रास्ता इन्हें नहीं पता है। तब यहाँ पे डस्टिन को तो समझ में आ चुका था कि जिस जिस जगह पर भी वैकना ने लोगों को मारा है उस जगह पर एक एक दरवाजा खुल गया है। अगर ये लोग लवर्स लेक वाले दरवाजे से बाहर नहीं आ सकते तो इन लोगों को कोई दूसरा दरवाजा ढूंढना पड़ेगा। डस्टिन चिल्लाकर बस यही बताना चाहता था कि इन्हें एडी के घर पे जाना चाहिए क्योंकि वहाँ पर भी एक दरवाजा खुला हुआ है।
लेकिन दूसरी तरफ से अपसाइड डाउन वर्ल्ड में उन्हें आवाज नहीं आ रही थी, लेकिन समझ तो गए थे ये लोग कि इन्हें दूसरे दरवाजे की तरफ जाना चाहिए। लेकिन एडी का घर नैन्सी के घर से बहुत दूर था। तब एडी एक आइडिया देता है कि 1983 में भी नैन्सी साइकिल जरूर चलाती थी। यहाँ इधर पुलिस वाले मैक्स को लेके बाहर आए थे और पुलिस वाले कहते हैं कि मैक्स ने एक वर्ड भी नहीं बोला, वो बस चुप थी और उसे शायद सबसे पहले लेकर ही नहीं जाना चाहिए था। डस्टिन यहाँ मैक्स को अपने पास बुला लेता है। जब पुलिस वाला बाकी बच्चों को लेने के लिए आता है तब उसे पता चलता है कि चारों बच्चे एक साथ यहाँ से भाग चुके हैं। इधर एक तरफ तो ये चारों बच्चे एडी के घर की तरफ जाते हैं, वहीं पे अपसाइड डाउन वर्ल्ड के अंदर भी नैन्सी, स्टीव, रॉबिन और एडी साइकिल से एडी के घर की तरफ जा रहे थे। वापस से एल की मेमोरीज को दिखाया जाता है जहाँ पर एल टाइम नोट कर रही थी और अपने सामने देखती है कि एक बच्चे को डॉक्टर ब्रैनर अपने साथ ले जाते हैं वापस से प्रैक्टिस करवाने के लिए। एल यहाँ पर एक गार्ड के पास जाती है और कहती है कि उसे चक्कर आ रहे हैं। इसी कारण ये गार्ड एल को लेके जब डॉक्टर के पास जाता है तब तक एल वहाँ से भाग चुकी थी। लेकिन एल जैसे ही एग्जिट क्रॉस करके बेसमेंट तक आती है तो वहाँ पे उसे हेनरी मिलता है और उसे एक डक्ट के बारे में बताता है कि यहाँ से तुम जा सकती हो। एल हेनरी को कहती है कि तुम मेरे साथ क्यों नहीं आते हो, तो हेनरी समझाता है कि वो इस जगह पे बहुत बड़ा कैदी बन चुका है, इसके अंदर एक डिवाइस डाल रखी है और इस डिवाइस के थ्रू डॉक्टर्स उसके बारे में पता लगा लेंगे और हेनरी के कारण एल भी पकड़ी जाएगी। हेनरी कहता है कि यहाँ पे जितने भी लोग हैं सब झूठे हैं, इन लोगों ने आज तक तुम्हें कुछ भी सच नहीं बताया है, तो इन लोगों पे विश्वास नहीं करना। तब एल कहती है कि तुमने अगर मेरी इतनी मदद की है तो मैं भी तुम्हारी मदद करूंगी इसे बाहर निकालने में। यहाँ सीन जेल में शिफ्ट होता है जहाँ पर जॉयस का मुंह अभी भी बंधा हुआ था और वो हॉपर से चिल्ला के बात नहीं कर सकती थी। टाइम था बजर बजने का। बजर जैसे ही बजता है सारे के सारे एक साथ में खड़े होते हैं, दरवाजा खोलते हैं और अपने हाथ में बड़े बड़े वेपन ले लेते हैं। हॉपर यहाँ पर बस भाला लेकर उसी कपड़े को लपेटने लगता है क्योंकि उसे पता था कि उसे बस उस कपड़े को जलाकर एक मशाल बनानी थी जिससे कि वो डेमोगॉर्गन उससे दूर रहे। दरवाजा जैसे ही खुलता है वैसे ही डेमोगॉर्गन बाहर निकलता है और एक एक करके सबको मारने लगता है। हॉपर और डिमित्री ने पहले ही कहा था कि सब लोगों को साथ रहना है तो ही उसे मार सकते हैं, लेकिन सारे के सारे अलग हो गए और एक एक करके डेमोगॉर्गन का शिकार बनते जा रहे थे। यहाँ हॉपर का भी लाइटर नहीं चल रहा था, इसी के कारण वो उसमें आग भी नहीं लगा पा रहा था। जॉयस यहाँ मरी को धक्का देती है और कहती है कि उसे मारो, और अब मरी ने गन पॉइंट पे रशिया के पुलिस वाले को भी ले लिया था और कहता है कि कुछ भी करके इन सारी चीजों को रोक दो, अभी के अभी दरवाजों को खोलो। लेकिन वो पुलिस वाला कहता है कि अमेरिकी तुम लोगों ने बहुत देर कर दी है अपने दोस्त को बचाने में, अब तो कोई भी नहीं बचेगा। यहाँ डेमोगॉर्गन आके एक एक को बहुत बुरी तरीके से मारने लगता है। मरी भी यहाँ बिल्कुल कम नहीं था, वो इस पुलिस वाले को लेके सीधा सिस्टम रूम में पहुंच जाता है। इधर हॉपर के भी भाले में आग लग जाती है और वो डेमोगॉर्गन को अपने से दूर करने लगता है और डिमित्री एक दरवाजे को तोड़ने लगता है। यहाँ पर सिस्टम पे बैठे हुए बंदे को मरी कहता है कुछ भी करके दरवाजों को खोलो, लेकिन ये बंदा कहता है कि अगर तुम मुझे चाहो तो मार दो, लेकिन मैं मेरी वजह से इतने लोगों को मुसीबत में नहीं डाल सकता हूँ, ये जानवर सबको मार डालेगा। तब मरी को गुस्सा आता है, वो सबसे पहले तो पुलिस वाले को मारता है, फिर सिस्टम पे बैठे हुए आदमी को मारता है। अब यहाँ पे डेमोगॉर्गन हॉपर के ऊपर अटैक करने लगता है और डिमित्री दरवाजे को नहीं खोल पा रहा था। तभी जॉयस को गुस्सा आता है और वो सारे सिस्टम के प्लग्स को एक साथ में ऑन कर देती है। न जाने कितनी सारी चीजें होती है और सेम टाइम पे दरवाजा खुल जाता है जो कि डिमित्री का नहीं खुल रहा था। यहाँ डिमित्री और हॉपर को तो यही लग रहा था कि बस कोई मिरेकल हुआ है, लेकिन दूसरी तरफ से ये सब कुछ जॉयस ने किया था।
यहाँ हॉपर की भी मशाल बस बुझने ही वाली थी कि तभी हॉपर वो भाला लेके सीधा डेमोगॉर्गन के मुंह के अंदर फेंकता है। इसी कारण वो डेमोगॉर्गन दूर होता है, नहीं तो वो दरवाजा खोल के हॉपर और डिमित्री दोनों को मार डालता। यहाँ हॉपर और डिमित्री बस एक सेकंड हुआ ही था कि सांस ले रहे थे, तभी दरवाजा खुलने लगता है। इन लोगों को डर लगता है कि न जाने अब इनके सामने क्या आने वाला है, लेकिन असल के अंदर इनके सामने जॉयस खड़ी थी जो कि सीधा आके हॉपर से गले लग जाती है। हॉपर को तो विश्वास ही नहीं होता कि आखिर ये सब कुछ कैसे सच हो सकता है। गाइज ये एक बहुत ही ब्यूटीफुल और होपफुल मोमेंट था हॉपर और जॉयस दोनों के लिए ही। सेम टाइम पे हम अपसाइड डाउन वर्ल्ड को देखते हैं जहाँ पर ये चारों एडी के घर तक पहुंच चुके थे और घर के अंदर जाते ही इन्हें रूफ टॉप पे एक दरवाजा दिखता है और इस गेट को कोई भी फ्लाइंग डेमोगॉर्गन गार्ड नहीं कर रहे थे। ये जेली एकदम से फटने लगती है। इन चारों को डर लगता है कि अब इसमें से निकल के कौन आने वाला है, लेकिन असल के अंदर इनके ऊपर ल्यूकस, डस्टिन और एरिका थी और उन्होंने ही ये रास्ता किया था। और अब हम सेम टाइम पे प्रेजेंट वर्ल्ड में आते हैं तो डस्टिन, ल्यूकस और एरिका ने अपने रूफ के ऊपर छेद किया था और उन्हें ये चारों उल्टे दिख रहे थे। सीन एल पे शिफ्ट होता है जिसने अपनी पावर्स लगा के हेनरी के गले के अंदर से उस चिप को बाहर निकाल दिया था और अब ये चारों एक साथ में भागने लगते हैं, लेकिन तभी काफी सारे गार्ड्स आके इनका रास्ता रोक देते हैं। एल को लगता है कि शायद अब सरेंडर का टाइम है, अब कुछ नहीं हो सकता। तब हेनरी कहता है कि कोई सरेंडर का टाइम नहीं है, अब कोई भी छुप के नहीं बैठेगा। असल के अंदर हेनरी 001 था जो कि इस पूरे लैब का सबसे पहला बच्चा था। ब्रेनर ने एल को बताया था कि 001 नाम का कोई बच्चा नहीं है जो कि एग्जिस्ट ही नहीं करता, लेकिन असल के अंदर 001 हेनरी ही था। और वो एल को कहता है कि मैंने तुम्हें कहा था ना कि हम दोनों बहुत हद तक सेम हैं। तब यहाँ पे हेनरी अपनी पावर्स दिखाना शुरू करता है और एक एक करके हर एक गार्ड को मार देता है। एल को वो एक कमरे के अंदर रखता है और फिर कहता है कि बाहर मत निकलना। दूसरी तरफ डस्टिन, ल्यूकस और एरिका ने मिलकर एक बड़ी सी रस्सी बना दी थी कपड़े के थ्रू और वो ऊपर फेंकते हैं। अपसाइड डाउन वर्ल्ड के अंदर वो रस्सी नीचे लटकती है और ये रस्सी अटकी हुई भी थी। यहाँ पर अब सबसे पहले रॉबिन निकलती है। इनको लगता है न जाने ये लोग सही टाइम पे पहुंचेंगे भी या फिर नहीं पहुंचेंगे। रॉबिन जब ऊपर चढ़ती है तो प्रेजेंट टाइमलाइन के अंदर वो रूफ से आके नीचे गिरती है और उसके बाद में एडी जाता है। और अब टाइम था नैन्सी के जाने का। गाइस अब यहाँ पर एक बहुत बड़ा सस्पेंस रिवील होता है। नैन्सी जब यहाँ से जा रही थी तभी उसका टाइमलाइन यहाँ पे बदल जाता है। असल के अंदर ये सारा काम वेक्ना ने किया था। वेक्ना को पता चल गया था कि चारों यहाँ से भाग रहे हैं और अब नैन्सी वेक्ना के वश में थी। नैन्सी गाइस जाके जिस जगह पे गिरती है आप सभी लोगों को वो सीजन वन की याद दिलाएगा। असल के अंदर नैन्सी एक पूल में गिरती है जहाँ पर बारबरा मरी थी और वहाँ की हर एक रूट मानो नैन्सी को मारने वाली हो। सीन वापस एल पे शिफ्ट होता है जो कि काफी देर से कमरे के अंदर थी और अब तक भी हेनरी नहीं लौटा था। एल बाहर जाके देखती है तो पूरा कॉरिडोर खून से भरा हुआ था। हर एक गार्ड, हर एक डॉक्टर, हर एक बच्चा सब मर गए थे। इवन डॉक्टर ब्रेनर भी बेहोश पड़े थे। वो रैम्बो रूम में पहुंचती है जहां से चिल्लाने की आवाजें आ रही थी। तब एल को पता चलता है कि सबको मारने वाली एल नहीं बल्कि 001 हेनरी था।
एल वहाँ पे हेनरी को कहती है कि ये आखिर तुमने क्या किया, और वहाँ से भागने की कोशिश करती है, लेकिन वन उसे रोक लेता है और कहता है कि यहाँ से तुम बाहर नहीं जा सकती हो, मैंने तुम्हें समझाने की बहुत कोशिश करी, ये दुनिया हमारी जैसी नहीं है, हम यहाँ पे नहीं रह सकते हैं, हर किसी को एक ना एक दिन मिलना है, लेकिन तुम्हें मेरा साथ देना चाहिए और यहाँ से हम दोनों ही चले जाएंगे। सेम टाइम पे हमें दिखाया जाता है कि एल इस टाइम पे बच्ची है और बच्ची होने के बावजूद भी वो हेनरी की बातों में नहीं आती है। नैन्सी इस टाइम वैकना के घर पे पहुंच चुकी थी। पूल से निकल के वो सीढ़ियों से उतरती है और सीधा वैकना का घर उसे दिखाई देता है। आगे बढ़ के उसे कई सारे लोग भी दिखाई देते हैं जो कि वैकना के घर में मरे हुए हैं। वैकना असल के अंदर नैन्सी को बहुत कुछ दिखाना चाहता था और तब नैन्सी पास्ट के अंदर पहुंच जाती है और तब हमें यहाँ पे गाइस रिवील होता है विक्टर का घर। असल के अंदर वैकना और कोई नहीं बल्कि हेनरी है, विक्टर का बेटा। यहाँ पे एल की मेमोरीज में हेनरी एल को अपने साथ ले जाने के लिए फोर्स करता है। सेम टाइम पे नैन्सी को हेनरी के बारे में पता चलता है कि कैसे वो एक दब्बू बच्चा था, डरा हुआ बच्चा जिसे कोई भी पसंद नहीं करता था, और तब जाके उसे खुद के बारे में पता चलने लगा कि वो किस तरीके से बाकियों से अलग है। हर किसी को बड़ा होना है, अपने काम करने हैं, बोरिंग सी लाइफ जीनी है, बच्चे पैदा करना है और मर जाना है। लेकिन हेनरी यानी कि वैकना को ये सब नहीं करना था। हेनरी ने खुद की दोस्ती अलग अलग चीजों से कर ली थी, यानी कि उसे स्पाइडर्स पसंद थे और वो भी वर्ल्ड के सबसे डेंजरस वेनम वाले स्पाइडर। वो इन चीजों को बैठ के ड्रॉ भी करता था और अपनी पावर्स पे काम भी करता था। अब गाइस जब उसने वो ड्रॉ किया उससे हमें साफ पता चलता है कि ये सब कुछ माइंड फ्लेयर जैसा दिखाई दे रहा है, क्योंकि हेनरी को स्पाइडर पसंद था, इसी कारण हमें लास्ट सीजन में माइंड फ्लेयर दिखाया गया जो कि वैकना ने खुद ने बनाया था। वैकना बस अपनी पावर्स को बढ़ाने के लिए कई सारे एक्सपेरिमेंट करता था। धीरे धीरे करके उसने जानवरों के ऊपर ट्राई करना शुरू किया। यहाँ एल को भी हेनरी समझाता जाता है कि कैसे उसे इस दुनिया में नहीं रहना चाहिए, ये दोनों अपनी मिलके एक नई दुनिया बनाएंगे क्योंकि ये बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। पास्ट में नैन्सी देखती है कि कैसे हेनरी पहले जानवरों को बांध के अपनी पावर्स का यूज करने लगा। धीरे धीरे जब ये पावर्स बढ़ने लगी और इसके बारे में हेनरी की मॉम को पता चला तो हेनरी ने अपनी माँ को भी जिंदा नहीं छोड़ा। एक रात जब सारे लोग डिनर टेबल पे बैठे थे तो हेनरी ने अपनी पावर्स का यूज किया, अपनी माँ को मार डाला, अपनी बहन को मार डाला। इतनी ज्यादा पावर्स हेनरी खुद इस्तेमाल नहीं कर सकता था और ये सारी चीजें उसी की बॉडी पर रिवर्स हुई, इसी कारण वो भी कोमा में चला गया और इसी कारण विक्टर को जेल हुई अपनी वाइफ और बेटी के मर्डर के कारण, जबकि ये सारा काम हेनरी ने किया था। जब हेनरी को होश आया तो उसके सामने डॉक्टर ब्रेनर थे जो कि उसकी पावर्स को कंट्रोल करना चाहते थे, लेकिन डॉक्टर ब्रेनर को पता चल चुका था कि हेनरी की पावर को कोई कंट्रोल नहीं कर सकता है। इसी के कारण उसके थ्रू नए नए लोगों पे एक्सपेरिमेंट होने लगा और इससे ही नए बच्चे बने जिनके अंदर born and brought up powers पहले से ही डाली गई थी। वापस से प्रेजेंट के अंदर आके हेनरी एल को बोलने लगता है कि इस दुनिया में कोई भी काम का नहीं है, ये सारे बच्चे बिल्कुल भी टैलेंटेड नहीं है, इवन पापा ने भी हम सबसे झूठ बोला है। वो एल को बहुत समझाता है अपने साथ जाने के लिए, लेकिन एल हेनरी को मना कर देती है और अब जाके इन दोनों के बीच में बहुत खतरनाक वाली फाइट होने लगती है। हेनरी की पावर्स एल से ज्यादा थी, ये बात सबको पता है, इसी कारण वो एल को बहुत परेशान करता है।
जमीनों पे उसे बहुत बुरी तरीके से घिसता है और सीधा हवा में उड़ा देता है, जैसे कि वैकना का एक मर्डर पैटर्न था कि वो कैसे सबको मारता था। इस टाइम पे वो एल के भी हाथ पैर तोड़ चुका था और उसकी आंखों में से भी खून निकलने लगा था। तब एल को हेनरी की ही बातें याद आने लगती है कि कैसे वो अपने पास्ट में जाके मेमोरीज को याद करके अच्छी और बुरी को मिला के अपनी पावर्स को बढ़ा सकती है। एल ने वापस से अपनी पावर्स को इकट्ठा किया और उसने वैकना से फाइट करनी शुरू की और इतनी ज्यादा पावर्स का यूज किया कि हेनरी को उसने इस दुनिया से सीधा अपसाइड डाउन वर्ल्ड के अंदर भेज दिया। हेनरी का पूरी बॉडी एशेस में बदल चुकी थी और वो सीधा अपसाइड डाउन वर्ल्ड में चला जाता है। गाइज यही वो दिन था जब एल ने पहली बार दूसरी दुनिया का दरवाजा खोला था। जब हेनरी यहाँ पर दूसरी दुनिया में जा रहा था तो अपसाइड डाउन वर्ल्ड की बिजलियों से वो पूरी तरीके से जल चुका था। वो अकेला था उस दुनिया के अंदर और इस टाइम पे कमजोर भी था। तब जाके उसकी पूरी बॉडी जल के वो वैकना के जैसा बन जाता है। और इसी के साथ गाइज ये शानदार सीजन फोर्थ का वॉल्यूम फर्स्ट यहीं पे खत्म हो जाता है। और काफी सारे पॉइंट्स हमें यहाँ पे रिवील हो चुके थे कि आखिर वैकना कौन है, वो क्या चाहता है और एल ने किसी को भी नहीं मारा था, बल्कि एल ने सबकी जान बचाने के लिए ही हेनरी को अपसाइड डाउन वर्ल्ड में पहुंचाया था। यही रीजन है कि वैकना एल से बदला लेना चाहता है। फर्स्ट सीजन से लेके अब तक एल के साथ में जितने भी इंसिडेंट हुए हैं वो सारे एल को लेकर ही हुए हैं। फिर चाहे डेमोगॉर्गन्स का आना था, अपसाइड डाउन वर्ल्ड का खुलना था, माइंड फ्लेयर का एल के पीछे पड़ना था, ये सब कुछ वैकना का ही किया धरा था। तो क्या ये वैकना मारा जाएगा? तो ये सब तो गाइस हमें वॉल्यूम टू में ही पता चलेगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से जल्द ही वॉल्यूम टू में। तब तक के लिए टाटा। वेलकम एवरीवन, मैं हूं प्रतीक्षा। गाइस Stranger Things के अब तक तीन सीजन ऑलरेडी मेरे चैनल पे अपलोड हो चुके हैं। सीजन फोर्थ का वॉल्यूम वन भी सात एपिसोड के साथ में अपलोड हो चुका है और अब बारी है गाइस वॉल्यूम टू की, जिसके अंदर टोटल दो एपिसोड हैं। पहला एपिसोड तकरीबन डेढ़ घंटे से थोड़ा ही कम है और, और सेकंड एपिसोड एक ब्लॉकबस्टर फिल्म की लेंथ जितना है, यानी कि टोटल ढाई घंटे का। वॉल्यूम टू की शुरुआत होने से पहले गाइस मैं आप सभी लोगों को कहना चाहती हूँ कि मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ कि आप सभी लोग Stranger Things को बहुत प्यार दे रहे हैं। साथ ही साथ हर एक comment को मैं रीड करती हूँ जहाँ पर मुझे पता चलता है कि आप लोग इतना डीपली इसे देख रहे हैं। Thank you so much guys जो आप लोगों ने मुझे इतना सपोर्ट किया है और मैं चाहती हूँ गाइस कि आगे भी आप लोग मेरी सीरीज को इतना ही प्यार दे। Back to the Stranger Thing, जहाँ पे सीजन फोर के वॉल्यूम वन के लास्ट एपिसोड में हमें पता चला था कि एल ने किसी को भी नहीं मारा था, बल्कि इन सब के पीछे हेनरी था, जिसे एल ने अपनी पावर्स के थ्रू अपसाइड डाउन वर्ल्ड में भेज दिया था। वहाँ पे रह रह के हेनरी पूरी तरीके से एक बड़े से मॉन्स्टर में बदल चुका था। और इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर एट की शुरुआत होती है, जहां पर हम एल को देखते हैं अपसाइड डाउन वर्ल्ड का दरवाजा बंद होने के बाद में वो अपने आप क्लोज भी हो गया था। हेनरी यहाँ से जा चुका था और पलटने के बाद उसे अपने पापा यानी कि डॉक्टर ब्रैनर दिखाई देते हैं। डॉक्टर ब्रैनर को तो कुछ पता नहीं था कि यहाँ पे हुआ क्या है, इसी कारण वो एल को कहते हैं कि ये क्या किया तुमने।
लेकिन एल ने अपनी पावर्स का इतना ज्यादा इस्तेमाल कर लिया था कि वो बच्ची भी होश में नहीं थी। डॉक्टर ब्रैनर को कुछ समझाती उससे पहले ही वो बेहोश होकर गिर गई थी। डॉक्टर ब्रैनर जब हेनरी को अपने पास लेकर आए थे तो उसकी पावर्स के बारे में पता चलने के कारण उसके हाथ पे वो जीरो जीरो वन लिख देते हैं और उसे अपने बच्चे के जैसे ही बड़ा करने लगते हैं। असल के अंदर ये सारी चीजें वैकना नैन्सी को दिखाना चाह रहा था। स्टीव यहाँ पर अपसाइड डाउन वर्ल्ड के अंदर नैन्सी को होश में लाने की कोशिश कर रहा था। बाकी सारे बच्चे भी पैनिक होके वैकना के कंट्रोल से नैन्सी को निकालने के लिए उसका फेवरेट सॉन्ग ढूंढ रहे थे। यहाँ नैन्सी अपनी जान बचा के लैब के अंदर से बस भाग रही थी। वैकना उसे कंट्रोल करके एक चेयर के ऊपर बिठा देता है और उसे कहता है कि ये सारी बातें जाके तुम्हें एल को बतानी है, आज तुम वो देखोगी जो कि अब जाके तुम लोगों के साथ में होने वाला है। नैन्सी उससे नहीं डरती है और उसे कहती है कि तुम कुछ भी नहीं हो, मैं यहाँ से चली जाऊंगी। लेकिन तब वैकना कहता है कि तुम्हें तो अभी आगे बहुत कुछ देखना है। वैकना नैन्सी को कई सारे विजन्स दिखाता है कि कैसे हॉकिंस बर्बाद हो रहा है, वो एल को मार देगा। इसी के साथ में हॉकिंस के अंदर अपसाइड डाउन वर्ल्ड के दरवाजे खुल जाएंगे, इनमें से कोई भी दोस्त नहीं बचेगा। वैकना अपना मिशन पूरा कर लेगा और ये सारी चीजें जाके नैन्सी को एल को बतानी थी। इसी के साथ में वापस से नैन्सी होश में आ जाती है और सीधा स्टीव की गोद में आके गिरती है। सीन यहाँ रशिया की जेल में शिफ्ट होता है, जहाँ पर डेमोगॉर्गन बाहर निकलने के बाद में एक के बाद एक सबको बुरी तरीके से मार रहा था। यहाँ डिमित्री अंदर बैठे हुए डॉक्टर से पूछता है कि यहाँ से बाहर निकालने का रास्ता क्या है। सेम टाइम पे जॉयस हॉपर के हाथ पे पट्टी बांध रही थी क्योंकि उसके हाथ पे भी डेमोगॉर्गन ने अटैक किया था। ये दोनों साथ बैठ के बहुत खुश थे और अपने पुराने टाइम को याद करने लगते हैं कि कैसे एक टाइम के लिए तो दोनों ने होप छोड़ दी थी, लेकिन फिर भी इन्हें अपने दिन याद आते हैं। मरी यहाँ पे कैमरा के अंदर देखता है कि कैसे ये रशियंस इस डेमोगॉर्गन को मारने की कोशिश कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ बंदूकों की मदद से। अब भला इन रशियंस को कौन समझाए कि डेमोगॉर्गन बंदूक से मरने वाली चीज नहीं है। ऊपर से आने वाली आवाज हॉपर को अट्रैक्ट करती है कि बस वो ऊपर जाके देखे कि आखिर क्या चीज है। डॉक्टर्स मना करते हैं कि तुम ऊपर मत जाओ, ऊपर बहुत ज्यादा खतरा है, लेकिन बात नहीं मानते हुए हॉपर सीधा ऊपर पहुंच जाता है जहाँ पे उसे एक स्ट्रेचर पे डेमोगॉर्गन आधा खुला हुआ मिलता है। रशियंस उसके ऊपर टेस्ट कर रहे थे कि आखिर वो है क्या चीज। टेस्ट करने तक ठीक था, लेकिन लैब के अंदर जाने पे हॉपर और उसकी पूरी टीम को दिखाई देता है कि एक्सपेरिमेंट करने के लिए ये डेमोगॉर्गन की एक पूरी फैमिली को उठा के ले आए। ये रशियन सच में पागल वागल हो गए थे जो इतने सारे डेमोगॉर्गन्स को एक साथ उठा के ले आए। शायद इन लोगों को पता नहीं था कि ये डेमोगॉर्गन कर क्या सकता है। और इन सब लोगों का दिमाग तो तब खराब होता है जब इन लोगों की आंखों के सामने कंटेनर के अंदर पार्टिकल्स घूम रहे थे और ये पार्टिकल और किसी के नहीं बल्कि माइंड फ्लेयर के पार्टिकल्स थे। तब जाके हॉपर के मुंह से निकलता है कि रशियंस आखिर करना क्या चाहते हैं। वहीं से इन लोगों को यहाँ से भागने का एक रास्ता भी मिल जाता है। यहाँ पर हम एल को देखते हैं जिसे कि एक विजन में से उठाया जा रहा था, यानी कि वही विजन जिसके अंदर उसे सब कुछ पता चल चुका है। डॉक्टर ब्रैनर बताना शुरू करते हैं कि वो इंसिडेंट इतना ज्यादा बुरा था जहाँ पे तुमने अपनी पूरी पावर्स का यूज कर लिया था। उस स्ट्रोक के बाद में तुम्हारे पास ना तो अपनी पावर्स थी और ना ही तुम्हें कुछ याद था। उस दिन के बाद तुम्हें कुछ भी याद नहीं रहा कि आखिर तुमने किया क्या था। तब जाके हमने तुम्हारी पावर्स को वापस डेवलप किया, वापस से तुम्हारी मेमोरी बिल्ड होना शुरू हुई। यहाँ पे डॉक्टर ब्रैनर एल को कहते हैं कि जिस टाइम तुम अपने पावर्स का यूज कर रही थी तब उसके बाद मैंने वहां आके देखा, उस समय तुमने हेनरी को मारने के साथ में एक काम और किया था, दूसरी दुनिया का तुमने दरवाजा खोल दिया था और मुझे विश्वास था कि हेनरी अभी भी उस अपसाइड डाउन वर्ल्ड के अंदर जिंदा है। उसके कुछ टाइम बाद में तुमने वापस से अपनी पावर्स का यूज किया और अपसाइड डाउन वर्ल्ड के दरवाजे को बिल्कुल पूरी तरीके से खोल दिया। कई बार डॉक्टर ब्रेनर हेनरी को ढूंढने के लिए उसके अंदर तक भी जाते थे और साथ ही साथ एल को भी भेजते थे। तब जाके ओवंस आता है और एल को एक फाइल दिखाता है और हेनरी के मर्डर के पैटर्न बताता है कि कैसे हेनरी वापस आ गया है और लोगों को मार रहा है। अब तक वो तीन लोगों को मार चुका है और उसके पैटर्न बिल्कुल पहले जैसे ही हैं, लोगों के हाथ पैर तोड़ देना और उनकी आंखें बाहर निकाल लेना। डॉक्टर ब्रेनर ये तक भी बताते हैं एल को कि तुम्हारे दोस्त इस टाइम खतरे में हो सकते हैं क्योंकि वो लोग भी उनसे लड़ने की कोशिश कर रहे हैं और अब तुम्हारा काम यही है कि तुम्हें थोड़ा सा और तैयार होके हेनरी को रोकना है क्योंकि तुम्हारे साथ में, तुम्हारे दोस्तों के साथ में पूरा हॉकिंस खतरे में है। हेनरी यहाँ पे लोगों को मार के अब खुद के दरवाजों को खोलना चाहता है। इसका मतलब है कि वो अपसाइड डाउन वर्ल्ड से हमारी दुनिया के अंदर तक आना चाहता है। वो एक ऐसे डैम को तोड़ देगा जो कि हमारी दुनिया और अपसाइड डाउन वर्ल्ड के बीच के अंदर का डैम है। अपने दोस्तों का नाम सुनते ही एल वहाँ से खुद के दोस्तों को देखने के लिए चली जाती है, लेकिन जाने से पहले वो एक बार खुद की पावर्स का यूज करती है। एल यहाँ पर जो नीना प्रोजेक्ट का इतना बड़ा टैंकर रखा था उसे अपनी पावर से उठा के देखती है और एल को पता चल जाता है कि उसकी पावर सब वापस आ चुकी है और अब वो अपनी पावर्स को यूज भी कर सकती है। यहाँ हम जॉनथन आर्गिल, विल और माइक को देखते हैं और इन सभी को लग रहा था कि ये लोग रास्ता भटक चुके हैं। यहाँ पे माइक अभी भी डरा हुआ था कि कहीं एल को कुछ हो ना जाए। तब उसे विल समझाता है कि एल तुम्हें छोड़ के कहीं भी नहीं जाएगी, एल तुम्हें हमेशा से प्यार करती थी। इसी के साथ में विल माइक को एक पेंटिंग भी दिखाता है जिसके अंदर चार वॉरियर्स थे जो कि एक डेमोगॉर्गन से फाइट कर रहे थे और उसके अंदर एक हार्ट बना हुआ था। विल बताता है कि ये उसे एल ने बनाने के लिए कहा है। विल कहता है कि एल तुम्हें हमेशा से प्यार करती थी और आगे भी तुम्हें प्यार करती रहेगी। तुम हमारी ग्रुप के लिए एक बहुत बड़े मोटिवेशन हो, सब तुमसे प्यार करते हैं, तुम ग्रुप का हार्ट हो। असल के अंदर गाइज यहाँ पे एक बहुत बड़ा प्लॉट रिवील होता है कि विल जो कि है वो माइक को पसंद करता है। बचपन से लेके आज तक विल हमेशा माइक के साथ साथ में रहा करता था। आप लोगों ने गाइज अगर एक सीन नोटिस किया होगा कि एयरपोर्ट पे माइक जब एल के साथ था तो विल को बहुत बुरा लग रहा था और ये सारी चीजों को अब अगर हम ज्वाइन करते हैं कि विल को माइक के साथ गेम खेलना पसंद था और उसे हमेशा देखना पसंद था, इन सब चीजों से रिवील हो जाता है कि विल का कैरेक्टर यहाँ पे लड़कों को पसंद करने का बताया गया है। हालांकि इसमें कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन 1984 के टाइमलाइन के अकॉर्डिंग ये चीज इतनी नॉर्मल भी नहीं थी। विल अपनी सारी फीलिंग एल का नाम लेकर बता रहा था। वो सब कुछ बोल देता है और कहता है कि एल हमेशा तुम्हारे साथ ही रहेगी। माइक कहता है कि वो तो टेंशन नहीं है, असल के अंदर प्रॉब्लम मेरे अंदर है। एल में इतनी पावर्स है, वो इतनी स्मार्ट लड़की है कि अगर वो मुझसे कंपैरिजन करेगी तो मैं तो उसके सामने कुछ भी नहीं हूँ, तो हो सकता है वो मुझे छोड़ के चली जाए। अब गाइस ये सारा कन्वर्सेशन जॉनथन देख रहा था अब आखिर भाई तो भाई होता है और जॉनथन को अपने भाई विल के बारे में पता चल जाता है। यहाँ पर हम एल को देखते हैं जो कि अब खुद के कमरे के अंदर जाके वॉइड में जाने की कोशिश करती है ताकि वो अपने दोस्तों को देख सके। यहाँ पर हम देखते हैं कि नैन्सी सबको बता रही थी कि कैसे वेक्ना ने उसे अपने विजन्स में जाकर सब कुछ दिखाने की कोशिश करी कि वो हॉकिंस को बर्बाद करना चाहता है। उसके सामने एक घड़ी भी थी जो कि चार बार बज रही थी। मैक्स ये बात सुनते ही कहती है कि मैंने भी यही चीजें देखी थी। इन सब लोगों को समझ में आता है कि वो चार लोगों को मारना चाहता है। इस बात का गाइस लॉजिक ये है कि वेक्ना चार दरवाजे खोलना चाहता है। तीन लोगों को मार के उन तीनों की जगह पे तीन दरवाजे भी खुल चुके हैं और अब आखिरी बारी चौथे इंसान की है, उसके मरते ही चौथा दरवाजा भी खुल जाएगा। इन सभी लोगों को वेक्ना से फाइट तो करनी थी, इसी के कारण नैन्सी कहती है कि वो अकेली जाके लड़ेगी। यहाँ सेम टाइम मैक्स एल से कांटेक्ट करने की कोशिश करती है। हॉकिन से ये लोग कैलिफोर्निया में कॉल भी करते हैं, लेकिन जॉयस के घर पे इस टाइम ना तो कोई था और ना ही कोई कॉल को पिक कर रहा था। तो आखिर ये सब लोग कहाँ गए थे इसके बारे में इन लोगों को कुछ भी नहीं पता था, लेकिन एल ये सब कुछ वॉइड में जाके देख रही थी। यहाँ नैन्सी के जाने के कारण उसे बाकी सब लोग मना कर देते हैं कि तुम अकेली इतनी स्ट्रांग नहीं हो कि तुम जाके वेक्ना से फाइट कर सको। रॉबिन कहती है कि वो किस टाइम किसे मार रहा है इसके बारे में जब किसी को पता नहीं चला तो अब वो हम सब लोगों को बहुत इजीली मार सकता है। यहाँ डस्टिन कहता है कि वेक्ना जिस तरीके से लोगों को मार रहा है, उनके दिमाग के अंदर घुस रहा है, ये कई सारे सिमिलर चीजें एल के अंदर भी है। एल भी लोगों के दिमाग के अंदर जा सकती है और वॉइड में जाके वो सब कुछ पता लगा सकती है, इवन पुरानी यादों में भी जा सकती है। तो यही चीज तो वेक्ना भी कर रहा है, वो भी लोगों के दिमाग में जाके उनके पुराने ख्याल देख रहा है। अगर एल के पास पावर्स है तो उसके पास में वीकनेस भी है, इसका मतलब कि सेम टाइम पे वेक्ना के पास में भी वीकनेस है। एल जिस टाइम पे वॉइड के अंदर जाती है तो उसकी बॉडी वहीं रहती है, लेकिन मेंटली वो कहीं और होती है। सेम टाइम पे ये लोग वेक्ना के साथ भी कर सकते हैं। अगर वो किसी के दिमाग में जा रहा है तो फिजिकली वो अपसाइड डाउन वर्ल्ड में ही मिलेगा और मेंटली वो किसी दूसरी दुनिया में होगा। तब ये लोग यही प्लानिंग करते हैं कि वेक्ना जिस टाइम पे वॉइड में रहेगा ये लोग जाके उसी टाइम उसे डिस्ट्रॉय करेंगे, लेकिन इन्हें ये नहीं पता कि वेक्ना अब किस टाइम पे किसी अगले शिकार को ढूंढने वाला है। मैक्स बीच में बोल पड़ती है कि अब उसे पता है कि अगला कौन मरने वाला है। अभी तक भी मैक्स को पता चल रहा था कि उसके अंदर कुछ ना कुछ अलग चीजें हो रही है। उसे महसूस होता है कि वेक्ना हर समय उसका ध्यान रख रहा है, यानी कि अगला शिकार मैक्स ही थी। मैक्स कहती है कि उसे पता है कि वेक्ना उसे ही मारेगा, लेकिन वो जिस तरीके से पहले बची थी वो इस बार भी बच सकती है। ये लोग उसे मिलके पागल बनाने की कोशिश कर रहे थे कि वेक्ना आए उसके दिमाग में और वहां से उसे ले जाए, पीछे से जाके सारे लोग मिलके वेक्ना को मार दे और उस टाइम पे मैक्स बस गानों की मदद से वहां से भागती रहेगी। ये सारी इन सब लोगों की प्लानिंग थी। मैक्स कहती है कि तुम लोगों को बस वेक्ना को मारना ही है, अगर तुम लोग चूक गए तो मानो कि मैं भी मर जाऊंगी। सेम टाइम पे ये बातें जब एल सुनती है तो उसे पता था कि ये लोग उसे मार ही नहीं सकते, इसका मतलब है कि ये लोग बड़े खतरे में हैं। जिसके बाद सीन यहाँ रशिया के अंदर शिफ्ट होता है। हॉपर को यहाँ पे बाहर जाने का एक रास्ता मिल चुका था।
एक साथ में सारे लोग बाहर भी जा चुके थे। ये लोग एक ट्रक की मदद से जब भाग रहे थे तो सारे लोग इनके ऊपर शूट भी करते हैं, लेकिन तब तक ये जान बचा के बाहर निकल गए थे। तब हॉपर को याद आता है कि यूरी उन लोगों को यहाँ से बाहर लेके जाने वाला था, जैसा कि उसने जॉयस और मरी के साथ में डील करी थी। लेकिन यूरी का यहाँ पे अभी भी दिमाग घुमा हुआ था। वो हॉपर को अभी भी पैसों के बारे में कहता है कि अगर तुम मुझे पैसा दोगे तो मैं तुम्हारा अभी भी काम कर दूंगा। ये चीज सुनकर डिमित्री भड़क जाता है और कहता है कि अगर तुझे जिंदा रहना है और यहाँ से बचना है तो तुझे बताना ही पड़ेगा कि आखिर तेरा प्लेन कहाँ पर खड़ा है। यहाँ दूसरी तरफ इन सारे बच्चों को ये पता था कि इन लोगों को वैकना को मारना ही है, साथ में जितने भी फ्लाइंग डेमोगॉर्गन है उन सबको भी रोकना है, लेकिन इन सब चीजों के लिए इन्हें वेपन्स की जरूरत थी। एडी जैसा भी था लेकिन उसके पास सारे जुगाड़ थे। इसी के कारण हॉकिंस की वो एक ऐसी जगह बताता है जहाँ पर इन लोगों को वेपन्स लीगल तरीके से मिल सकते हैं, जिसका नाम वॉर जोन था। ये लोग प्लानिंग करते हैं कि वहाँ पे जाएंगे और काफी सारे हथियार चुरा के बस भाग जाएंगे। इसी के कारण एडी अपने ही घर की तरफ जाता है जहाँ पे काफी सारे ट्रेलर्स में लोग रहते थे। वो ऐसे ही एक बड़ी सी वैनिटी वैन चुरा लेता है और बस स्टीव को कहता है कि यहाँ से जितना जल्दी हो सके उतनी तेज चलाओ गाड़ी। दूसरी तरफ हम एल को देखते हैं जिसे अब अपने दोस्तों को बचाना था। इसी कारण वो डॉक्टर ओन्स को कहती है कि मुझे यहाँ से जाना है, आप लोगों ने कहा था कि अगर मेरे पास मेरी पावर्स आ गई तो मैं यहाँ से जा सकती हूँ। डॉक्टर ओन समझाने की कोशिश करते हैं एल को कि तुम अभी पूरी तरीके से तैयार नहीं हो। तभी डॉक्टर ब्रैनर पीछे से आके बताते हैं कि तुम इस टाइम तो यहाँ से जा ही नहीं सकती हो। वैकना इतने टाइम से अपसाइड डाउन वर्ल्ड में रह रहा था, इतने सालों से न जाने वो कितना ज्यादा पावरफुल हो चुका होगा। उसे अंडरस्टिमेट करने के बारे में सोचना भी मत। उसके पास कितनी सारी पावर्स है और तुम्हारे पास पावर जस्ट अभी अभी आई है, तुम उससे लड़ ही नहीं सकती हो। लेकिन एल को तो बस अपने घर पे यानी कि हॉकिंस जाना था अपने दोस्तों के पास में। तब डॉक्टर ओन्स भी यहाँ एल की मदद करते हैं और कहते हैं कि अब ये इसके ऊपर छोड़ देना चाहिए कि इसे क्या करना है, इसे अपने दोस्तों के पास रहना है या फिर इसे यहाँ रहना है। डॉक्टर ओन्स अब एल की मदद करना चाहते थे, इसी कारण वो एल को कहते हैं कि तुम्हें यहाँ से मैं लेकर जाऊंगा। हम यहाँ पे स्टीव को देखते हैं जो कि नैन्सी के साथ ही बैठा था। स्टीव यहाँ पे नैन्सी को अपने सपने के बारे में बताता है कि कैसे वो एक बहुत अच्छी लाइफ चाहता है जहाँ पर वो अपने छह बच्चों के साथ में वेकेशन पे जाना चाहता है। लेकिन उस वेकेशन के अंदर जो उसके बच्चों की मॉम थी वो और कोई नहीं बल्कि नैन्सी है। नैन्सी का जॉनथन के रिलेशनशिप के अंदर काफी बड़ा गैप हो चुका था, इसी के कारण नैन्सी भी अब थोड़ा स्टीव की तरफ ध्यान देने लगी थी। यहाँ ल्यूकस भी जब मैक्स के पास आके बैठता है तो उसे बात करता है कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं तुम्हारा साथ नहीं छोड़ूंगा। मैक्स कहती है कि वैकना उन्हीं लोगों को पकड़ता है जिनके पास्ट में कुछ बुरी मेमोरीज हुई हो और वो उन मेमोरी से बाहर नहीं निकल पाए हो, तो मैं बस इस बार खुद का ध्यान रखूंगी, अच्छे अच्छे गाने सुनूंगी और अच्छी अच्छी मेमोरीज को याद करूंगी, उन सारे पलों को जो कि मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तब ल्यूकस कहता है कि क्या उन मेमोरीज में मैं भी हूँ? तो मैक्स कहती है कि हाँ, उनमें तुम भी हो। यहाँ हम हॉपर और बाकी सब लोगों को देखते हैं जो कि यूरी के चर्च पे पहुंच चुके थे। इन लोगों को अंदर खाने के साथ में और काफी सारे वेपन्स भी मिलते हैं, लेकिन यहाँ पे सबसे पहले इम्पोर्टेंट काम तो इन लोगों को प्लेन देखने का था। यहाँ पे प्लेन की बजाय एक बहुत छोटा सा चॉपर था।
ये चीज देखते ही सारे के सारे एक साथ भड़क जाते हैं कि यूरी ने इन लोगों को झूठ बोला, ये चॉपर आखिर कैसे कैलिफोर्निया तक पहुंच पाएगा, ये चॉपर तो यहाँ से उड़ के थोड़ी दूर भी नहीं जा पाएगा। तब यहाँ पे यूरी बड़ी बड़ी बातें करने लगता है कि उसने इस चॉपर को पहले भी चलाया है, ये बहुत अच्छी तरीके से उड़ता है और बस थोड़ी सी मरम्मत के बाद ये ठीक हो जाएगा। जॉयस इतना गुस्सा होने के बाद में कहती है कि इससे तो कुछ नहीं हो पाएगा। वो हॉपर को कहती है कि हम डॉक्टर ओन से मदद ले सकते हैं, वो जरूर हमें बचा लेंगे। जब दिमित्री रशियंस को कॉल करता है कि उन्हें यूनाइटेड स्टेट के अंदर कॉल कनेक्ट करना है तो वो बस नंबर दे के कॉल को रख देता है और उन लोगों को समझाता है कि सामने से जवाब कितने दिनों में आ सकता है इसके बारे में कोई नहीं कह सकता, पाँच घंटे या पाँच दिन, क्योंकि ये सारे कॉल रशियंस रिकॉर्ड करती है। अगर उन लोगों को कुछ सही लगता है तो ही वो हम लोगों का कॉल बैक करवा पाएगी। हॉकिंस में सारे बच्चे वॉर जोन के अंदर पहुंच चुके थे, जहां पर तो मानो लोगों का मेला लग रखा था कि वेपन्स को कोई चोरी छुपे नहीं खरीद रहा है। यहाँ पर हम रॉबिन को देखते हैं जिसके सामने एक लड़की खड़ी थी और रॉबिन उस लड़की को बहुत पसंद करती थी, लेकिन उस लड़की का बॉयफ्रेंड यहाँ होने से रॉबिन को बहुत बुरा लगता है और वो यहाँ से चली जाती है। नैन्सी जब यहाँ पर गन्स ले रही थी तभी यहाँ पे जेसन पहुंच जाता है, जो कि नैन्सी के और पास आके पूछता है कि तुम्हारा भाई आखिर माइक कहाँ पर है, क्या वो हेलफायर ग्रुप के साथ में है। नैन्सी इन सारी चीजों के लिए मना कर देती है और कहती है कि मुझसे दूर रहो। एरिका जब ये चीज देख लेती है तो भाग के बाकी लोगों को कहती है कि हमें यहाँ से जल्द ही जाना चाहिए। जेसन नैन्सी को डरा चुका था कि अगर एडी उसके हाथ में आ गया या फिर उसके भाई अगर हाथ में आ गए तो वो जिंदा नहीं बचेंगे। दूसरी तरफ जॉनथन को लग रहा था कि ये लोग बस एक ही रास्ते पे बार बार घूम रहे हैं और शायद सूजी ने इन लोगों को कोई गलत रास्ता बताया है, इसीलिए ये लोग गाड़ी रोक के वापस से मैप को देखने लगते हैं। आर्किल को बताया गया था कि यहाँ पर अगर कोई भी दरवाजा, कोई भी घर, कोई भी लैब दिखाई दे तो सबसे पहले बताना, लेकिन उसे ऐसा तो कुछ नहीं दिखाई देता कि कोई नीना नाम की औरत या आदमी घूम रहा हो, लेकिन जमीन पे उसे टायर्स के निशान जरूर दिखाई देते हैं और वो भी बहुत बड़े बड़े टायर्स। सबको पता चल चुका था कि आगे जाने का रास्ता क्या होगा। सेम टाइम पे हम आर्मी को भी देखते हैं जो कि नेवाडा के अंदर पहुंच चुकी थी। डॉक्टर ओन्स यहाँ पे मदद के लिए हॉकिंस में कॉल करते हैं कि वो जल्द ही वहाँ पर पहुंचने वाले हैं। एल भी यहाँ से भागने वाली थी, लेकिन तभी डॉक्टर ब्रैनर वहाँ पर आके दरवाजे को बंद कर देते हैं। तब यहाँ पे एल का सारा गुस्सा फूट जाता है और वो डॉक्टर ब्रैनर को कहती है कि इतने टाइम तक मुझे लगा था कि मॉन्स्टर मैं हूँ, बल्कि मॉन्स्टर मैं नहीं हेनरी था, और हेनरी भी नहीं बल्कि आप है। आपने हेनरी को यहाँ पर रखा, आपने उसके साथ बुरा बर्ताव किया और हेनरी जब इतना मॉन्स्टर बन चुका था तब भी आपने उसे रोकने की कोशिश नहीं करी। जब वो अपसाइड डाउन वर्ल्ड के अंदर चला गया तब भी आपको होप थी कि वो जिंदा होगा और उसी को ढूंढने के लिए आपने मुझे अपसाइड डाउन वर्ल्ड में भेजा था, तब जाके मुझे डेमोगॉर्गन्स मिले थे। ना तो कभी मैं अपसाइड डाउन वर्ल्ड में जाती, ना कभी मुझे डेमोगॉर्गन्स मिलते और ना ही वहाँ का कोई दरवाजा खुलता। डॉक्टर ब्रैनर खुद को सही साबित करने के लिए बहुत सारे एक्सक्यूजेस देते हैं, लेकिन एल को समझ में आ चुका था कि इस बार डॉक्टर ब्रैनर की गलती है और वो कहती है कि मैं अब मेरे दोस्तों को बचाने के लिए जाऊंगी और अब अगर मुझे किसी ने भी रोका तो वो मारा जाएगा, फिर चाहे वो आप भी क्यों ना हो। एल जब जाने लगती है तो उसी टाइम डॉक्टर ब्रैनर उसे बेहोशी का इंजेक्शन लगा देते हैं।
एल को इतना ज्यादा गुस्सा आता है कि वो डॉक्टर ब्रैनर को उठा के सीधा नीना टैंक के ऊपर लगा देती है, लेकिन इंजेक्शन के असर से उसकी पावर्स भी कमजोर होने लगती है और वो भी वहाँ गिर जाती है। इसी के कारण डॉक्टर ब्रैनर भी वहाँ से बाहर आ जाते हैं। यहाँ दूसरी तरफ हम हॉकिंस में देखते हैं जो कि अपसाइड डाउन वर्ल्ड के अंदर वेक्ना से लड़ने के लिए अपनी तैयारियां कर रहे थे। हमें यहाँ पे डस्टिन और एडी का बॉन्ड बहुत ज्यादा अच्छा दिखाया जाता है। गाइस लास्ट सीजन में आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि डस्टिन का स्टीव के साथ में भी बहुत अच्छा बॉन्ड था और सेम इस सीजन के अंदर उसका एडी के साथ बहुत अच्छा बॉन्ड दिखाया गया है। एरिका और ल्यूकस भी मिलकर वेपन्स बना रहे थे। यहाँ पर इसी टाइम स्टीव रॉबिन से उसी लड़की के बारे में बात करता है, लेकिन रॉबिन कहती है कि ये टाइम इस टॉपिक पे बात करने का नहीं है कि अभी इन लोगों का मेन फोकस वेक्ना होना चाहिए और न जाने रॉबिन को ऐसे क्यों फीलिंग आ रही है कि कहीं ये इस बार हार ना जाए, कहीं कुछ चीजें गलत ना हो जाए। बस ये होप करती है कि सारी चीजें अच्छे से हो जैसा इन लोगों ने सोचा है। यहाँ एल की जब आंखें खुलती है तो उसके गले पे एक बेल्ट था जो कि डॉक्टर ब्रैनर ने लगाया था और वो नहीं चाहता था कि एल यहाँ से भाग जाए और हेनरी से अकेले लड़ने के लिए जाए। वो एल को ये भी बताता है कि अगर तुम यहाँ से बाहर निकली तो वो डॉक्टर ओवंस को मरवा देंगे। डॉक्टर ब्रैनर एल को ये भी कहते हैं कि ये सब कुछ वो एल के लिए ही कर रहे हैं, वो उसे बहुत प्यार करते हैं और वो बस उसे खतरे में नहीं देखना चाहते। तभी सेम टाइम पे इस जगह के सायरन बजने लगते हैं क्योंकि यहाँ पे घुसपैठी आ चुके थे। असल के अंदर यूएस आर्मी नेवाडा तक पहुंच चुकी थी और इन सब लोगों का मेन गोल एल को मारने का था। अंदर आते ही ये आर्मी हर किसी को मारती जा रही थी, फिर चाहे वो सोल्जर हो चाहे डॉक्टर हो, वो लोग किसी को नहीं देख रहे थे। एल के बेहोश होने के कारण डॉक्टर ब्रैनर उसे गोदी में उठा के वहीं से भागने लगते हैं। जनरल को तभी वहाँ पे डॉक्टर ओन्स मिल जाते हैं और वो पूछने लगते हैं कि बताओ आखिर एल कहाँ पर है। तब तक डॉक्टर ब्रैनर एल को लेके दूसरे रास्ते से ऊपर तक पहुंच चुके थे, लेकिन ऊपर पहले से ही एक चॉपर था जहाँ पर एक सोल्जर सबको शूट करता जा रहा था। बाहर सारे के सारे डॉक्टर्स जो भी भागे थे सब मारे गए। इस बीच में डॉक्टर ब्रैनर को भी एक शूट लग चुका था और इस टाइम पे वो एल को बचाने की कोशिश कर रहे थे। गाइस लग तो ऐसा रहा था कि डॉक्टर ब्रैनर बहुत अच्छा आदमी है और एल के कारण उसने गोलियां खा ली। अब निशाने पे एल थी। ये सोल्जर्स जनरल से पूछते हैं कि क्या हम उसे मार दें। सेम टाइम पे इन्हें एक सिविलियंस की गाड़ी भी दिखाई देती है। तब यहाँ पे ओवंस जनरल को कहता है कि उसे मत मारो, मैं उसे कोमा में डाल सकता हूँ। अगर उसके कोमा में जाने के बाद भी मर्डर नहीं रुकते हैं तो इसका मतलब है कि एल किसी को भी नहीं मार रही है, इसके कारण इस बच्ची को मारने की जरूरत नहीं है। और अगर ऐसा ही हुआ तो तुम लोगों को एल की जरूरत पड़ेगी क्योंकि हॉकिंस खतरे में है। जनरल ओवंस की कोई बात नहीं मानता और ऑर्डर दे देता है एल को मारने की। इतनी देर के अंदर जोनाथन की गाड़ी भी यहाँ ऑलमोस्ट पहुंचने ही वाली थी। सोल्जर का निशाना एल पे था, लेकिन एल तब तक खड़ी हो चुकी थी और उसके बाद अपनी पावर्स चॉपर के ऊपर दिखाने लगती है। पूरा चॉपर हिलने लग जाता है और एक टाइम के बाद एल की पावर्स इतनी ज्यादा थी कि वो चॉपर के चीथड़े उड़ा देती है। गाइस ये सीन बहुत ही शानदार तरीके से शूट किया गया है। आप अगर इस ब्लास्ट को देखेंगे तो आपको खुद को पता चलेगा कि ये सीन बहुत ही अच्छी तरीके से लिया गया है।
एल को अपने दोस्त मिल चुके थे, माइक आते ही उसे गले से लगा लेता है और बाकी लोग भी एल से मिलते हैं। तब एल के गले से उसका बेल्ट खुल जाता है जो कि डॉक्टर ब्रेनर ने खोला था। एल यहाँ पे वापस से अब डॉक्टर ब्रेनर के पास जाती है और डॉक्टर ब्रेनर बोलते हैं कि बेटा मैं हमेशा से तुम्हारा अच्छा चाहता था, मैं तुम्हें बस बचाना चाहता था, तुम मेरी बेटी जैसी थी। लेकिन एल अभी भी डॉक्टर ब्रेनर से गुस्सा थी कि डॉक्टर ब्रेनर ने एल का बस इस्तेमाल किया है। डॉक्टर ब्रेनर कहते हैं कि मैं तुम पे बहुत प्राउड फील करता हूँ, तुम हमेशा अच्छा काम ही करोगी, बस तुम ये बताओ कि तुम्हें मुझ पे बिलीव है या नहीं है। लेकिन एल बस गुड बाय पापा कह के वहाँ से चली जाती है। डॉक्टर ब्रेनर जाते हुए भी बस एल की गाड़ी को ही देख रहे थे। यहाँ पे एल गाड़ी में बैठते ही अपने दोस्तों को कहती है कि हमें हॉकिंस जाना होगा, अगर हम लोग लेट हुए तो बहुत ज्यादा देर हो जाएगी, सब मारे जाएंगे। और तभी सीन शिफ्ट होता है बाकी लोगों पे, यानी कि सब मारे जाएंगे में मतलब था गाड़ी में बैठा हुआ हर एक इंसान। सब डरे हुए थे क्योंकि इन लोगों को अपना प्लान एग्जीक्यूट करना था, नहीं पता था कि वो सक्सेसफुल होंगे या नहीं होंगे। गाड़ी से तीन लोग उतरते हैं, मैक्स, ल्यूकस और एरिका। ये तीनों विक्टर के घर के बाहर थे, यानी कि मैक्स विक्टर के घर के अंदर जाके उसे अपने आप को बुलाने के लिए मजबूर करने वाली थी। और इसी के साथ गाइस ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। वॉल्यूम टू और इस सीजन के लास्ट एपिसोड में बहुत सारी चीजें हैं गाइस, तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से उसी एपिसोड में। तब तक के लिए टाटा। स्ट्रेंजर थिंग के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे एल को बनाने वाला इंसान जिसे वो अपना पापा कहती थी वो अब मारा गया है। बाकी सारे बच्चे वैकना को मारने के लिए अलग अलग प्लान बना के निकल चुके थे। इसी के साथ में मैक्स, ल्यूकस, एरिका विक्टर के घर के बाहर खड़े थे प्रेजेंट वर्ल्ड के अंदर। इसी सारी कंटिन्यूटी के साथ में वॉल्यूम टू का आखिरी एपिसोड और सीजन फोर्थ का भी आखिरी एपिसोड की शुरुआत होती है, जहां पर हम यूरी को देखते हैं इस चॉपर को स्टार्ट करते हुए। लेकिन इसने यहाँ पर एक चालाकी कर दी थी। इसने इस चॉपर का एक छोटा सा बोल्ट अपने पास में रख लिया था। अब अगर इंजन का एक हिस्सा बाहर निकल जाएगा तो इंजन अच्छी तरीके से काम नहीं करेगा और वो अलग तरीके से आवाज निकालेगा। ये बात दिमित्री और मरी को पता चल चुकी थी, इसी के कारण वो भागते हुए यूरी के पास आते हैं। लेकिन यूरी यहाँ पे एक्सप्लेनेशन देता है कि उसे अच्छी तरीके से पता है कि कैसी आवाज आती है जब चॉपर को चलाया जाता है। दिमित्री और मरी को साफ पता था कि यूरी इस चॉपर को खराब भी कर सकता है। तब हम यहाँ पे हॉपर और जॉयस को देखते हैं, जिन्होंने काफी दिनों से अपने कपड़े वगैरह नहीं बदले थे। ये जब अपने कपड़े बदलने जाते हैं तब जॉयस को हॉपर के पास जाने की इच्छा करती है। हॉपर के पास जाने पे वो देखती है कि हॉपर की पूरी बॉडी पे बहुत सारे निशान हैं और ये सारे गिफ्ट्स रशियन के पुलिस वालों ने हॉपर को दिए हैं। इतना बुरी तरीके से मारा है कि अब तक भी हॉपर के बॉडी से निशान नहीं गए हैं। साथ ही साथ उसका पूरा हाथ भी इंजर्ड था क्योंकि एक डेमो डॉग ने हॉपर के हाथ को भी काटा था। जॉयस बैठती है और हॉपर की पट्टी करती है। इन दोनों का एक अच्छा सा मूवमेंट होता है। ये दोनों अपने डेट के बारे में बात करते हैं कि कैसे ये दोनों साथ जाएंगे, खूब सारा खाना खाएंगे और बहुत अच्छी अच्छी बातें करेंगे। गाइस जो चीज अब तक पहले के सीजन्स में भी हो सकती थी, लेकिन वो चीज फोर्थ सीजन के सबसे लास्ट एपिसोड में दिखाया गया, यानी कि हॉपर और जॉयस को नजदीक आते हुए। इन दोनों की केमिस्ट्री बहुत पहले से चल रही थी और तभी एकदम से फोन कॉल आता है। ये वही फोन कॉल है जो कि दिमित्री ने रशिया से यूएस के अंदर मदद मांगने के लिए किया था। दूसरी तरफ स्टीव, रॉबिन और नैन्सी एडी और जस्टिन के साथ में एडी के घर पे पहुंचते हैं, जहां पे इन्हें एक अपसाइड डाउन वर्ल्ड का दरवाजा मिलता है और उसी के थ्रू ये लोग अपसाइड डाउन वर्ल्ड में पहुंच जाते हैं।
इन दोनों टीम का अलग अलग काम था। स्टीव, रॉबिन और नैन्सी इन तीनों को वेक्ना के घर पे पहुंचना था और वेक्ना की बॉडी को जलाना था, लेकिन ये काम अच्छे से तब कर पाते जब कोई भी फ्लाइंग डेमोगॉर्गन इनके ऊपर अटैक नहीं करे। इसी के कारण एडी और डस्टिन का काम था कि सारे डेमोगॉर्गन को ये अपनी तरफ अट्रैक्ट करके रखे कुछ टाइम के लिए। एडी को हमेशा से ही पता था कि वो एक हीरो नहीं है, इसी के कारण वो स्टीव को कहता है कि हीरो तो भाई तुम हो और सब लोगों को भी इस मुसीबत से तुम ही निकालोगे, लेकिन असल के अंदर हीरो कौन बनने वाला है ये तो गाइस आपको एपिसोड के लास्ट में ही पता चलेगा। हम यहाँ एल को देखते हैं। जॉनथन यहाँ पे कैसे भी करके एल को हॉकिंस में पहुंचाना चाहता था, लेकिन रातों रात वहाँ तक पहुँचने के लिए किसी भी तरीके का कोई ट्रांसपोर्ट इन्हें नहीं मिल रहा था। तब यहाँ पे एल को थोड़ा बहुत आइडिया आता है और वो कहती है कि पहले भी एक बार उसने ऐसे ही वॉइड के अंदर जाके लोगों को महसूस किया है और उनके पास्ट तक में भी और उनकी मेमोरीज तक में भी पहुंची है एल। तो एल यहाँ पे जॉनथन को रोक देती है और कहती है कि मैं यहीं से ही हमारे दोस्तों की मदद करूंगी और मैं यहीं से सबको बचा लूंगी, लेकिन जरूरत है तो बस एक बाथ टब की, यानी कि डेप्रिवेशन टैंक की। आर्गिल को ये चीज मजाक लग रही थी और वो कहता है कि तुम्हारे माइंड पावर क्या तुम नहा धो के यूज करती हो, लेकिन आर्गिल को सिर्फ और सिर्फ नमक के बारे में पूछा जाता है कि काफी सारा नमक हम लोगों को कहाँ मिलेगा। आर्गाइल अपने साथ में इन सभी को अपने पिज्जा स्टोर में ले आता है, लेकिन वहाँ का ओनर शायद ये जगह यूज करने के लिए ना दे। एल यहाँ पे समझाती है कि कैसे वो मैक्स के माइंड में जा सकती है और मैक्स के माइंड के थ्रू वो वेक्ना से लड़ सकती है। मैक्स को अगर वो पकड़ेगी तो वो मैक्स के माइंड में जाकर उसी जगह पहुंच जाएगी जहाँ पर वेक्ना उसे मारने की कोशिश कर रहा है। यहाँ एरिका, डस्टिन और मैक्स इन तीनों के हाथ में लैंप थे। ये लोग लाइट्स को फॉलो कर रहे थे ताकि इन लोगों को पता चले कि आखिर वेक्ना इस टाइम पे कहाँ है। यहाँ घर के ब्लिंक करते हुए लाइट्स एक आदमी देख लेता है। साथ ही साथ जेसन भी एडी को और उसके सारे दोस्तों को मारने के लिए अच्छी खासी शूटिंग की प्रैक्टिस कर रहा था। तभी जेसन का एक दोस्त आके बताता है कि तुम्हें शायद सुन के खुशी मिलेगी कि हम लोगों को बहुत अच्छी न्यूज मिली है। दूसरी तरफ हॉपर यहाँ पर अपने बाकी के दोस्तों को बताता है कि जब उसके पास जो फोन कॉल आया था उससे उन्हें कोई फैसिलिटी नहीं मिलने वाली है, क्योंकि असल के अंदर डॉक्टर ओन्स भी किसी मुसीबत के अंदर फंसे हुए हैं। उनके पास एक बच्ची है और वो दोनों ही इस वक्त कहाँ है ये किसी को भी नहीं पता। बच्ची के मतलब से साफ पता था कि ये एल के बारे में बात कर रहे हैं, यानी कि जितने भी बच्चे अभी हॉकिंस के अंदर है वो सारे के सारे फंसे हुए हैं। कैसे भी करके इन लोगों को भी हॉकिंस पहुंचना ही है अपने बच्चों को बचाने के लिए। यहाँ जॉयस कहती है कि ये सारी चीजें हाइव माइंड से जुड़ी हुई है। यहाँ पर जितने भी डेमोगॉर्गन और माइंड फ्लेयर के एशेज हैं वो सारे हॉकिंस के भी माइंड फ्लेयर से जुड़े हुए हैं। अगर हम उन्हीं को डिस्ट्रॉय कर देंगे तो हॉकिंस की भी सारी चीजें एक साथ में बंद पड़ जाएगी। हो सकता है कि ये सारे पेरेंट्स हॉकिंस में ना पहुंचे, लेकिन ये यहाँ से अपने बच्चों की मदद कर सकते हैं। लेकिन अगर इन लोगों को डेमोगॉर्गन और माइंड फ्लेयर को मारना है तो वापस से उसी जेल में जाना पड़ेगा जहाँ से ये लोग वापस आए थे। मरी का तो इनमें से कोई बच्चा था नहीं, इसी के कारण वो जाने के लिए मना कर देता है। लेकिन हॉपर उसे समझाता है कि अगर उन लोगों ने इन डेमोगॉर्गन्स को नहीं मारा तो शायद वो किसी को भी नहीं छोड़ेंगे। जिस रास्ते से ये लोग आए थे उसी रास्ते से इन लोगों को जेल में जाना है, लेकिन वहां से बाहर निकालने के लिए इन्हें डिमित्री की मदद चाहिए थी। डिमित्री को यहाँ पे यूडी के पास ही रोका जाता है ताकि वो चौपर लेके पॉइंट पे पहुंच सके। यहाँ पे आर्गिल सारे बच्चों को लेके अपने पिज्जा स्टोर में पहुंच जाता है और शायद उसे लगा था कि यहाँ का ओनर उसकी मदद कर देगा, लेकिन ओनर भी यहाँ पे नाटक दिखाने लगता है। तब जॉनथन यहाँ पे बहुत काम की चीज निकालता है। असल के अंदर वो एक वीड निकालता है और ओनर को नशे करने के लिए दे देता है। पीछे से आर्गिल एक आइसक्रीम रेफ्रिजरेटर बताता है जिसके अंदर ये लोग पानी भरते हैं और काफी सारे सॉल्ट को डालने लगते हैं। डस्टिन और एडी मिलके एक वैनिटी वैन को शेड से ढकने की कोशिश करते हैं ताकि अगर ये लोग फ्लाइंग डेमोगॉर्गन को अपनी तरफ अट्रैक्ट भी करे तो ये लोग इस शेड के अंदर जाके छुप सके। यहाँ नैन्सी और स्टीव जब आगे बढ़ रहे थे तो रॉबिन बहुत ज्यादा पैनिक हो जाती है क्योंकि उसे लगता है कि वो बार बार एक ही जगह पे घूम रही है। यहाँ स्टीव भी नैन्सी से अपने दिल की बात करता है कि कैसे नैन्सी के जाने के बाद वो बहुत अकेला रहा और नैन्सी हमेशा से उसके दिलो दिमाग में रही है। वो आगे भी चाहता है कि नैन्सी उसके साथ हमेशा से रहे, लेकिन तभी रॉबिन बताती है कि ये लोग विक्टर के घर के सामने खड़े हैं और यहाँ पर एक टावर भी था, इसी के थ्रू ये लोग एरिका से भी बात कर सकते हैं ताकि उसी टाइम पे मैक्स वैकना को अपने माइंड में जाने के लिए बुला सके। यहाँ हॉपर, जॉयस और मरी जब रशिया के जेल के लिए निकलते हैं तो इन्हें बहुत सारी चीजें अलग लगती है क्योंकि मेन एंट्रेंस पे यहाँ कोई भी गार्ड नहीं था, ना तो कोई रोकने वाला और ना ही दूर दूर तक इन्हें कोई गार्ड दिखाई देता है, बल्कि जेल की बॉर्डर पे गोलियां चलने की आवाजें आ रही थी। यहाँ डिमित्री को अच्छी तरीके से पता था कि यूरी इनके साथ कोई धोखेबाजी करने वाला है, इसी के कारण डिमित्री अब यहाँ पे यूरी को बहुत इमोशनल करता है। यूरी असल के अंदर एक एक्स आर्मी कैंडिडेट था और उसके साथ में भी किसी ने धोखा किया था, तभी से यूरी भी अपनी फैमिली को पालने के लिए बस स्मगलिंग करने लग गया। दिमित्री समझाता है कि ये जो जानवर अंदर है, अगर हम लोगों ने उसको नहीं मारा तो ये हमारे पूरे परिवार को खत्म कर देगा। ये कोई स्टेट की लाइन नहीं देखता, बल्कि सबसे पहले वो रशियंस को ही खत्म करेगा और उसके बाद जब कोई बचेगा ही नहीं तो तुम किसके लिए कुछ करोगे। अगर अब तुमने किसी की मदद नहीं करी तो शायद तुम कभी किसी की मदद नहीं कर पाओगे। यहाँ दूसरी तरफ से एरिका ल्यूकस को हिंट दे चुकी थी कि स्टीव, नैन्सी और रॉबिन भी विक्टर के घर के बाहर ही है अपसाइड डाउन वर्ल्ड में, तो शायद अब मैक्स के पास टाइम है वैकना को अपने माइंड में बुलाने का। तब यहाँ पे मैक्स ल्यूकस से कोड वर्ड में बात कर रही थी। असल के अंदर यहाँ ये कोई आवाज नहीं करते बल्कि लिख लिख के एक दूसरे से बातें कर रहे थे। यहाँ नैन्सी, स्टीव, रॉबिन भी विक्टर के घर के अंदर पहुंच चुके थे। तभी मैक्स देखती है कि सारी लाइट्स एक साथ में ब्लिंक करने लगी है, इसका मतलब है कि वैकना यहाँ पे आ चुका है और अब वो वैकना को खुद के माइंड में आने के लिए इन्विटेशन देती है और बोलती है कि मैं खुद यहाँ पे आना चाहती थी। वो वहाँ पे वैकना को अट्रैक्ट करने के लिए बिली के बारे में बताती है कि तुमने हमेशा मुझे वही विजन्स दिखाए हैं जिसके अंदर बिली मर रहा था और मैं कुछ भी नहीं कर पाई। असल के अंदर मैं यही चाहती थी कि बिली मर जाए, उसने मुझे बहुत परेशान किया और यही रीजन था कि जिस समय वो मर रहा था तो मैं आगे तक भी नहीं बढ़ी। मैं भी अब जिंदा नहीं रहना चाहती, इसी के कारण तुम मेरी जान ले लो। सेम टाइम पे यहाँ जेसन भी पहुंच जाता है और यहाँ मैक्स को देखता है। आर्गिल ने यहाँ एल के लिए पिज्जा बनाया था जो कि फ्रूट पिज्जा था। माइक यहाँ एल से प्रॉमिस करता है कि आज के बाद वो उसे छोड़ के कभी कहीं नहीं जाएगा, ये दोनों हमेशा साथ रहेंगे। ये सभी साथ में पिज्जा एंजॉय करते हैं और ये सारी चीजें वहाँ से दूर बैठा विल देख रहा था। अब जैसा कि मैंने आप सभी लोगों को लास्ट एपिसोड में एक्सप्लेन किया था कि विल के पास में माइक के लिए बहुत सारी फीलिंग्स है। जॉनथन के पास बहुत सही टाइम था अपने भाई से बात करने के लिए। वो कहता है कि भाई मुझे सबसे पहले तो माफ कर दो, मैं पिछले एक साल से तुम पे ध्यान नहीं दे पाया। असल के अंदर मैं खुद ही इतने नशे में था कि तुम्हारी तरफ देख भी नहीं पाया, लेकिन आज मैं तुम्हारे साथ हूँ और आगे आने वाले हर टाइम पे मैं तुम्हारे साथ हूँ। कुछ भी हो जाए तो मुझसे हर बात शेयर कर सकते हो और हर चीज ठीक हो जाएगी। ये सारी चीजें समझ के विल बहुत इमोशनल हो जाता है। माइक ने यहाँ पे एल के लिए एक डार्क ग्लासेस बनाए थे और अब टाइम था एल का उसी डेप्रिवेशन टैंक में जाने का। यहाँ एल वॉइड के अंदर जाके देखती है कि कैसे मैक्स वेक्ना को बुलाने की कोशिश कर रही है, लेकिन उनका कोई भी प्लान काम नहीं आता है। यहाँ पे मैक्स अभी भी बोलना नहीं रुकती है कि कैसे वो खुद को दोषी मानती है और अब वो बिल्कुल भी जीना नहीं चाहती। तभी यहाँ पे पीछे से मैक्स को ल्यूकस आके बोलता है कि तुम ये सारी क्या बातें कह रही हो, क्या तुम सच में ऐसी लड़की हो कि तुमने अपने भाई को मार दिया और उसके बाद में उसे बचाने के बारे में भी नहीं सोचा। मैक्स खड़ी होके ल्यूकस को समझाने की कोशिश करती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, तुम आखिर बात ही क्यों कर रहे हो। लेकिन असल के अंदर वो ल्यूकस नहीं था बल्कि वेक्ना था और मैक्स यहाँ पे वॉइड में जा चुकी थी। एल को भी समझ में आ चुका था कि मैक्स अब इस जगह पे नहीं है और मैक्स एल का हाथ पकड़ के वहीं बैठ जाती है। एल जब यहाँ पे मैक्स की सारी चीजें याद करने लगती है तो इन्हीं सारी मेमोरीज के थ्रू एल यहाँ पर मैक्स की एक मेमोरी में पहुंच जाती है जहाँ पे उसे सारी चीजें बहुत नॉर्मल ही लग रही थी। दूसरी तरफ अब टाइम था डस्टिन कि वो सारे फ्लाइंग डेमोगॉर्गन्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करे और तब यहाँ पे एक बहुत ही शानदार कॉन्सर्ट हमें दिखाया जाता है। एडी को यहाँ पर एक गिटार मिल चुका था और उसके बाद वो बहुत ही शानदार वाली परफॉर्मेंस देने लगता है। इतना शानदार गिटार बजाता है कि इंसान के साथ में फ्लाइंग डेमोगॉर्गन्स भी यहाँ पे आके उसका कॉन्सर्ट अटेंड करने लगते हैं। अब जब मैक्स को पता था कि वेक्ना उसके माइंड में है तो वो भागने लगती है, लेकिन इस बार वेक्ना ने मैक्स को डराने के लिए बिली का फॉर्म लिया। इधर डस्टिन भी काउंट करने लगता है कि तुम्हारे पास बस दस सेकंड्स हैं। मैक्स अपनी वापस से पुरानी यादों को याद करती है और कोशिश करती है कि वो अपने सबसे अच्छी मेमोरी में चली जाए। इसी के कारण वो स्नो बॉल में पहुंच जाती है। यहाँ डस्टिन और एडी भी अपना कॉन्सर्ट खत्म करके उसी ट्रेलर में पहुंच जाते हैं। हॉपर, जॉयस और मरी रशियन जेल में पहुंचते हैं तो उन्हें यहाँ पे सब कुछ बहुत बुरी तरीके से फैला हुआ मिलता है। कई सारे लोग मरे हुए हैं। इसी के साथ में एक जनरल था जिसकी थोड़ी बहुत जान बची थी और साथ ही साथ सारे कंटेनर जिनके अंदर डेमोडॉग्स को रखा गया था वो सब टूट गए थे और मेन चीज तो माइंड फ्लेयर वाला बॉक्स भी खाली था। तभी कर्नल बोलता है कि सब मारे गए हैं, सब यहाँ से भाग गए हैं, तुम लोगों को भी अपनी जान बचानी चाहिए। जब मरी यहाँ पे पूछता है कि माइंड फ्लेयर कहाँ गया है तो ये जनरल बताने ही वाला था कि वो उनके अंदर चले गए हैं। अब ये माइंड फ्लेयर किसके अंदर चले गए हैं ये हमें सीसीटीवी में दिखाया जाता है कि यानी कि वो माइंड फ्लेयर के सारे एशेस उन डेमो डॉग्स में चले गए हैं। इसके कारण वो और ज्यादा पावरफुल हो गए थे। यहाँ स्टीव, नैन्सी और रॉबिन जब विक्टर के घर के अंदर जाते हैं तो हर तरफ काफी सारी रूट्स थी। एल को भी यहाँ पे कुछ अलग सी चीज नहीं दिखाई दे रही थी। वो मैक्स को ढूंढने की कोशिश कर रही थी। मैक्स यहाँ पे उस स्नोबॉल के अंदर खुद को छुपाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन तभी एल को वो म्यूजिक वाली टेबल दिखाई देती है। सेम टाइम पे मैक्स के आसपास की चीजें भी चेंज होने लगती है। जो चीजें पहले जितनी ब्यूटीफुल लग रही थी वो चीजें उतनी ही ज्यादा अगली हो जाती है। इसका मतलब था कि वेक्ना मैक्स के आसपास ही है। यहाँ जेसन के एक दोस्त ने एरिका को पकड़ लिया था, इसी के कारण एरिका भी ल्यूकस को कुछ नहीं बता पाती कि उसे यहाँ से भागना चाहिए। और अब जब जेसन यहाँ पे पहुंच जाता है बंदूक लेके तो वो ल्यूकस को गन पॉइंट पे ले लेता है और मैक्स की ऐसी हालत देख के पूछता है कि आखिर तुमने क्या किया है इसके साथ में, तुम आखिर कितनी कुर्बानी और दोगे, कुछ भी हो जाए बस इसे जल्दी से उठाओ नहीं तो मैं तुम्हें शूट कर दूंगा। ल्यूकस समझाने की कोशिश करता है कि जेसन मेरी बात सुनो, ये सब कुछ इस वर्ल्ड का नहीं है, ये सब कुछ किसी दूसरे वर्ल्ड का है।
लेकिन जेसन कोई बात सुनने के लिए तैयार नहीं था। हॉपर यहाँ पे एक प्लान बनाता है कि सारे डेमोडॉग्स को वो इस जगह पे जलाने वाला है, क्योंकि उसके पास एक फ्लेम थ्रोअर था। वो जॉयस को कहता है कि तुम्हें इन सारे इलेक्ट्रिक शॉक को ऑन करना है। ऊपर से मरी जब यहाँ पे सारे डेमोडॉग्स आ जाएंगे तो मरी उन सारे डेमोडॉग का बारबेक्यू बना देगा इस फ्लेम थ्रोअर से। लेकिन उन डेमोडॉग्स को यहाँ पर आखिर बुलाएगा कौन? और इसका काम हॉपर करता है कि वो चारा बनेगा। ये सारी चीजें सोच के जॉयस को बहुत डर लगता है, क्योंकि वो पहले भी एक बार अपने एक लवर को खो चुकी थी, यानी बॉब को, वो भी इन डेमोडॉग्स के कारण। तो अब वो हॉपर को नहीं खोना चाहती थी। हॉपर कहता है कि इस बार कुछ गलत नहीं होगा। यहाँ डस्टिन और एडी खुद को बचाने की कोशिश कर रहे थे, क्योंकि काफी सारे फ्लाइंग क्रीचर ने इनके ट्रेलर के ऊपर आके अटैक करना शुरू कर दिया था और एक छोटे से होल से वो अब अंदर आना भी शुरू कर रहे थे। इन दोनों के पास जो भी वेपन थे ये दोनों उसी से अटैक करना शुरू करते हैं। यहाँ पर अपसाइड डाउन वर्ल्ड के अंदर विक्टर के घर के अंदर हद से ज्यादा रूट्स बिछी हुई थी और एकदम से एक बहुत बड़ा अर्थक्वेक टाइप का भी आता है। ये तीनों ही हिल जाते हैं। इनको अब तक वेक्ना नहीं मिला था। तब ये लोग सीढ़ियों से चढ़ के ऊपर जाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन तभी वहाँ पे सारी रूट्स अनकंट्रोल हो जाती है और उन्हें पता चल जाता है कि यहाँ पे आसपास कुछ ना कुछ है। इसी के कारण वेक्ना की वो सारी रूट्स स्टीव, नैन्सी और रॉबिन तीनों को वहीं पे जकड़ लेती है। हॉपर यहाँ पे एक डेमोगॉर्गन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए भागता है और उसे कुत्ते के जैसे अपने पास में बुलाता है और डेमोडॉग तो जैसे कि है ही एक डॉग, वो हॉपर के पीछे पीछे भागने लगता है। यहाँ डस्टिन के हाथ में जो एक डस्टबिन का डब्बा था उसके अंदर कीले लगी हुई थी, उसी डब्बे से वो इस ट्रेलर के होल को बंद कर देता है। लेकिन तभी ये लोग पूछते हैं कि, कि क्या ऐसा एक होल और है। उस होल को जब बंद करने के लिए ये लोग जाते हैं तब वहां से और ज्यादा फ्लाइंग क्रीचर्स निकलते हैं। इन दोनों के पास कोई ऑप्शन नहीं था वापस से अपने वर्ल्ड में जाने के लिए। डस्टिन तो वापस से अपने वर्ल्ड में पहुंच जाता है, लेकिन तभी यहाँ पे एडी के अंदर का जो भी हीरो था वो सब कुछ जाग जाता है और एडी उस पर्दे को काट देता है और वापस से उन सारे डेमोडॉग का ध्यान भटकाने के लिए साइकिल पे बैठ के फुल स्पीड में निकलता है ताकि स्टीव की टीम को टाइम मिल सके। यहाँ हम नैन्सी को देखते हैं जो कि वापस से अपनी अच्छी मेमोरीज को याद करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वो कुछ भी याद नहीं कर पाती क्योंकि उसके सामने वेक्ना था। वेक्ना आके बताता है कि मुझे सब कुछ पता है कि तुम लोग क्या कर रहे हो, मैं सबको देख सकता हूँ, महसूस कर सकता हूँ और अब मैक्स का भी टाइम आ चुका है। मैक्स के पलटते ही वेक्ना मैक्स को बहुत बुरी तरीके से धक्का देता है। यहाँ पे जेसन ने अभी भी ल्यूकस को समझने की कोशिश नहीं करी थी। वो कह रहा था कि कुछ भी करके बस मैक्स को उठा दो। ल्यूकस कहता है कि अगर अभी उसे उठा दिया गया तो शायद कोई भी जिंदा नहीं बचेगा, ना तुम, मैं, ना कोई हॉकिंस का एक बंदा जिंदा नहीं बचेगा। वो जो भी कर रही है बस उसे करने दो। जेसन कहता है कि मैं सिर्फ पांच तक गिनती करूंगा और तुझे मार दूंगा, लेकिन तीन काउंट पे ही ल्यूकस जेसन को पकड़ लेता है। इन दोनों के बीच में बुरी तरीके से फाइट होती है। यहाँ वेक्ना एल को पकड़ चुका था और अब उसे कहता है कि तुम्हारा टाइम खत्म हुआ है, मैं मेरी मंजिल के बहुत पास हूँ, तुम्हें अब कोई भी नहीं बचा सकता है। और जैसा बाकियों का हाल होने वाला था, मैक्स के साथ में भी सेम वही चीज होने वाली थी। वेक्ना मैक्स के ऊपर कंट्रोल करना शुरू करता है, लेकिन सेम टाइम पे यहाँ एल पहुंच जाती है। एल यहाँ पे आके अपनी पावर से वेक्ना के ऊपर कंट्रोल करना शुरू करती है और उसके ऊपर बुरी तरीके से अटैक करती और सीधा इतनी जोर से धक्का देती है कि वेक्ना जाके सीढ़ियों में गिरता है। यहाँ डस्टिन चिल्लाता रह जाता है कि एडी ये तुमने क्या किया, तुम्हें वहाँ पे नहीं जाना चाहिए था। लेकिन एडी को याद आता जा रहा था कि कैसे वो हर बार प्रॉब्लम से भाग जाता है, कभी भी खड़े होकर उनका सामना नहीं करता। लेकिन इस बार एडी बिल्कुल बेवकूफ पंती करके वहीं पे खड़ा हो जाता है और सारे डेमोडॉग्स को इन्वाइट करता है कि आओ और मुझे मारो। यहाँ जॉयस देख रही थी कि हॉपर को डेमोडॉग मार देगा और तभी उसे अपने सामने एक इलेक्ट्रिक स्टिक मिलती है। दूसरी तरफ मैक्स को तो विश्वास ही नहीं होता कि एल उसकी आंखों के सामने खड़ी है, आखिर वो वहां तक पहुंची कैसे। एल उसको समझाती उससे पहले वेक्ना वापस से उठ खड़ा हुआ था, लेकिन एल इस बार जाती है और वेक्ना को उल्टा जवाब देती है कि इस बार अगर तुमने मैक्स को हाथ लगाया तो मैं तुम्हें मार डालूंगी, और वो भी फिर से। इसका मतलब था कि एक बार पहले भी एल ने वेक्ना को अपसाइड डाउन वर्ल्ड में पहुंचाया था तो वो वापस से ऐसा कर सकती है। लेकिन वेक्ना, जैसा कि हम सभी को पता है कि हद से ज्यादा स्ट्रांग हो चुका है, तो वो भी एल को बहुत बुरी तरीके से इंजर्ड करता है। प्रेजेंट वर्ल्ड के अंदर एल यहाँ पे बुरी तरीके से तड़पने लगती है क्योंकि यहाँ पे अपसाइड डाउन वर्ल्ड के अंदर वेक्ना और एल के बीच में फाइट चल रही थी। अब जैसा कि वेक्ना काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग था तो वो एल को भी कंट्रोल करने लगता है और उसे कहता है कि अच्छा हुआ कि तुम खुद ही यहाँ पे पहुंच गई, मैं तुम्हारा ही वेट कर रहा था और अब तुम्हें भी कुछ चीजें देखनी चाहिए। वेक्ना एल को वापस से एक और वर्ल्ड में पहुंच जाता है। असल के अंदर ये विक्टर का घर था, वहाँ की रूट्स आके एल को पकड़ लेती है। वेक्ना अपने साथ में मैक्स को भी लेकर आता है और कहता है कि अब तुम्हें सब कुछ अपनी आंखों से देखना चाहिए कि यहाँ पर क्या होने वाला है। तुम्हारी आंखों के सामने ही मैं दुनिया के अंदर जाऊंगा और सबको मार दूंगा। अब इन सारी चीजों को रोकने के लिए एल के पास कोई ऑप्शन नहीं था। इसी के कारण वो वेक्ना को बोलती है कि पापा मर गए हैं, इन सब में तुम्हारा कोई दोष नहीं है, पापा ने ही तुम्हें रखा था और तुम्हारी पावर्स का यूज किया था। अगर वो तुमको सही ढंग से रखते तो शायद तुम मॉन्स्टर कभी नहीं बनते। तब यहाँ पे वेक्ना पलटता और कहता है कि पापा की कोई गलती नहीं है, पापा एक मामूली इंसान थे जिनके पास पावर्स भी नहीं थी। असल के अंदर तुम और मैं एक जैसे हैं, मुझे मॉन्स्टर बनाने वाला और कोई नहीं बल्कि तुम हो। तुमने मुझे दूसरी दुनिया में भेजा, मैं चाहता था कि तुम और मैं हम दोनों मिलके एक और नई दुनिया बनाएं, लेकिन अब ये सारा काम मैं अकेला खुद करूंगा और तुम मुझे खुद देखोगी। जब मुझे तुमने इस दूसरी दुनिया में पहुंचाया था तो मुझे लगा था कि मैं नर्क में हूँ और जल के मर जाऊंगा, लेकिन मैं नर्क में नहीं था बल्कि एक दूसरी दुनिया में था जहाँ पे मुझे कई सारी ताकतें मिली और एक ऐसी चीज देखने को मिली जिससे कि मेरी पूरी दुनिया ही बदल गई। अब गाइज यहाँ पे काफी सारी थ्योरी सॉल्व होती है। हेनरी को बचपन से ही स्पाइडर के साथ में खेलना पसंद था, वो उनको ड्रॉ भी किया करता था। अपसाइड डाउन वर्ल्ड के अंदर जो अननोन एशेस एक साथ में पावरफुल घूम रहे थे, वेक्ना के पास तो हमेशा से ही पावर्स थी, वो अपने पावर से उन एशेस को स्पाइडर में बदल देता है। और अब आप स्टार्टिंग से आ जाइए, जितने भी डेमोडॉग्स आए थे, माइंड फ्लेयर आया था, शेडो मॉन्स्टर आया था, वो सब कुछ वेक्ना के ही बनाए हुए थे। वेक्ना एल को कहता है कि बस जरूरत थी तो एक दरवाजा खुलने की थी और वो काम भी तुमने ही पूरा कर दिया था। जिस दिन तुमने दरवाजा खोला था उसके बाद से मैं इस दुनिया में आ सकता था, लेकिन जिस दिन तुमने दरवाजा बंद किया तब मैंने सोचा कि आखिर मैं वापस कैसे जा पाऊंगा। तब मैंने सोचा कि जो पावर तुम्हारे पास है वही पावर्स मेरे पास है, तो क्यों ना मैं उन पावर्स का यूज करूं। एल ने माइंड फ्लेयर को मार के अपसाइड डाउन वर्ल्ड में भेजा था, यानी कि अगर किसी इंसान को मारा जाए तो वो अपसाइड डाउन वर्ल्ड का दरवाजा खोल सकते हैं। वैकना ने सेम स्ट्रेटेजी को अपनाया और एक नहीं बल्कि चार दरवाजों को खोलने के बारे में सोचा। बचपन के अंदर हेनरी ने जिस पैटर्न से लोगों को मारा था उसी पैटर्न से वैकना बड़ा होकर भी लोगों को मार रहा था। पैरेलल टाइम पे ही हम हॉपर को देखते हैं जिसके ऊपर एक डेमो डॉग अटैक कर देता है। साथ ही साथ एरिका भी अपने भाई ल्यूकस की मदद के लिए जाती है, लेकिन तब तक दरवाजा बंद हो चुका था। एल के पास अब कोई ऑप्शन नहीं बचता है कि आखिर वो एक्सक्यूज क्या दे वैकना को। वैकना यहाँ पे अब एल को कहता है कि अब तुम्हारा टाइम खत्म समझो, अब तुम्हारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, अब बस तुम इसे मरता हुआ देखो। वैकना यहाँ मैक्स के पास पहुंच जाता है और उसे बुरी तरीके से कंट्रोल करना शुरू करता है। सेम प्रेजेंट वर्ल्ड के अंदर मैक्स हवा के अंदर चली जाती है, जो कि बाकी सबके साथ होने वाला था वो मैक्स के साथ में भी होने लग रहा था। ये सारी चीजें देख के प्रेजेंट वर्ल्ड के अंदर एल बुरी तरीके से तड़प रही थी। इसी के कारण जोनाथन, विल, माइक उसे बाहर निकाल देते हैं। माइक यहाँ पे एल को समझने की कोशिश करता है और कहता है कि मुझे पता है कि तुम अभी भी मुझे सुन सकती हो, तुम हारी नहीं हो, बल्कि तुम हम सब की जान हो, तुम ये कर सकती हो, तुम फाइट कर सकती हो। मैंने आज तक तुम्हें ये नहीं कहा कि मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ। माइक यहाँ पे बोलता रहता है, कंटिन्यूअसली बोलता है और उन चीजों से एल को थोड़ा रिलैक्स भी मिलता है। माइक उससे अपने प्यार का इजहार करता है और कहता है कि हम सब तुम्हारे साथ हैं, तुम जीत सकती हो, तुम्हें बस लड़ना है, तुम एक फाइटर हो। एल ये सारी चीजें सुन के मोटिवेट हो जाती है और अपनी पावर्स को वापस से यूटिलाइज करती है। इसी के कारण सारी रूट्स वहां से हटने लग जाती है। एक बार फिर से एल वैकना के ऊपर अटैक करती है, उन सारे रूट्स को तोड़ के वैकना को वो बहुत दूर कर देती है। और यही वो टाइम था जब जॉयस ने हॉपर को बचा लिया था एक डेमोडॉग के अटैक से। और अब वो सारे डेमोडॉग उसी जगह पे पहुंच जाते हैं जहां पर इन लोगों ने इन्हें रोकने की प्लानिंग करी थी। ऊपर से मरी यहाँ पे फ्लेम थ्रोअर स्टार्ट करता है और जितने भी डेमोडॉग्स थे उन सबको जला देता है। सेम टाइम पे अब जब वैकना को जलना पसंद नहीं था, उसे ठंड पसंद थी, तो वो बुरी तरीके से तड़पने लगता है। यहाँ पे डेमोडॉग्स जो चलते हैं उसके कारण से काफी सारी जगहों पे अलग अलग इफेक्ट्स पड़ता है, यानी कि स्टीव, रॉबिन और नैन्सी उनको जितनी रूट्स ने पकड़ा था वो सब खत्म हो जाती है और वो फ्री होके वहां से भागने लगते हैं। लेकिन अभी भी सारे डेमोडॉग मरे नहीं थे, एक डेमोडॉग अभी भी बच गया था और वो गोलियां चलने के बाद में भी नहीं मरता है। हॉपर के पास एक तलवार थी। यहाँ पर एल कहती है कि तुम्हें क्या लगता है कि तुम बच जाओगे, लेकिन वैकना कहता है तुम्हें क्या लगता है कि यहाँ पे सब कुछ खत्म हो जाएगा? यहाँ पे सब कुछ खत्म नहीं होगा, बल्कि ये तो सबकी शुरुआत है। हम यहाँ नैन्सी, स्टीव और रॉबिन को भी देखते हैं जिनके पास बॉटल्स थी वैकना की बॉडी को जलाने के लिए। यहाँ जैसे ही वैकना की बॉडी को स्टीव, रॉबिन और नैन्सी मिलके जलाते हैं, सेम टाइम पे हॉपर के पास तलवार थी और वो डेमोडॉग से फाइट करता हुआ उसका गला काट देता है। काफी हद तक वैकना अलग अलग पार्ट्स में इंजर्ड हो चुका था और अब एल की पावर्स यूज करने से पहले ही वैकना वहाँ पे हवा बन के अपने आप उड़ जाता है, क्योंकि अपसाइड डाउन वर्ल्ड के अंदर वैकना यहाँ पे बुरी तरीके से जल रहा था। नैन्सी आती है यहाँ पे बंदूक लेके और धमाधम उसके ऊपर शूट करने लगती है और एक शूट के बाद तो वैकना यहाँ सीधा विंडो से नीचे गिर जाता है। यहाँ पे हॉपर और जॉयस ने इनडायरेक्टली अपने बच्चों की मदद कर दी थी और ये टीम जीत चुकी थी क्योंकि यहाँ पे डिमित्री यूरी को मना के चॉपर भी ले आया था। ये सारे लोग तो यहाँ से बाहर निकल जाते हैं, लेकिन अब गाइस इस सीजन का सबसे इमोशनल सीन आता है। डस्टिन पहुंच चुका था एडी के पास में, लेकिन एडी तब तक अपनी आखिरी सांसें गिन रहा था। इतना ज्यादा अटैक हुआ था एडी के ऊपर कि वो जिंदा नहीं बच पाता है। डस्टिन उसे संभालने की बहुत कोशिश करता है क्योंकि डस्टिन और एडी के बीच में हद से ज्यादा अच्छा बॉन्ड हो चुका था। गाइस ये कैरेक्टर हमें सिर्फ और सिर्फ एक सीजन के लिए दिखाया गया, लेकिन एडी के साथ जो कनेक्टिविटी बनी ना गाइस वो सच में बहुत ज्यादा इनक्रेडिबल थी। और एडी को मरता हुआ गाइस मैं तो यही समझती हूँ कि आप में से कोई भी इंसान ऐसा नहीं होगा जो इमोशनल नहीं हुआ होगा, क्योंकि मैं तो बहुत ज्यादा इमोशनल हो गई थी। यहाँ पे अब जब वेक्ना मर गया था तो मैक्स की बुरी हालत के साथ में वो भी इस वॉइड से निकल के नीचे गिर जाती है, लेकिन उसके हाथ पैर टूट चुके थे, आंखों से ऑलमोस्ट बुरी तरीके से खून निकल रहा था और मैक्स बस ल्यूकस से कह रही है कि उसे मरना नहीं है, उसे जिंदा रहना है, न जाने उसे क्या हो रहा है, बस उसे कोई बचा ले। एल भी यहाँ पे मैक्स को देख के सोचने लग जाती है कि आखिर ये हो क्या रहा है, वो आखिर मैक्स को क्यों नहीं बचा पाई। मैक्स आखिरकार अपना दम तोड़ देती है, लेकिन एल उसी टाइम पे मैक्स का हाथ भी पकड़ती है। अब जब एल की यहाँ पे सांसें रुकी, यानी कि चार मर्डर कंप्लीट हो चुके थे। इन चार मौतों के साथ में ही वैकना का जो मेन मिशन था ये भी एक तरीके से कामयाब हो चुका था। हॉकिंस का शहर पूरी तरीके से बर्बाद होने वाला था, क्योंकि जहां जहां ये चारों मरे थे वहां वहां पे अपसाइड डाउन वर्ल्ड के दरवाजे खुलने लगते हैं, हर जगह अर्थक्वेक आता है और हॉकिंस उसी के अंदर गिरने लगता है। यहाँ पे एल मैक्स को ऐसे मरते हुए नहीं देख सकती थी। और गाइस कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे एल के पास में एक और पावर है जिसके बारे में अब तक नहीं बताया गया है। वो एल की पुरानी मेमोरीज को याद करती है और सीन गाइस यहीं पे कट हो जाता है। हम यहाँ पे जॉनथन के साथ सभी को देखते हैं जो कि दो दिन बाद के अंदर हॉकिंस लौटते हैं तो अपनी आंखों के सामने देखते हैं कि कई सारे लोग यहाँ से हॉकिंस छोड़ के जा रहे हैं। सब लोग पूरी दुनिया के अंदर हॉकिंस के नाम के बारे में बताया जा रहा है कि आज तक इससे ज्यादा बड़ा अर्थक्वेक कभी नहीं आया है। सब हॉकिंस छोड़ के जा रहे हैं और हॉकिंस को कह रहे हैं कि वो एक कर्स वाली सिटी है, उस पर शराब लगा हुआ है। स्टीव, रॉबिन और नैन्सी यहाँ पे कैंप में जाने के लिए निकलते हैं काफी सारे सामान लेके, लेकिन उनके जाने से पहले ही जॉनथन की पूरी टीम यहाँ पे पहुंच चुकी थी। जॉनथन, विल, माइक, एल और आर्गाइल सब एक दूसरे से मिलते हैं। माइक की मॉम उसे कहती है कि आज के बाद वो उसे छोड़ के कहीं नहीं जाएगा। जॉनथन और नैन्सी भी एक साथ मिलते हैं और कहते हैं कि इन दोनों को ही पता है कि आखिर चल क्या रहा था। दोनों एक दूसरे को हेल्प कर रहे थे, लेकिन दोनों का काम सेम ही था। यहाँ एल बाकियों से पूछती है कि ल्यूकस कहाँ पर है और मैक्स कहाँ पर है। अब गाइस सीन हमें यहाँ पे हॉस्पिटल का दिखाया जाता है। अब जब अगर मैक्स मर गई थी तो फिर वो जिंदा कैसे हुई? ल्यूकस यहाँ पे मैक्स का ध्यान रख रहा था और तभी सारे लोग एक साथ एंट्री करते हैं और सब एक दूसरे से गले मिलते हैं। ल्यूकस यहाँ एक्सप्लेन करता है कि एक मिनट के लिए मैक्स मर गई थी। डॉक्टर्स को भी बिलीव नहीं हुआ कि मैक्स के अंदर वापस सांस कैसे आई, क्योंकि उसका दिल रुक गया था। सीन यहाँ एल के ऊपर शिफ्ट होता है, यानी कि एल का फेस देख के साफ पता चल रहा था कि ये एल की पावर्स थी। एल की पावर्स के कारण उसने मैक्स के रुके हुए दिल को भी वापस स्टार्ट कर दिया। लेकिन जब एल मैक्स का हाथ पकड़ के वॉइड में जाती है और उससे बात करने की कोशिश करती है कि आखिर वो कहाँ पर है, क्योंकि इस टाइम पे तो मैक्स कोमा में है। लेकिन यहाँ पर एक बात थी कि एल को मैक्स वॉइड के अंदर नहीं दिखाई देती है। यहाँ हम देखते हैं कि स्टीव, रॉबिन और नैन्सी एक कैंप के अंदर पहुंचते हैं और काफी सारी चीजें डोनेट करते हैं। शहर के अंदर अब तक 22 मौतें हो चुकी थी, 200 से ज्यादा लोग इंजर्ड हो चुके थे और कई सारे लोग लापता थे। ये तीनों पूछते हैं कि क्या हम आप लोगों की हेल्प कर सकते हैं, तो तीनों को अलग अलग काम मिलते हैं। रॉबिन को यहाँ पे सैंडविचेस बनाने का काम मिलता है, तभी उसे यहाँ पे विकी भी मिलती है जो कि हमेशा से उसकी क्रश थी। विकी जिस तरीके से रॉबिन से बात कर रही थी उसे साफ पता चल चुका था कि विक्की भी लड़कियों में ही इंटरेस्टेड है। उसने अपने बॉयफ्रेंड को छोड़ दिया है और वो रॉबिन से बात करने में बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड है। स्टीव उन दोनों को देख के स्माइल करता है, लेकिन स्टीव के लिए भी दुख होता है क्योंकि इस सीजन के अंदर भी बेचारा वो अकेला रह गया था। एडी के अंकल यहाँ पर अभी भी उसके मिसिंग होने का पैम्पलेट लगाते हैं। डस्टिन उनके पास जाता है और उन्हें समझाता है कि सबको पता चलना चाहिए था कि एडी कितना बड़ा हीरो है। जिस दिन अर्थक्वेक आया था उस दिन एडी मेरे साथ में ही था। डस्टिन अपने पास से एडी का एक लॉकेट निकाल के उसके अंकल को देता है, जिससे कि अंकल को पता चल जाता है कि अर्थक्वेक के अंदर एडी नहीं बचा होगा। डस्टिन और ये अंकल मिलके दोनों ही बहुत रोते हैं एडी को याद करके, क्योंकि एडी सच में गाइस एक हीरो ही साबित हुआ। यहाँ पर अब एल को छुपाना ही था क्योंकि अभी भी एल सेफ नहीं थी, इसी के कारण वो लोग हॉपर के पुराने घर पे पहुंचते हैं। लास्ट सीजन के अंदर वैकना के ही एक मॉन्स्टर ने इन लोगों के ऊपर अटैक किया था, इसी कारण पूरा घर टूटा फूटा था। सब लोग मिलके घर को ठीक करने की कोशिश करते हैं। जॉनथन और नैन्सी आपस में बात करते हैं तो जॉनथन को कुछ फील होता है कि नैन्सी का अब उसके साथ पहले जैसा कनेक्शन नहीं रहा, लेकिन नैन्सी कहती है कि इतना लंबा टाइम हो चुका है, इसी के कारण बस चीजें थोड़ी वियर्ड लग रही है, जल्दी सब कुछ ठीक हो जाएगा। और तुम्हारे कॉलेज का क्या हुआ, क्या तुमको वहाँ से परमिशन लेटर मिल गया है? यानी कि जैसे कि इन दोनों की प्लानिंग थी कि ये दोनों साथ में कॉलेज जाएंगे। यहाँ एल अभी काफी ज्यादा अपसेट थी चीजों को लेकर। वो अपने कमरे में जाके दरवाजे को बंद करती है लेकिन पूरा बंद नहीं करती है। तो विल और माइक आपस में बात करते हैं कि आखिर मैक्स कब तक ठीक हो पाएगी और अब तो शायद उसे वैकना से फाइट करनी भी नहीं चाहिए क्योंकि वो जरूर मर गया होगा। तब यहाँ पे विल एक्सप्लेन करता है कि वो मरा नहीं है, मैं उसे आज भी महसूस कर सकता हूँ, वो बहुत ज्यादा जख्मी है, इंजर्ड है, वीक है, लेकिन इसी दुनिया के अंदर ही है, हो सकता है कि वो जरूर वापस आए। हम सभी को पता है गाइस कि विल को अभी भी माइंड फ्लेयर के होने का अंदाजा होता है, इसी के कारण वो ये सारी चीजें बताता है। यहाँ एल को अपने कमरे के अंदर एक बोतल मिलती है जिससे कि वो मैक्स के साथ खेला करती थी और इसी कारण उसे वो टाइम याद आता है कि हॉस्पिटल के अंदर मैक्स उसे वॉइड में दिखाई ही नहीं दी थी। इन चीजों से वो बहुत डिस्टर्ब थी और घर के बाहर एक गाड़ी आके रुकती है। बड़े सस्पेंस के साथ जब दरवाजा खुलता है तो उस गाड़ी से और कोई नहीं बल्कि हॉपर निकला था। गाइस एल ने सारी उम्मीदें छोड़ दी थी कि हॉपर जिंदा भी है या नहीं है। टोटल एक गार्डियन उसके पास में था जो कि हॉपर था और वो भी लास्ट सीजन में मारा जा चुका था। तो एल जब हॉपर को देखती है तो बहुत ज्यादा इमोशनल हो जाती है। ये दोनों एक दूसरे से बात करते हैं कि आखिर कहाँ थे, कैसे हैं और अब इनके साथ में क्या चल रहा है। हॉपर वादा करता है एल से कि वो उसे छोड़ के कभी नहीं जाएगा। बाहर आने के बाद एल जॉयस से मिलती है। यहाँ माइक भी हॉपर को कहता है कि उसने अपना प्रॉमिस निभाया है, उसने एल का ध्यान रखा था। तभी यहाँ पे विल को कुछ चीजें महसूस होना शुरू होती है कि मानो कि वो वैकना उसके पास ही है। पूरा एनवायरनमेंट चेंज हो जाता है, हर जगह एशेज उड़ रहे थे, मानो कि स्नोफॉल हो रहा हो। अब जब दरवाजे खुल ही गए थे तो हॉकिंस का शहर भी अपसाइड डाउन वर्ल्ड में चेंज होने वाला था। अपसाइड डाउन वर्ल्ड के अंदर काफी सारी चीजें बदली हुई होती है। जब ये सारे लोग आगे जाके ग्राउंड में खड़े होते हैं तो एल देखती है कि ग्राउंड की आधी ग्रीनरी खराब हो चुकी है। वो एशेज के कारण है या स्नोफॉल के कारण है या अपसाइड डाउन वर्ल्ड के कारण है। और सामने काफी तेज बिजलियां गिर रही है क्योंकि सामने वही चारों गेट का कॉर्नर है जहाँ पे दरवाजे खुल गए थे, यानी कि अपसाइड डाउन वर्ल्ड हॉकिंस में है। साथ ही साथ हमें एल के पीछे तीन और कपल्स दिखाए जाते हैं, यानी कि जॉन और नैन्सी, हॉपर और जॉयस, साथ ही साथ विल और माइक जो कि बहुत अच्छे दोस्त हैं। और इन सबसे लड़ने वाली सिर्फ अकेली एल है। इसी के साथ गाइज ये शानदार एपिसोड यहीं पे खत्म होता है और Stranger Things Season 4 भी यहीं पे गाइज खत्म होता है। तो आप सभी लोगों को ये सीजन कैसा लगा मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से ऐसे ही किसी शानदार सीरीज में। तब तक के लिए टाटा।